आज हम लोग जिस कंसेप्ट या जिस ट्रिक की बात करने जा रहे हैं अगर आपने उसको अच्छे से समझ लिया तो आप और अर्गेनिक केंस्टी में जितनी भी रियक्शन है उसका 20% रटने से बच जाओगे तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं ग्रिगनाड रियेजेंट से ग्रिगनाड रियेजेंट को मैं प्यार से ग्रेंड पा बोलूँगा क्या बोलूँगा ग्रेंड पा उसके पीछे लॉजिक है जो हम आगे डिसकस भी करेंगे तो ना दो कोश्चन इसकी सबसे पहले इसको हम बन आएंगे कैसे गिरिगनार इजन्ड को प्रिपेर कैसे करेंगे तो बहुत ही सिंपल मेथड है कि आप क्या करो एलकायल हेलाइड ले लो रेक्स यहां पे एक्स क्या है है एडर सी एल हो सकता है बीर हो सकता है जनरली आयोटीन भी हो सकता है फ्लॉरीन हम नहीं लेते हैं क्योंक X मतलब alkyl halide in presence of magnesium और dry ether, तो करना क्या है, इस magnesium को इसके बीच में insert कर जाना है, कहां पे R और X के बीच में, इस तरह से magnesium हाथ खलाएगा, क्यों, magnesium के last shell में दो electron है, एक तरफ उसके R होगा, कोई alkyl group या aryl group और एक तरफ X होगा, that is halogen होगा, तो देखो, very simple है, alkyl halide लिया, magnesium लिया, magnesium को क्या करना है, बीच में insert करना है, तो द्यान से देखो, एक तरफ इसने हाथ खलाया, तो R से alkyl group से add होगा, और एक तरफ electron हैलोजन से, मतलब magnesium बीच में insert होगा, यही आपका क्या है, गिरिगनार्ड रियेजेंट, इसी का नाम है, grand path, तो very easy है बनाना है, right, alkyl halide की reaction, magnesium in presence of dry ther करेंगे, तो करना क्या आपको, magnesium को carbon और halogen वाले bond के बीच insert कर देना है, समझ के बाद, for example, यहाँ पे example भी लिया, ध्यान से देखो, यह मेरा क्या होगा, alkyl halide, x chlorine हो सकता है, bromine हो सकता है, x halogen है यहाँ पे, अगर हमने यह लिया तो हमने आपको क्या बोला, क्या करना है, magnesium try थर है, तो carbon और halogen वाले bond के बीच, आपको magnesium को insert कर देना है, तो बाकी वैसे रहतना है, one, two, three carbon, one, two, three carbon, इनके बीच magnesium को insert कर दिया, और halogen आपका यह हो गया, very simple, similarly अगर इसमें बात करें, तो यह carbon और यह halogen है, इनके बीच insert करना है, बाकी चीज को वैसे ही रहने दो, तो यह रहने दिया, यहाँ पे यह mg आ गया, और इस से x, carbon और halogen के बीच के bond के बीच, magnesium को insert कर देना है, similarly यहाँ पे अगर आप ध्यान से देखो, तो यहाँ पे देखो, ध्यान से क्या होगा, सब कुछ वैसे ही रहने दो, यहाँ पे आपका mg आ जाएगा और इसमें x, क्योंकि यह carbon और यह halogen के बीच, magnesium को insert कर देना है, similarly अगर इसमें बात करें, तो क्या होगा दियान से देखो, बाकी जो चीज जैसे हैं, यहाँ पे क्या करना है, mg और यह x, जैसे भी दिखा सकते हैं, तो मैंने यह 4 example क्यों लिया, ताकि आ यह aliphatic हो, aromatic हो, कुछ भी हो, सबसे आपका grignard region बनेगा, दियान से देखो, यह 1 degree था, 2 degree था, बैंजीन पे हैलोजन लगाओ, यह बैंजीन के बगर वाले करन पे लगाओ, कहीं पे भी, जिस carbon और हैलोजन के बीच bond है, उसके बीच mg को insert कर देंगे, अगर rx mg dryther होगा, तो और यह सब के सबाब के क्या है, grignard region है, now the question is, कि यह grignard region के बारे में, grandpa के बारे में कुछ अच्छी बात है बताइए sir, तो अच्छी बात यह है, कि इसको बोलते हैं organiometallic compound भी, अब क्यों बोलते हैं organiometallic compound, तो बहुत important है, कही बार पूझा भी जाता है, जब भी आपका metal और carbon के बीच direct bond हो, ध्यान दो, metal और carbon के बीच direct connection हो, तो ऐसे compound को बोलेंगे organiometallic, क्यों, क्योंगि यहाँ पे ध्यान से देखो, metal और carbon के बीच direct bond है, तो organiometallic, metal और carbon के बीच direct bond है, तो organiometallic, तो जब भी, यहाँ पे देखो, carbon और metal के बीच direct bond है, तो इसलिए जिदने भी गिरिगनार ये जेंट है वो क्या है और्गेनो मैटली कमपाउंड है और्गेनो मैटली कमपाउंड कैसे कमपाउंड को लेंगे जिसमें मैटल का डारेक्ट बॉंडिंग डारेक्ट कनेक्शन किसे होना चाहिए कारवन से यह और्गेनो मैटली कमपाउंड क्यों नहीं हु अगर आपने ड्राइथर नहीं लिया तो जो ग्रिगनार रिजन मिल रहा है आपको आर माइनस मतलब कार्व एन आयन अपने को मिलता है क्या मिलता है क्या मिलता है क्योंकि यह कैसे ब्रेक होगा वेरी सिंपल यह मैगनिशियम और कार्वन के बीच का ब्रेक कर देना है चुकि मैगनिशियम और इलक्टो पॉजिटिव है तो इस पे पॉजिटिव चार्ज होगा और इस पे निगेटिव चार्ज आएगा यह ब्रेक होगा तो यह आर माइनस मिल आपको और वो वाटर से हेच पलस लेकर के किस में करवर्ट हो जागा हाइड्रो कार्वन में करवर्ट हो जागा तो इसलिए अगर आप चाहते हो कि नहीं आपको ग्रिग्णा रिजएंट मिले तो फिर आपको ड्राइथर यूज करना पड़ेगा क्योंकि अगर मौश्चर थोड़ा से व्या गया तो जो ग्रिग्णा रिजेंट बना वो अक्चली में किस में करवर्ट होगा हाइड्रो क तो यह वाइट करते हैं तीसरा वैसे तो मैंगनिशियम कोल्ड वाटर से रियक्ट नहीं करता है लेकिन रियक्शन के थूरू अगर हीट प्रोडूस हो गया और वाटर से मैंगनिशियम रियक्ट कर गया तो फिर हड्रीजन कैसे निकल जाएगी आप चाह रहे थे कि बनाया है तो उसके बारे में एक और पॉइंट यह है कि यह तो आर एमजी एक्स आपको एरो पर लिख सकता है राइट तो इससे मिलेगा क्या तो इससे मिलेगा आपको आर माइनस और एमजी एक्स प्लस राइट इधर भी वह लिखा हमें ने आर माइनस और एमजी एक्स प काम कर सकता है क्योंकि कारवन पर निगेटिव चार्ज हाइली अनस्टेवल है इसलिए वह जल से जल किसी को लोन पर देना चाहेगा तो यह एक स्ट्रॉंग बेस का काम करेगा और इसलिए कहीं पर भी अगर अगर इसको छोड़ दिया अपने तो फिर आपका गिरिगनार असलब क्यों हो गया जैसे है एक्षण करा दिए ऑक्षिएं से अटेच होने आतलब जैसे वाटर से या फिर अलकोहल से या फिर एसीड से इंसम में आपका हाइड्रोजन जो है वह ऑक्षिएं सा अटेच है या फिर एन की बात करें तो एनस-3 अमोनिया से राइट तो वह स इसला जाएगा और वैसा भी केस हो सकता है जहां पर आपका हाइड्रोजन SP करवन से अटेच हो अगर आपका हाइड्रोजन SP करवन से अटेच है तो SP करवन के लग्त्र नेगिटिविटी जादा होती है उस वज़य से वहाँ पर आपका acid based reaction हो जैसे फॉर एक्जांपल HCN मे क्या हुआ फोन वाले हाइडोजन या SP कारवन वाले हाइडोजन आपका गिरिगना रियाजन से रियक करके एसीड बेस रियक्शन शो करेंगे और हाइडो कारवन में कनवर्ट हो जाएंगे दूसरा इसको हम कैसे युज़ कर सकते हैं क्योंकि कारवन पर माइनस चार्ज है एलक्ट्रॉन है लोन पेर है तो वह एजे निक्लोफाइल का काम कर सकता है और इसलिए निक्लोफिलिक सब्टिट्यूशन रियक्शन भी शो कर सकता है तो इसलिए मैंने दो कैटेग्री बनाया ताकि आपको एकदम किलियर रहे कि जो RMGX है वो AJ-based काम कर सकता है और AJ-nickleophile तो फर्ष पार्ट में एपार्ट में मैं डिसकस करता हूँ कि जब वो AJ-based काम करेगा तो क्या-क्या रियक्शन होगी कहां पे करेगा वो समझा दिया है वो सारे hydrogen जो phone से attach हो या SP करण से वहां पे ये AJ-based का काम करेगा और अगर ये नहीं ह हुआ तो बाकी सारी जगा पर ये AJ-nickleophile का काम करेगा तो चलिए हम बात करते हैं कि जब ग्रिगनार्ड रियजेंट AJ-based काम करेगा तो कैसे रियक्शन को कराना है तो पहला पॉइंट तो ये है कि कभी भी कभी रियक्शन में acid-based reaction बहुत ही fast होती है अगर कभी possibility हो कि एक से ज़्यादा reaction होने के chances है तो सबसे पहले आपको acid-based reaction कराना है ये point को एकदम ध्यान में रखिया कि कहीं पे भी acid और base की reaction हो रही है तो ये very very fast reaction होती है ये reaction को आप रोक नहीं सकते इसलिए सबसे पहले आपको यही reaction कराना है now हमने यहाँ पर क्या किया RMGX लेलिया गिरिगना present इसको अगर water में h2 है तो आपको मालूम है water का h plus और oh minus तो आपको क्या करना है r के साथ जिस पे minus और mgx पे पूरा plus है right तो minus के साथ plus plus के साथ minus simple सा तो r पे minus है तो h2 है आपको h मिलेगा plus में तो rh बन जाएगा यह hydrocarbon और mgx के साथ को ना जाएगा oh simple similarly hf होगा तो आपको क्य मिल जाएगा rh और mgx के साथ को ना जाएगा hi nh3 होगा तो आपको क्या मिल जाएगा rh plus mgx के साथ अपका जाएगा ถू तो सब में ध्यान से देखो कि मैं क्या कर रहा हूँ क्यों कर रहा हूँ क्यों क्यों क्योंक्य आपका hydrogen phone sector है यहां पे भी आपका hydrogen oxygen self energy है इसलिए आपको म mg x r c double bond o o इसमें minus है तो right तो वो charge balance हो गया यह hydrogen आपका sp carvance attach है तो इसलिए क्या मिल जाएगा r h plus mg x और यह आपका इस type सो हो जाएगा similarly यहाँ पर यह hydrogen आपका sp carvance है तो क्या मिल जाएगा r h plus mg x c n यह बन जाएगा बस point यह ध्यान रखना है कि कभी भी आपका gregna result ether से react नहीं करेगा r o r क्योंकि यहाँ पर ना तो acid हो जाना है और दूसरा reason यह है कि oxygen के पास भी loan pair है और gregna result पर carvance भी minus charge loan pair है तो कभी negative charge negative charge तो attract करेंगे नहीं repel हो जाएगे इसलिए आपका gregna result किस से react नहीं कर सकता ether से no reaction तो यह आपको एक point समझाया है कि gregna result आपका कभ age base काम करेगा वो सारे hydrogen जो phone से attach हो या sp carbon से वहाँ पर या age base का काम करेगा क्योंकि acid base reaction very fast होती है product सब केस में आपको क्या मिनने वाला अगर आप ध्यान से देखो तो सब केस में आपको product मिनने वाला है hydro carbon इसलिए method of preparation of alkane, alkane, alkane में यह आपका आ जाएगा इसलिए मैंने बोला है कि 20% organic instrument जितनी भी reaction उसका 20% आपका मैं इस trick से clear कर दूँगा तो अब हम बात करते हैं जब grignard reagent as a nucleophile का का काम करेगा तो ध्यान से देखो मैंने लिखा भी heading gr as a nucleophile तो यहाँ पे हमने क्या लिया कोई alkane हला लिया right r mgx grignard reagent से reaction कराएंगे तो you know grignard reagent से जो r मानस मिलता है वो एक strong nucleophile होगा इसलिए इससे जो भी reaction होगी वो via sn2 होगी अगर substitution हो रहे तो तो आपको क्या करना है यह x हटा करके r लियाना है तो बाकी जो चीजे जैसे हैं यहाँ से x हट जाएगा और यहाँ पे आपका r mgx का r यहाँ पे आ जाएगा तो आप देख सकते हो कि आपको यहाँ से क्या मिल गया कोई भी hydrocarbon यहाँ पे यहाँ पेलकेन हो गया यह तो पॉइंट क्या है कि यह SN2 reaction होगी क्यों क्योंकि यह बहुत ही strong निक्पिलोफाल है तो वेट नहीं करेगा कि हैलोजन जाए फिर कार्बोकाइटान बने फिर यह एरेंज हो यहाँ पे वैसा नहीं होगा डिरेक्ट बैक साइड एटेक होंगे SN2 reaction होगी उसको बाद ध्यान से देखो यहाँ पे हमने लिया formaldehyde C double bond O के दोनों तरफ hydrogen है formaldehyde और गिरिंगरा रिजेंट लिया है तो आपको मालूम है R- यह यहाँ पे जाकरके इस करण पे अटेक करेगा क्यों क्योंकि यह carbon oxygen में यह pi won't break होगा तो यह oxygen की तरफ जाएगा तो oxygen पे negative और करण पे positive हैगा तो क्या होगा द्यान से देखो ज़स्ट समझाने के लिए O पे minus और इस पे plus और यह ज़स्ट यह बताने के लिए कि ऐसा एक condition होगा और आपका यह R- यहाँ पे आके attach हो जागा तो क्या होने वाला द्यान से देखो यह H, C, O, minus, R और H आपका रहेगा नाउ, यहाँ तक तो बन जाएगा अगर उसके बाद आपने water डाला या acidic medium आपने create किया H2O, H+, या H3O+, या इसको ऐसे भी दे सकता है H3O+, acidic medium create कर दिया तब जाकर के इस oxygen से hydrogen आपका attach हो जाएगा और आपको यह मिल जागा अब ध्यान से देखो आपको क्या मिला 1 degree alcohol very important 1 degree alcohol similarly यहाँ पे ध्यान से देखो तो हमने कहा किया पहले case में carbon C double bond के दोनों side hydrogen लिया इधर 1 side hydrogen और 1 side carbon लगाया that is aldehyde अभी भी है यह right तो R minus से रियक करेगा यहाँ पे फिर से Y same तो आप मुझे पतानी क्योंत नहीं है तो मैं direct लिख रहा हूँ CH3 द्यान से देखो CH3 जिस कारण पे double bond है उसका double bond O break कर देना है oxygen पे minus इधर आपका यह R आ गया और इधर जो था वो रहने दो right फिर अगें acidified कर दोगे तो यह क्या मिल जाएगा CH3C पे OH इधर H था आपका इधर यह R गिरिगनारीजेंट वाला है ध्यान देना और यहां से अगर आप देहां से देखो तो आपको क्या मिला 2 degree alcohol 2 degree alcohol मिलिगा similarly यहां पे आप हमने कहा किया इन तीनों में difference देखो C double bond के दोनों साइड hydrogen रखा एक hydrogen रखा एक carbon दोनों साइड आप carbon कर दिया that is ketone तो ketone से reaction होगी होगा तो वैसे ही तो आपका यह CH3 इधर यह carbon पे O इधर CH3 जो उसका था और आपका गिरिगना रिजेंट वाला आ रहागा इधर minus फिर से acidified कर दोगे तो यह CH3 यह C यह CH3 इधर O पे H आजाएगा और यह R गिरिगना रिजेंट वाला तो आप ध्यान से देखो यह क्या मिलगा आपको 3 degree alcohol similarly very very important reaction number 5 CO2 plus RMGX बहुत सारे बच्चे को तो हवाई नहीं लगता है यह क्या कहना चाह रहा है तो भाई थोड़ा सा तो अपना दिमाग लगाना है CO2 को कैसे लिख सकता है ऐसे तो लिखी सकता हो ना यही तो है CO2 और इसकी reaction किस से करा रहो RMGX R- फिर से यही carbonil carbon पर attack करेगा तो यह oxygen इदर की तरफ तो क्या हुआ दियान से देखो RC यह इसका 1 pi bond ब्रेकर करके O- इसके पास double bond O था ही simple अपना concept लगाना है उसके बाद acid fight कर दोगे तो क्या हो जाएगा RC OH double bond O आपको क्या मिल रहा है acid carboxylic acid तो यहाँ पर यह चीज़ें मैं इसलिए समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि यही चीज method of preparation भी है कहीं पर अगर method of preparation of alkane बताओ तो RMGX को यूज़ कर सकतो method of preparation of 1 degree alcohol 2 degree alcohol 3 degree alcohol तो कर सकतो या फिर acid carboxylic acid बनाना हो तो इसलिए मैं बार-बार बोर रहा हूँ कि मैं इस concept या इस trick से आपका organic chemistry की 20% reaction को complete कर दूँगा now यहाँ पे जो again important point क्या है वो बताओ sir important point यह है कि यह तो बता दिया यह SN2 reaction होगी क्योंकि यह क्या है आपका substitution reaction है है सब्स्टिचूशन हो रहा है क्योंकि आपका x हट करकर और क्यों आघिया substitute हो गया सब्स्टिचूशन इन सब кेस में क्या हो रहा है sir 3,4,5 इन सब केस में क्या हो रहा है तो इन सब केस में Nicolophile add हो रहा है कैसे हम परचानेंगे क्योंकि πाई बॉंड ब्रेक हो रहा है इन सब केस में तो टू फोर जो रियक्षन है टू टू फाइव जो रियक्षन आपकी उन सब में आपका क्या हो रहा है जो आपका πाई बॉंड है वो ब्रेक हो रहा है और उसकी बज़ाँ से एक πाई बॉंड ब्रेक होकर के दो सिग्मा मिर रहे हैं आपको द्यान से देखो किसी एक को में समझा दे रहा हूँ यहाँ पे द्यान से देखो क्या हुआ यह पाई बॉंड आपका ब्रेक हो गया सीडोल बॉंड हो गया तो कारवन की भी वैलेंसी हो गई और ऑक्सिण के पास भी वैलेंस हो गया तो एक आपका गिरिगनाड इजन आर करवन से अटाइच हो गया और उस ऑक्सिण से आपका हे चाकर के अटाइच हो गया तो एक पाई बॉंड ब्रेक होकर के द्यान से देखो यह एक सिग्मा बना और एक ओएच वाला सिग्मा बना तो दो सिग्मा तो चुकि यहाँ पे कोई चीज बाहर नहीं गयी है सब कुछ आपका क्या हो गया है मॉलिकूल पे चिपक गया है एड हो गया है इसलिए ऐसी रियक्शन को क्या बोलेंगे एडिशन और चिपक का कौन है सबसे पहले निकलोफाइल जो एटेक करता है उसकी वज़ासे रियक्शन का नाम आता है चुकि यहाँ पे निकलोफाइल आपका एड हो रहा है इसलिए नाम इन सब रियक्शन का क्या रहेगा 225 वाले का निकलोफिलिक एडिशन रियक्शन इन सब को क्या बोलेंगे एडिशन और एडिशन में कैसा तो निकलोफिलिक निकलोफिलिक क्यो हो क्यों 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 निकलोफाइल है रटना नहीं बेटा रटना बिल्कुल भी नहीं तो हमने कुछ और reaction लिया, ध्यान से देखो अगर आपने RMGX की reaction cyanide से करा दिया, very important अगर cyanide से कराया, तो इसका R- आप क्या करेगा, ये वाले pi bond को break कर देना, right nitrogen पे negative आगा, इस करण पे positive और ये negative आपका, यहाँ पे आ जागा तो क्या मिलेगा, first case में, ध्यान से देखो CH3, इस करण पे आपका गिरिगनार जर्वा R आ गया, pi bond इसका break हो गया, 2 bond बचा N पे जो minus है, उसके साथ कोन आ जाएगा MgX अपका attach हो जाएगा यहाँ तक मिलेगा, अब अगर इसको आपने hydrolyze कर दिया H3O plus, तो hydrolysis का भी metric दे रखाओ, कि दो different electron negative atom के बीच bond को break कर दो less electron negative को OH दो more electron negative को H यहाँ पे यह carbon carbon है कोई electron negative difference नहीं है, यहाँ पे भी यह carbon carbon है तो यह bond break होगा, ध्यान से देखो यह मैंने break क्या, carbon less electron negative तो OH और इसको H दो bond भी रख क्या है तो फिर से इसको एक और OH और इसको H तो आप द्यान से देखो क्या होगा, इस carbon के साथ क्या हुआ, इस carbon पे 2 OH आपका आगया पहले से क्या था, CH3 और R, और इसको क्या हो जाएगा, आपका द्यान से देख सकतो MgX NH2 हो जाएगा तो वो तो by product है तो उसको नहीं लिख रहा हुआ है, और you know कि एक करण पे 2 OH जब भी होंगे तो वो unstable होते हैं, water को बाहर करना है, तो इसका पूरा OH लो और इसका H, यह देखो, यह water बाहर, तो आपको क्या product मिल गया द्यान से देखो, product आपके पास क्या है, CH3 C double bond O और आपको एक ketone product मिल गया है तो very important है यह जब भी cyanide की reaction grigna reason से कराएंगे, तो पहले यह complex बनेगा, यह adapt बनेगा, और hydrolyze करेंगे तो आपको ketone मिल जाएगा now, acid halide के अगर reaction कराएंगे तो क्या होगा, तो फिर से R- पहले इस पे add होगा, right, addition होकर करके यह चीज़े, यहाँ पे oxygen पे मानस आगी, और फिर यह reward back होगे, तो आपका halogen बाहर चला जाएगा, तो पहले case में तो आपको CH3, C double bond हो, और वहाँ पे आपका R आ जाएगा मैंने एक ही सत कर दिया, यह चीज़े, ऐसी process को बोलते है, addition, elimination क्योंकि पहले add हुआ, और फिर यह O मानस जब reward back किया, तो halogen eliminate हो गया, तो addition, elimination, तो आपका यह ketone मिल गया, right, अब अगर आपने कम amount मिल लिया, तो reaction यहीं पे रुख जाएगी, लेकिन अगर इसका ज़्यादा amount हुआ तो यह ketone हो गया, फिर से आपका जो बचा हुआ, RMGX है, उससे क्या हो जागा, react कर जाएगा, और आपको क्या मिल जाएंगे 3 degree alcohol तो चुकि यह एक strong nickelophile है, इसलिए reaction को बीच में रोख पाना मुस्किल होता है, तो अगर आप acid highlight लोगे तो आपको 3 degree alcohol ही मिलेगा, right similarly अगर आपने ester ले लिया, तो भी वह चीज, यह group हेलोजन की जगा आया, तो यह बाहर चला जाएगा, तो पहले case में आपको CH3 C double bond O, और यह O CH3 बाहर चला गया, तो आपका यह R आ जाएगा, और फिर further आगे फिर से आपको यह 3 degree alcohol में convert हो जाएगा, चुकि यह strong nickelophile है, अगर आपको यहीं पर रोकना है, तो इसके लिए हम बात करते हैं आगे चल करके कि आपको क्या reason लेना चाहिए, similarly यहाँ पर अगर anhydride होगा, तो again यह पूरा एक living group है, पहले यह बाहर चला जाएगा, तो CH3 C double bond O, R आजाएगा आपका, इसलिए पहले eliminate हो गया, फिर उसका फिर से further addition होगा, तो इसलिए ऐसी reaction को हम क्या बोलेंगे addition, elimination nickelophile add हो रहे हैं, और कुछ group eliminate भी हो रहा है, तो इसलिए addition, elimination, और यहाँ पर same y concept ऐसा मत कर देना, कि यह वाला को सब को निकाल दिया, वैसा मत करना, तो अगर hydrogen phone से attach है, तो acid based reaction otherwise फिर यह nickelophile का का काम करेगा, और इन सब case में क्या हो रहा है, आपका nickelophile add भी हो रहा है, और जो living group है, वो eliminate भी हो रहा है, ऐसलिए reaction को क्या बोलेंगे, addition elimination सब के logic होता बेटा, तो nickelophilic addition, क्योंकि nickelophile add हो गया, चिपकी गया, बाहर ने गया और दूसरा group eliminate हो गया है तो इसलिए addition, elimination बोलेंगे इसको तो चलिए अब हम ग्यान की बात करते हैं और बहुत important है यह ग्यान की बात में point number one, कि अगर आपने CS3COx right, X को भी halogen होगा CLBR, उसकी reaction RMGX से कराया, तो अभी बता है था पहले तो यह X बाहर चला जाएगा और आपको मिलेगा CS3CO और यह R आपका आजाएगा गिरिगिनार इजेंट वाला, लेकिन यह reaction यहीं नहीं रुकेंगी, क्योंकि यह बहुत ही और आजाएगा, तो यह आपका 3 degree alcohol में convert हो जाएगा तो कहने के मतलब है कि acid halide in presence of गिरिगनार इजेंट अलकोहल पे जाकर के reaction रुकेगी, लेकिन अगर आप चाहता हो कि यहीं पे reaction को रोकना है, कि tone पे ही रोकना है, तो फिर आपको दूसरा compound यूज करना परेगा R2 CD, dialkyl cadmium, तो कैसे बनाएंगे उसको, तो very simple RMGX की reaction, cadmium chloride से कर दो, तो क्या हो गया cadmium के साथ आपका यह दोनो R आ जाएगा, और MGX के साथ यह CL आ जाएगे, तो यह आपका R2 CD, dialkyl cadmium, यह cadmium dialkyl बन जाएगा, अब यह क्या हो गया, इसकी reactivity कम हो गई, यहाँ भी, यह metal से ही CD से attach है, आपके alkyl group carbon, तो इससे इसकी reactivity क्या हो गई, अब कम हो गई, तो अब जब reaction कराऊगे, तो सिरिफ यह X बाहर जाएगा, addition elimination reaction हो करके, reaction आपकी stop हो जाएगी, R2CD लेना परेगा, अगर RMGX ले लिए, तो reaction alcohol पर जाकर करके रुखेंगी, इसलिए पहला और दूसरा point बहुत important है, again मैं लफजों में बोर रहाँ, सब्दों में कि अगर आपने acid halide, anhydride, ester, यह सब लिया, RMGX तो alcohol पर reaction रुखेगी, R2CD लिया, तो आपका aldehydea ketone पर रुख जाएगी, now, third point, वह यह चीज, कि अगर हमने, यही, इसका नाम जानते हो नो, phosgene, right, तो यह लोगे तो पहले क्या होगा, ध्यान से देखो, R-, आपका जब इस पर attack करेगा, तो addition, elimination के तुरू, पहले यह eliminate हो जाएंगे, तो मैं step wise में बता रहा हूँ, तो CO, CL और इधर R आ जाएगा, फिर से आपका RMGX जब attack करेगा इस कारवन पर तो फिर से यह बार हो जाएगा, तो क्या बन जाएगा, R-C-O-R और फिर से आपका RMGX इस पर attack करेगा, तब जाकर क्या आपको मिल जाएगा R-C-O-H-R 3 degree alcohol आपको मिल जाएगा तो मैं यहाँ पर क्या बताना चाहरा हूँ, कि यहाँ पर ऐसे भी question पूछा सकते हैं, कि इसकी reaction के लिए, complete reaction के लिए, कितने moles gregna reason चाहिए, तो दियान से देखो, 1, 2, 3, तो 3 moles gregna reason चाहिए, इसलिए मेरा next question वैसा ही है, कि आपको एक बड़ा सा molecule देदेगा, डराने के लिए, और्गेरिक का दूसरा नम क्या है ड्रामना structure, जो सपनों में आपके आएगा, तो आपको डरना नहीं है, क्योंकि रफिसर आपके साथ हैं, तो अगर सपोच करो केश्टाप का कुछ, आपको दे दिया compound और पूछा कि कितने moles gr use होंगे, grignar reason के कितने moles required होंगे, तो that's very simple, कैसे करना द्यान से देखो, यह hydrogen आपका phone set है, तो एक mole यहाँ पे required होगा, यह hydrogen sulfur, acidic hydrogen हो गया, तो एक mole यहाँ use होंगे, right, उसके बाद यह ether है, right, तो यहाँ कोई reaction नहीं होगी, now अब ध्यान से देखो, यहाँ पे CL, substitution होगा, इसलिए मैंने सबको एक-एक करके बताया है, तो यहाँ पे भी 1 mole required होगा, तो मैं लिग दे रहा हूँ, 1 यहाँ पे, 1 mole यहाँ पे, 1 mole यहाँ पे, यहाँ पे 0 mole कोई reaction होगी, now अब यहाँ पे ध्यान से देखो, यह क्या होगी आपका, ester है, तो सबसे पहले क्या होगा, यह बाहर जाएगा, right, elimination, तो 1 mole उसके जाएगा, और फिर उसके बाद C double bond O per attack होगा, तो यहाँ पे, 2 moles, for example, acid halide वाला आप देख सकतो, तो कैसे होगा, दियान से देखो, यहाँ भी acid halide है, तो पहले यह CL बाहर जाएगा, तो 1 RMGX, और फिर जब यह ketone बन गया, तो फिर से उसके attack होगा, तो 2, तो यहाँ पे भी 2 record होगा, यहाँ पे भी 2, जैसे आप यहाँ पे देख सकतो, CS3, COX है, पहले RMGX आपका एक ketone बना, फिर दूसरे RMGX है, आपका alcohol बनेगा, तो for complete reaction, कितने moles GR use हुए, तो दियान से देखो 2, और 2, 4, और 1, 5, और 6, और यहाँ पे 7, इधर तो होगा ने, तो answer क्या देखो, तो यह RX और MG dry थर है, तो आपको बता रखा हूँ, क्या होगा, कि यह carbon और halogen के बीच, MG insert हो जाएगा, तो मैं यहीं पे करके दिखा रहा हूँ, MG और X, मतलब क्या हो गया, first case में, आपका green result बन गया, आपको मालूम इससे क्या मिलता है, carbonine, right, और यह carbonine मिला, यहाँ पे, halogen पे partial negative और करण पे partial positive, तो यहीं से क्या हो जाएगा, nucleophilic substitution हो जाएगा, right, ऐसी reaction को क्या बोलते हैं, intramolecular क्योंकि within the molecule हो रहा है, और finally आपको क्या मिल जाएगा, cyclohexene, तो इस टाप का भी concept आपको ध्यान रखना है, इसलिए मैं हर तरह के concept से आपको touch कर रहा हूँ, कि कैसे करना है, यह थोड़ा सा high level की thinking है, पहले आपका mg dry थर, rx थर, तो गिरिगनारी जेंट बनाया, यह ageniculophile का का काम करकरके, आपने ही molecule में दूसरे पे attack करकरके, आपका यह product बना देगा, तो I hope मेरा यह grandpa वाला concept आपको पसंद आया होगा, और अगर आपने इसको अच्छे से कर लिया, तो 20% organic chemistry में जितनी भी reaction है, उसका 20% आपका यहां से complete हो गया है, और इस concept से हर साल question, main so, या need का exam होगा ही, और रहता ही है, हलो बच्चो, कैसे हो, तुम्हारी chemistry की नौका होगी पार, रफी सर पे कर लो इतवार, कहने का बहुत सिंपल सा मतलब यह है, कि आज मैं आपको एक ऐसा concept, एक ऐसी trick देने जा रहा हूँ, जिससे आप 100 reaction को रटने से बच जाएंगे, राइट, एक concept, या एक trick की कीमत, तुम क्या जानो, रमेश बावू, तो देखो, Electrophilic Aromatic Substitution के हम बात कर रहे हैं, पूरी organic chemistry में, जो 12 की chapter है, राइट, एलकायल हलाइट, एरायल हलाइट, अलकॉल, फिनॉल इथर, अल्डिहाइट, की टॉन, कार्वाक्षिलिक एसीड, ये चारो चेप्टर में ये आपको reaction मिलेंगे, और उन चारो को मैंने क्या क्या कलब किया हुआ है, कि बस ये आपको ध्यान रखना है, इससे आप 100 reaction को रटने से बच जाएंगे, तो अपना मोटो पहले किलियर है, हम लोग कहां पे बात कर रहे हैं, अपना मोटो पहले किलियर हैं, तो जो electron से प्यार करेगा, that means negative जार से प्यार करेगा, तो definitely उस पे क्या होना चाहिए, positive, तभी तो positive negative को attract करेंगे, negative नहीं हो सकता क्योंकि ripple हो जाएंगे, तो electrofile का दूसरा, हम प्यार से क्या बोलेंगे, कि ये क्या है, electron, electron, क्या है ये आपका electron, poor person है, इसके पास electron की कमी है, तिसलिए वो वहाँ पे जाएगा, जहाँ पे electron जादा हो, now the question is, कि आपको और रेड़ी मैं रेजने से बता रखाऊं कि electron donating group, या plus M group को कैसे पैचानेंगे, electron withdrawing group, या minus M group को कैसे पैचानेंगे, तो उसको फिर से मने यहाँ पे reconnect किया है, कि benzene rig पे कोई element है, benzene rig से directly कोई element attach है, और उसके पास loan पेर है, तो वो plus M so करेगा, पलस M so करने की वज़ा से क्या होगा, तो द्यान से देखो, उसकी वज़ा से आपका कहाँ पे ortho position पे negative charge आ रहा है, और कहाँ पे para position पे negative charge आ रहा है, और कहाँ पे फिर से ortho position पे आ रहा है, तो उसी चीज़ को हमने दिखाया है कि जिस carbon पे element आपका लगा हुआ, अगर उस carbon को 1 बोलूँ, तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, तो benzene ring में 2 और 6 जो position है, this one and this one, ये एक ortho position कहलाती है, जो fourth position, जो group के exactly opposite है, उसको para position बोलते हैं, और जो ये 3, 5 है, उसको meta position बोलते हैं, तो हम क्या देख पा रहे हैं, concept क्या है, concept यह है कि कभी भी plus M group है, अगर benzene ring पे लगा हुआ, तो वो negative charge कहां पे लेकिया रहा है, ortho पे या para पे, that means 2, 6 पे या 4 पे, right, 2, 4, 6 पे लेकिया रहा है, even number 2, 4, 6, okay, now, अगर minus M group लगा हुआ है, electron withdrawing group, electron खीचने वाले group लगे हुए हैं, तो ध्यान से देखो, उसके लिए cat ring बता है था, कि benzene ring पे कोई भी group attach है, और वो group के बीच double bond होना चाहिए, और Y की electron negativity X से ज़्यादा होनी चाहिए, तो electron का follow क्या होगा, out of the ring होगा, उसके वज़ा से ध्यान से देखो क्या हो रहा है, इस case में ortho position पे आपका positive charge आ रहा है, पैरा position पे positive charge आ रहा है, फिर से ortho पे positive आ रहा है, तो आप खुदी सोचो, क्यों, क्योंकि आप में सोचने की चमता है, कि अगर ortho para पे positive आ रहा है, तो क्या electrophile यहां पे आएगा, दोनों positive positive हो गया, repel हो जाएगा, इसलिए यहां पे, इस case में electrophile कहां पे आएगा, तो meta position पे आएगा, कहां पे आएगा, meta position, इसलिए we can say minus m group या electron withdrawing group are meta directing for what electrophile, and similarly we can say plus m group या electron donating group are ortho para directing for what electrophile, चलिए अब हम बात करते हैं कि कैसे, एक concept और hundred reaction की बात मैं कर रहा था, तो ध्यान से देखो, यहां पे मैंने एक tabular form create किया है, कि आपको जब भी plus m group मिले, right, that means, plus m group कैसे अभी बताया था, कि benzenering पे कोई element directly attached है, उसके पास lone pair है, या फिर कोई alkyl group है, तो वो भी hyperconjugation की वोज़े से activating group होते है, right, तो यह सब कहां पे लाएंगे, ortho position पे electron को लेकर आएंगे, या फिर para position पे लेकर कर आएंगे, right, either ortho या para पे negative चाड़ जाएगा, तो आपको यह सारी reaction में पहचानना क्या है, एलक्ट्रो फाइल को पहचान लेना है, एक बार एलक्ट्रो फाइल क्रियेट हो गया, एक बार एलक्ट्रो फाइल आपको पहचान वा गया, तो orthoide para पे attach कर देंगे, तो देखो ध्यान से, मैं कैसे कर रहा हूँ, जैसे कहीं पे भी, पूरे और्गेनिक क्यूंस्ट्री में कहीं पे भी, X2 in presence of iron, FE dark आजाए लिख करके, X2 in presence of iron dark आजाए, या X2 in presence of FeCl3 anhydrous, anhydrous मतलब moisture नहीं है, water नहीं है, सुखा हुआ, तो कहने का मतलब है, आप इसको कैसे ध्यान रखेंगे, तो halogen in presence of, either D block के element आजाए, दियान से देखो, Fe D block का है, या D block के element के compound आजाए, जैसे FeCl3, या फिर 13 group, that is, boron, aluminium, वो वाले group के अगर, element आजाए, या उसका compound आजाए, तो उन सब केस में क्या करेगा, वो halogen को खीच लेगा, अपनी तरफ, और आपको क्या generate कर देगा, electrofile, तो दियान से देखो, यहाँ पे X2 का उन्ट लब क्या है, either chlorine low, तो chlorine में CLCL bond है, एक chlorine iron लेके जाएगा, और एक chlorine पर क्या जाएगा, plus, तो आपको क्या मिल जाएंगे, either CL plus मिल जाएंगे, यहाँ फिर BR plus मिल जाएंगे, फुलोरीन चुकि बहुत जादा reactive होता है, इसलिए यह reaction नहीं कराते हैं, और iodine वाली जो reaction है, वो reversible होते हैं, इसलिए उसमें हमें oxidizing agent, like HNO3 या HIO4 यूज़ करना परेगा, तब जागर के बनेगा, है, इसलिए यह reaction जेनरली हम chlorine या bromine के case में कराते हैं, और इस reaction का नाम क्या हो जाएगा, halogen एड हो रहा है तो, halogenation, कहां कहां पर आएंगे, तो आपको मालूम है कि जब plus create होगा, तो वो कहां पर आएगा, एक बार ortho पर आजाएगा, आपका, तो यह जो भी element है, इसके respect में और्थो पर आजाएगा, और एक बार किस पर आजाएगा, पैरा position पर, यहां पर, measure कौन होंगे, तो यह वाले क्यों, क्योंकि जो group हैं, वो दूर दूर होंगे, repulsion कम होगा, तो यह measure होगा, और यह वाला product क्या होगा, आपका, minor होगा, समझ गे, अब यही same concept हमको, यह सारी reaction में लगा देना है, कहीं पर भी, alkyl halide आ जाए, Rx, like CH3x, CH3, CH2x, को भी alkyl halide, in presence of ध्यान से देखो, फिर से क्या आगया, 13 group के element के compound, ALCl3, again, ion hydrous होना चीए, moisture नहीं होना चीए, या फिर D block का कोई element आ जाए, या फिर D block के element के compound आ जाए, like ZNCl2, या FeCl3, इस टाफ से जो भी होगा, तो क्या करेगा यह, halogen का आपका बाहर कर लेगा, X4, आपको क्या मिलेंगे, R plus that is, Carbocatan मिल जाएगा आपको, और चुक्कि यहाँ पे, Alkyl group अटेच होंगे, इसलिए इसको बोलेंगे, Alkylation, इस reaction का नाम क्या हो जाएगा, Alkylation, और जो scientist ने बताया था, उसका नाम था, Fridal Craft, तो इस process को बोलेंगे, Fridal Craft Alkylation, तो name reaction भी आपको याद होते जा रहा है, क्या करना है, R को वैसे ही, Ortho and Para पे जोड़ देना, Right, तो यह जो भी element होंगे, इसके respect में यह Ortho पे R आ जाएगा, and Para position पे आपका R आ जाएगा, Again, Major यह वाले रहेंगे, Right, और यह element कौन कौन हो सकते हैं, chlorine, bromine, OH, alcohol, ether, OR, कोई भी alcohol group, यह सब के सब activating group हैं, Right, similarly, तीसरा point देखो, तो मैंने क्या लिया है, Asile group लिया, RC double bond O, और यहाँ पे Z लिखा है, Z की जगा, X आ जाए, तो acid chloride हो गया, Asile group, OR आ जाए, तो आपका ester आ गया, O, CO, R आ जाए, तो anhydride हो गया, तो इस type का कोई भी रहे, तो again, आपका 13 group वाला element, जहां भी आपको 13 group वाला element, या develop element देखे, तो वो कहीं ने कहीं, catalyst का काम करता है, और again, वो क्या करेगा, यहाँ पे Z को, खीच लेगा, Z को खीच लेगा, तो बचा क्या आपके पास, R, CO plus, यह style group आपका बच गया है, यहाँ पे electrofile generate हो चुका है, carbon, C double bond O वाले carbon पे plus है, तो again क्या होगा, तो same वही procedure आपको अपनाना है, यहाँ पे आपका element, यहाँ पे C पे plus है, इसलिए C carbon से attach होगा, और यहाँ पे R, तो एक यह group मिलेंगे, और एक और क्या मिलेगा आपको, तो यह element जो भी होगे, और पेरा पे C double bond O आ रहा जाएगा, तो यह क्या होगया, assailation, इसको क्या बोलेंगे, assail group आगया, एतने part को assail बोलते हैं, तो इसलिए इसका नाम क्या रहाएगा, प्राइडल क्राफ्ट assailation, एगयान यह measure होंगे, और यह अपका minor होगा, तो दियान से देखो, मैं एक भी reaction को रटने की बात नहीं कर रहा हूँ, concept very simple है, D block का element दिख जाए, या फिर D block के element के compound दिख जाए, 13 group का element दिख जाए, या 13 group के element के compound दिख जाए, एन हाइड्रोस पॉम में, तो वो हैलोजन को क्या करेगा, 1st, 2nd, 3rd में ध्यान से देखो, हैलोजन या जो भी living group होंगे, उसको खीच लेगा, और आपको electrophile generate करके दे देगा, इसलिए यह सब APCL3, या ELCL3, यह सब क्या है, यहाँ पे catalyst का काम कर रहे हैं, तो यहाँ तक clear है, next, इसी का एक और part है, that is very simple, एक होता है, nitrogen, अगर benzenering पे NO2 group लाना है, तो nitrogen, तो इसमें यह nitric acid है, और sulfuric acid लेते हैं, sulfuric acid more acid है, तो इससे H+, मिलता है, जो nitric acid के OH को, water के form में बाहर कर देगा, और क्या generate करेगा, NO2 plus, तो यहाँ पे यह acid का काम कर रहे हैं, और यहाँ पे है तो यह acid, लेकिन एक तरीके से base का काम कर रहा है, क्योंकि इसका H+, इसके OH, nitric acid में जो OH है, उस पे attack करके water को बाहर कर रहा है, और NO2 plus आपको create हो गया, that is electrophile आगया, तो आपको मालूम ही है, फिर क्या करना है, तो फिर आपको मालूम ही है, क्या में क्या करना है, एक बार NO2 ortho पे लगा देना है, और एक बार NO2 आपको, पैरा पे लगा देना, तो यह हो गया, nitrogen, वैसे ही, अगर सिरिफ sulfuric acid लिया, तो आपको SO3H plus मिलेगा, राइट, दो मॉलिकूल ले करके, एक water निकाल देंगे, तो यह मिलेगा, यह electrophile आगया, तो again, आपका product बन करके तयार है, क्या करना है आपको, ortho पे SO3H, और पैरा पोजिशन पे SO3H, अगर मेजर यह आपका रहेगा, अब यहाँ पे minor मेजर डिपेंड करेगा, अगर phenol है, phenol के case में, चुकि हाइडोजन बन्डिंग हो जाएगी, तो उस case में और्थो मेजर हो जाएगी, क्योंकि हाइडोजन बन्डिंग कहां पे होती है, तो उसका concept clear है, फोन, जब भी हाइडोजन, फ्लोरीन, ऑक्सिजन या नाइटोजन से टेज होगा, तो वहाँ पे हाइडोजन बन्डिंग होगी, तो जहाँ पे भी हाइडोजन बन्डिंग होगा, वहीं पे और्थो मेजर प्रोड़क्ट होगा, otherwise हर case में, पैरा विल वी दा मेजर प्रोड़क्ट, ओके, और हाइडोजन बन्डिंग का case कौन सा है, तो सिरिफ और सिरिफ, आपका फिनॉल वाला है, तो वहाँ पे और्थो मेजर हो जाएगा, इस case में, otherwise, always, पैरा मेजर रहेंगे, और अगर हम बात करें, कि इसमें क्या होगा, तो यह आपको मालूम है, कि यह कौन से group है, minus M group है, electron, withdrawing group है, electron को खीचेंगे, जिसके लिए से positive charge, और तो पैरा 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 पैरा, तो आप पुदि सोच लो, कि इस case में, यहाँ पे positive आने वाला है, जो भी X double bond Y लगा, उसके respect में, यहाँ पे लेकर आना है, जो भी होगा, अगर X होगा, तो X लेकर आएंगे, जो एलक्ट्रोफाइल होंगे, वो लेकर कि आपको आ जाना है, राइट, तो इस case में, आपका R, यहाँ पे आ जाएगा, इस case में, आपका, SO3H, मेटा, तो यह मेटा डारेक्टिंग होगे, यह और्थो या पैरा डारेक्टिंग होगे, जिसमें, आल्वेज, पैरा विल वी दा मेजर प्रोड़क्ट, except हाइडोजन बॉन्डिंग, जहाँ पे हाइडोजन बॉन्डिंग होगी, वहीं पे और्थो मेजर होगा, अगर आप ध्यान से देखो, तो जस्ट एक रीकैब करा रहा हूँ, कि इस टाइप की जितनी भी रियक्शन है, इसलिए मैंने लिखा है, वन कंसेप्ट हंडे रियक्शन, इस टाइप की जितनी भी रियक्शन है, उसमें सबसे पहला काम है आपका, इलक्ट्रोफाइल को पहचानना, इलक्ट्रोफाइल पहचानगे, अगर पला सेम ग्रूप है, तो और्थो पहरा पे लगाना है, माइना सेम ग्रूप है, तो मेटा पे लगाना है, और्थो पहरा में मेजर कौन, तो para will be the major product ज्यादा amount बनेगा और्थो minor होगा कब और्थो major होगा अगर hydrogen bonding होगी कैसे पता लगेगा अगर hydrogen phone से अच्छ है fluorine oxygen या nitrogen से अच्छ है तो now कि हमें कैसे पता लगेगा कि कौन सा electrofile generate होगा तो सब के लिए जो catalyst है आपका वो d block का element है या फिर 13 group का element है या उसके compound है और electrofile एक बार पहचानगे तो आपका product भी clear हो चुका है now अब जाते जाते घ्यान की बात तो घ्यान की बात में ये है कि अगर phenol की reaction dilute nitric acid से कराओगे ध्यान दो phenol की reaction अगर हम dilute nitric acid से कराओगे तो dilute का उतलब क्या हो गया बहुत कम amount में तो यहाँ पे mono-substituted product मिलेंगे mono-substitution होगा that means एक आपको क्या मिल जाएगा क्योंकि आपका मालूम है यहाँ से क्या मिलने वाला electrofile NO2 plus तो एक ortho पे आ जाएगे NO2 और एक पेरा पोजिशन पे आपका आ जाएगा NO2 तो यहाँ पे आप ध्यां से देखो तो यहाँ पे यह hydrogen इस से hydrogen bonding कर लेगा तो यहाँ पे intra molecular होगा और यहाँ पे inter molecular होगा यहाँ पे inter और यहाँ पे intra तो इसको जाएसे यह major product भी हो जाएगे और थोला hydrogen bonding होनी कोज़े से और इसका boiling point फिर क्या हो जाएगा क्योंकि इसमें inter हो रहे हैं तो इसका boiling point बढ़ जाएगा तो बढ़ जाएगा तो यह easily separate हो सकते हैं क्योंकि boiling point का difference हो गया तो इसका जादा boiling point होगा तो यह ध्यान रखना point क्या है कि अगर phenol होंगे dilute nitric acid है तो एक-एक ही NO2 लाना at a time और अगर वही चीज को concentrated अगर उसने कर दिया that means बहुत जादा amount है और यह बहुत जादा activating group है तो ऐसे case में आपका NO2 हर एक position पहा जाएगा that means ortho पे भी आ जाएगा para पे भी आ जाएगा by the way इस product का yield बहुत कम होता है but यह आ जाएगा और इसका एक special name common name that is picric acid इसको बोलते है picric acid तो इस type से तो नहीं बनाते है बनाते कैसे हैं पहले इसको H2SO4 से react कराते हैं तो क्या होता है आपका H2SO4 से react कराने का जाएगा यहाँ यहाँ पे आपका sulfonic acid आ जागा फिर उसके बाद इसको HNO3 से कराते हैं तब जाकर किये तो यहाँ से yield अच्छा होता है और यहाँ से yield अच्छा नहीं होता है तो यह ग्यान के बात में पहला important point है point number 2 कि again phenol की reaction अगर आपने BR2 से कराया in presence of CS2 CS2 मतलब क्या हो गया यह एक तरह से CO2 का बड़ा भाई non polar solvent कहने का तलब यहाँ पे CS2 नहीं याद रखना है अगर non polar solvent है वैसे solvent जो इसमे polarity नहीं है non polar solvent है तो फिर again mono substitution होगा आपको जो इस case में product बनाना है वो at a time एक ही substitution करना है तो एक BR यहाँ पे आजाएगा और एक BR आपका यहाँ पे आजागा और again यह major product होगे क्यों क्योंकि bigger group anti position पे यहाँ पे कोई hydrogen bonding नहीं है तो यह होगा लेकिन अगर वही चीज polar solvent अगर आप ले लिये होते अगर polar solvent अगर आपने ले लिया होता तो फिर substitution हर एक जगा पे हो जाता that means ortho पे भी आ जाता para पे भी आ जाता और ortho पे भी आ जाता that means 2,4,6 tribromofenol आपको मिल जाता तो ध्यान दे कि changes क्या है phenol ही है BR2 यह बस solvent का फर्क है non polar लेंगे तो mono substitution polar ले लोगे तो फिर हर जगा पे आ जाएंगे जतने भी ortho para position है सब पे आ जाएंगे point number 3 again NH2 very very important NH2 that means aniline की अगर reaction कराते है nitric acid और sulfuric acid के presence में तो nitration तो होगा लेकिन problem यह है कि यह strong acid होने के जाएंग से यह जो इसका जो h plus है वो nitrogen के lone pair से react कर जाएगा और actual में यह फिर वैसा नहीं रहेगा यह किसमे convert हो जाएगा दियान से देखो तो यह convert हो जाएगा आपका actual में उस case में NH3 plus में और यह एक क्या हो गया minus i group तो इसलिए इस case में जो product आपको मिलते हैं वो आपका NH2 ortho पे एक nitro होगा right NH2 para पे nitro होगा यह आपका जो conceptual thing है उससे यह major होंगे यह minor होंगे लेकिन एक और product यहाँ पे मिलता है जो सबसे ज़्यादा important point होई है कि एक और product मिलता है now the question is कि यह क्यों मिला सर अभी तो आपने बोला ortho para पे यह इसलिए मिला क्योंकि यह भी बन चुका है और minus i that means electron withdrawing group हो गया तो उसके ज़्याद से group कहाँ आप आएंगे meta position पे तो यह जो एक point है कि यह 51% आपको मिलता है और यह 47% that means ortho से बहुत ज़्यादा हो गया तो यह point ध्यान रखना है कि अगर आपने एक ऐसा medium की rate कर दिया जो nitrogen के loan pair से react कर सकता है तो फिर इसकी activity कम हो जाती है फिर यह electron donating group की जगा क्या हो जाएगा electron withdrawing group इस वज़ा से आप जो expect कर रहेते product उससे थोड़ा unexpected है जैसे कि यहाँ पे हो रहा है पेरा तो measure है 51% लेकिन meta जो नहीं बनना चाहएँ था वो बन गया और 47% जो कि almost पेरा के बरावर है तो यह point ध्यान में रखना है अब अगर कोई चाहता कि sir तो फिर हमें स्रिफ ortho और पेरा ही बनाना है तो मैं क्या करूँ या फिर मुझे पेरा measure बनाना है तो क्या करो इसकी reactivity को कम करो वाया reacting with another compound तो वही चीज़ है यहाँ पे कि यह nitrogen का loan pair आपका क्या करेगा इसको क्या कर देगा बाहर तो इससे क्या हो जाएगा first case में आपका nitrogen के साथ यह attach हो गया इससे अब nitrogen का loan pair इधर भी जा सकता है जिससे अब इसकी reactivity क्या हो चुकिए कम हो चुकिए तो अब आपको जो product मिले गया अब अगर इस पे आप nitrogen कराओ HNO3 in presence of H2SO4 तो अब आपको ortho and para मिलेंगे जिसमें से measure कौन होगा आपका measure again आपका para वाला होगा और इसको फिर हटाना है तो क्या कर दोगे hydrolysis, hysteria plus तो यह बाहर चला जागा तो आपको क्या मिल जाएगा यहाँ पे NH2 तो hydrolysis कर दोगे तो फिर से मतलब indirect way में हम बना सकते हैं directly करोगे तो यह problem होगी indirect way में तो आप ऐसे बना सकते हैं हलो बच्चो कैसे हो आज हम लोग organic question में बहुत ही important compound को और बात करेंगे and that is digonium salt और इसको मैं फ्यार से बोलूँगा संकत मोचन क्यों उसके पीछे logic है बेटा देखो संकत मोचन क्यों बोल रहा हूँ उससे पहले आप समझो क्या आपको करना क्या है आपको always one degree emin लेना है कौनसा one degree क्योंकि हमें number one लाकर के दिखाना है right क्या all India rank पॉइंट बहुत important है कि nitrogen कितने कार्वन से अटाच है nitrogen अगर एक ही कार्वन से bond बना रखा है एक ही कार्वन से उसका connection है तो उसको बोलेंगे one degree जबकि other function group में degree दूसरे तरीके से defined होती है जैसे alcohol के case में या halogen के case में कि वो जिस कार्वन से अटाच है वो कार्वन कितने कार्वन से अटाच है वाँ पर अलग तरीके से होती है बट nitrogen के case में degree very simple है कि nitrogen का connection कितने कार्वन से तो यहाँ पर आप देख सकतो इस nitrogen का connection स्रिफ एक ही कार्वन से इस वाले से that is very simple NaNO2 in presence of hydrochloric acid जरूरी नहीं कि यह reagent आपको दे man think is कि HNO2 बनना चाहिए या HNO2 होना चाहिए nitrous acid होना चाहिए तो अब देख सकते हो इसकी reaction से nitrous acid आ जाएगा right तो आपको reagent ऐसे भी दे सकता है NaNO2 HCl या सिरिफ HNO2 in presence of acidic medium या फिर HNO2 HCl step से कुछ भी दे दे man point is कि nitrous acid आना चाहिए nitrous acid मैं क्या लिख रहा हूँ द्यान से देखो nitrous acid and one degree amines ये दोनों जैसी मिले तो आपको एक compound मिलेगा जिसका नाम है suncut motion क्या है suncut motion that means disonium salt मिल जाएगा plus other product में initial water आपको मिल जाएगे तो इसको suncut motion क्यों बोर रहे है उसके पीछे logic है जो आपको पता लगेगा इसके बारे में important point फोरा सा ये है कि ये एक colorless solid है right और water soluble है water में easily dissolve हो जाएगे क्योंकि salt है and unstable है ध्यान से देखो temperature की बात किये कि ये चीज़ें आपको कब मिलेंगी जब 0 से 5 degree Celsius temperature that means 273 से 278 Kelvin temperature होगा तो very very low temperature पर ये stable है क्योंकि थोड़ा से भी heat करोगे तो ये जो NN है right N2 के form में nitrogen gas के form में बाहर चले जाएगे और you know nitrogen very very stable gas है तो इसलिए यहाँ पर आपको ध्यान देना है कि temperature को low रखना है तभी ये जागर के ये बनेंगे similarly अगर ये जो मैंने लिया है ध्यान से देखो ये aromatic वाला compound लिया है तो aromatic में भी चलेगा 1 degree में और aliphatic अगर हो तो उसमें भी ये चीज़ें valued है that means 1 degree में चाहे aromatic हो या aliphatic हो only thing इसकी 1 degree अमाइन होना चाहिए उसकी reaction आप NN2 और HCL से कराओगे तो आपको Dijonium salt मिलेगा and NCL water byproduct होंगे तो हमें करना क्या है वो चीज़ clear हो चुका है कि कहीं पर भी 1 degree अमाइन आपको दिख गया in presence of nitrous acid आपको क्या कर देना है directly Dijonium salt बना देना है वो बना करके रख लेना है अब इसको हम use करेंगे जंग में कैसे तो वो देखो तो देखिए मैंने क्यों इसका नाम संकट मोचन रखा है ध्यान से देखो कि इसको represent करने के बहुत सारे तरीके हो सकते है pH N2 plus X minus ऐसे दिखा सकता है AR मतलब aral group को argon नहीं है यह aral group that is benzene actually N2 plus X minus C6 H5 N2 plus X minus इस टाव से दे सकता है इन सब का structure मैंने यहां पर आपको बना दिया है यह आपका structure है that means यह सब का उतलब benzene ring है और N2 plus nitrogen nitrogen में triple bond है इस nitrogen ने 4 bond बना लिया और कात जितना था उतना बना लिया इसलिए पर plus तो उस plus के साथ यह X minus आपका attach है तो देखो जब भी reaction होगी तो reaction का funda या concept या trick क्या है वो ध्यान से देखो आपको क्या करना है यह जो NN है यह वाले N2 को बाहर कर देना है आप ही सोचो अगर यह N2 gas के form में बाहर चला गया तो N2 gas very stable है यूनो की atmosphere में 78% तो यह है तो N2 बाहर चला गया तो अब ध्यान से देखो N2 कैसे बाहर गया यह वाले bond को ले करके गया हो तो यह कारण पे यहाँ पे क्या आ चुका है प्लस यहाँ पे क्या आ चुका है simple सी बाद प्लस just assume करना है ध्यान दो जब यह nitrogen N2 के form में बाहर चला गया तो यहाँ पे क्या आ गया प्लस तो अब आपका काम क्या है कि जो भी reagent लिया गया है जैसे मैंने यहाँ पे एतने सारे reagent ले रखे है और ऐसा नहीं है कि एतना ही है कुछ भी हो आपको बस उसमें क्या देखना है कि अगर इस पे प्लस आ गया तो इसका negative part को आपको search करना है जैसे इस case में negative part आपको क्या मिनने वाला है Cu2 X2 में एकस माइनस मिनने वाला है यहाँ पे क्या मिनने वाला है Cn माइनस negative part यहाँ पे भी क्या मिलेगा आपको X माइनस negative part यहाँ पे क्या मिलेगा I माइनस negative part यहाँ पे आपको क्या मिलेगा H पलस BF4 पे माइनस क्योंकि H पे पलस होगा BF4 पे माइनस यहाँ पे आपको बाइद वे बताओंगा यहाँ से hydrogen हमें मिलेगा एक तरीके से ह- वीकेंड से एक अच्छा reducing agent होने के जासे water में ह- पलस और OH- तो मेरी बात को समझ रहो कि आपने क्या किया negative वाले सारे को identify कर लिया जो भी reason given है negative वाले को identify कर लेना है जस्ट मैं एक ड्रॉ करके बता रहा हूँ उसके बड़ डारेक लिखेंगे तो यहाँ पे क्या जाएगा आपका यह X तो क्या बन गगा यह? हेलो बेंजीन बन गया यहाँ पे क्या जाएगा डारेक में लिख रहा हूँ pH-CN यहाँ पे अगन क्या जाएगा pH-X यहाँ पे क्या जाएगा आपका pH-I यहाँ पे क्या जाएगा आपका pH-BF4 यहाँ पे आपका क्या जाएगा pH-P-H आजाएगे इस बात को दियान रखेंगे डैटमिस आपका बेंजीन बन करके तेर हो जाएगा यह समझे रहो, यह सब बैंजीन है, जो मैंने यहाँ बना रखा है, राइट, सब बैंजीन है, तो फंडा समझ माज़ा है, देखो, बहुत सिंपल है, एक कंसेप्ट है, और ऐसी, आप सौर एक्षन याद रख सकतो, बिना किसी effort के, सिंपल, कि डाइजोनियम जहां भी दिखे दना वही काम हमने किया, राइट, नाओ दो कोश्चन इस, कि आप इसमें important point क्या क्या है सर, तो that's very easy, और ध्यान से देखो, अगर आपने copper plus one वाला उठाया, ध्यान से देखो, यहाँ पे copper का oxidation state क्या है, प्लस one, अगर copper plus one oxidation state में है, और उससे halogen like Cl लगा हुआ है, Cu2, Cl2, Br ल तो इस reaction का नाम, एक special name हो जागा, और इस special name जाए वो, Sand Mayor reaction बोलेंगे, इस reaction का नाम क्या हो जाएगा, Sand Mayor, तो इसलिए, reaction का नेम भी याद रखना easy है, अगर copper plus one oxidation state में है, अपने, तो उसकी reaction अगर digonium से कराएंगे, तो नाम हो जाएगा, Sand Mayor reaction, और वहीं पे अगर copper अपने powder form में लिया है, that means copper यहाँ पे कैसा है, zero oxidation state में, तो इसका नाम हो जाएगा, Gatterman reaction, इसका नाम क्या हो जाएगा, Gatterman reaction, तो important point है, ध्यान देना, copper plus one में, तो Sand Mayor, copper ही होगा, लेकिन, zero oxidation state में होगा, तो Gatterman reaction, यहाँ पे आपका iodide आ गया, iodine आ जाएंगे, right, N2, यह वाला जो था, N2 जो plus था, X minus की जागा, आपका जागा, BF4 minus वाला, right, तो यह पहले बनेंगे, तो यह stable है, room temperature पे, इसको जब आप heat करेंगे, ध्यान दे, यह stable है, diogenium stable नहीं है, यह 0 से 5 degree Celsius पे, जबकि यह room temperature पे भी stable है, और इसको जब आप heat करोगे, तब आपको मि benzene मिलेगा, इस point को दियान रखेंगे, similarly, यहाँ पे, जो phosphorus है, आपका, H3PO2, right, तो यह एक better reducing agent है, क्योंकि इसमें pH bond है, जो हमने oxo acid of phosphorus में अच्छे से बता रखा है, वहाँ पे आप देख भी सकतो, तो इससे आपको H मिलेगा, इसलिए, इस plus की जगह आप क्या कर देंगे, H minus 8 कर देंगे, तो benzene, कभी भी benzene बनाना हो, तो यह best method है, और phosphorus का क्या होगा, तो यह H3PO3, phosphorus acid में चला जाएगा, right, और similarly, अगर यह alcohol होगे, तो भी इससे H मिल जाएगे, और खुद alcohol oxidize हो जाएगे, तो क्या बन जाएगा, aldehyde मिल जाएगा आपको, क्या मिल जाएगे, alde aldehyde, तो यह point important है, by product में यह point ध्यान रखना है, अगर आपने phosphorus वाला compound लिया, right, तो phosphorus acid मिलेगा, और alcohol लिया, तो aldehyde में वो खुद convert हो जाएगे, और आपको benzene मिल जाएगा, और यहां से हो अच्छा है, तो यह आपको मालूम है, इसको क्या बोलते है, phenol, तो ध्यान से द thing is, कि आपको plus identify हो गया है, minus को identify करकर के लगा देना है, इसलिए मैंने इसका नाम क्या रखा है, संकट मोचन, कि benzene पे कोई भी group लाना हो, ध्यान दो, मेरे point पे, कि benzene पे कोई भी functional group आपको attach करना हो, तो best method you can say, कि आपके पास dijonium वाला best method है, क्यों, क्योंकि dijonium बना करके, जो group लाना अपला सकते हो, जैसे किसी को अगर इसमें curiosity हो रहा हो, कि sir, acid group कहां से लाएंगे, aldehyde group कहां से लाएंगे, तो भाई ये बना लिया ना, cyanide, इसकी hydrolysis कर दो, acid group आ जाएगा, right, parcel hydrolysis करो, parcel reduction करो, तो aldehyde आ जाएंगे, तो benzene ring पे कोई भी functional group लाना हो, सबसे best method है आपका संकट मोचन वाला, next हम बात करते हैं, कि अगर aliphatic हो तो क्या करेंगे, अभी तक हमने जो बताया था, aromatic बताया था, right, आपको, तो ऐसा नहीं कि सर्फ aromatic में ही reaction होगी, aliphatic that is open chain में भी reaction हो जाएंगी, right, और इसलिए मैंने इसका नाम संकट मोचन रखा है, कि benzene ring पे ज काम करा सकतो, जैसे, for example, हमने यह लिया, but only condition is 1 degree amine होना चाहिए, यहां से ध्यान से देखो, nitrogen एक करवन से अटच है, तो 1 degree है, यहां भी nitrogen एक करवन से अटच है, यहां भी nitrogen एक करवन से अटच है, ध्यान दे, nitrogen कितना करवन से, और यह क्योंकि 2 hydrogen है, तो इसलिए यह सब 1 degree amine से, इसकी reaction जैसे NaNo2 HCl से कराए, तो पहला आपका काम क्या होगा, जस्ट बता दे रहा हूँ, आपको सब कुछ वैसे ही रहने देना है, यहां पर सिरिफ क्या हो जाएगा, N2 प्लस, और आपका X- मतलब CL-, अगर आप चाहो तो CL-, डाइजोनियम पहले केसमें बना देने है इसकी होज़ा से, उसके बाद क्या होगा, तो उसके बाद ध्यान से देखो, जब आप CU-CN से react कराएंगे, तो पहले तो यह क्या होगा, N2 के form में बाहर चला जाएगा, तो यहां पर क्या जाएगा, प्लस, तो पहले तो आप क्या करेंगे, कार्वो कटान बना लेंगे, य कार्वो कटान, shift भी होते हैं, rearrange भी होते हैं, तो आपको rearrange करना है, तो फिर यह पलस, आपका यहां चला जाएगा, तो next step में, यह पलस, यहां पर आजाएगा, और उसके बाद इसका minus attack करेगा, तो यहां पर आपका आजाएगा, CN, तो यह पांट को ध्यान रखना है, कि इसस easily कार्वो कटान भी बन सकते हैं, और कार्वो कटान अगर बन गए, तो फिर वो rearrange हो कर गए, फिर उसके बाद minus को आपको attach करना है, इसलिए मैंने ऐसा एक example लिया है, similarly अगर इस case में देखें, तो दियान से देखो क्या होने वाल है, कि आपका वही चीज, आपको क्या करना है एकस माइनस बना देना है, यह आपका बन गया, डाइजोनियम, आप उसके बाद जो भी, इसलिए मैंने इन जेनर ले, अब जो भी A प्लस और B माइनस, जो भी आप ही रियेजेंट लेंगे, तो उसका कुछ प्लस होगा और कुछ माइनस होगा, उसमें कुछ प्लस पार्ट होंगे, कुछ माइनस पार्ट, तो आपको मालूम है कि यह जब बाहर जाएगा, तो यहाँ पर क्या जाएगा, प्लस पार्ट, और जो रियेरेंज कर सकता है, तो रियेरेंज करकर के, यहाँ पर भी आ जाएंगे, तो यहाँ पर आपका, डारेक में बता दिया, उसके बाद इसका minus वाला part आप क्या कर देंगे attach कर देंगे तो आपको यहाँ पर B लगा देना in general यह कोई भी region ले लो उसका minus identify करके आप लगा जैसे H2O लोगों के तो OH वहाँ पर आ जाएगा similarly यहाँ पर कुछ बच्चे इसको 3 degree amine माल लेते, नहीं amines के case में कैसा है nitrogen कितने करवन से, यह भी भी 1 degree है तो पहले case में तब को मालूम है कि क्या बनने वाला है, diisoneum salt बनने वाले है, तो यह यहाँ पर आपका N2 plus और X minus बन जाएगा और थोड़ा सा भी heat किये तो आपको मालूम है, यह unstable है थोड़ा सा भी heat किये, तो यहाँ पर आजाएगा पलस, अभी यह कार्व काटन यहीं पेस्टेवल है, तो जो भी आप nucleophile लेंगे, N2 minus वो आपका इस पर आजाएगा और आपको यह product मिल जाएगा तो यहाँ से मैं क्या समझाना चाह रहा हूँ कि एक तो benzening पे जो था वो था, वहाँ पे कोई rearrangement नहीं था यह ध्यान रखना, वहाँ पे कोई rearrangement नहीं जहाँ पे nitrogen लगा हुआ है वहीं पे वो group आगर के attach हो रहा था यहाँ पे आपको aliphatic वाले में careful रहना है, कि पहले तो disonium बना लेना है, वो निकानने के बाद आपको कार्व काटान ही बना लेना है, कार्व काटान बनने के बाद आपको देखना है कि वो rearrange होगा या नहीं होगा, अगर होगा तो rearrange करो, फिर जार करके nucleophile को attach करो नहीं होगा तो directly आप कर सकतो जो I hope यह तीनो example से आपको clear होंगे तो अब हम जाते जाते ग्यान की बात करते हैं, ग्यान की बात में बहुत important point है कि dijonium salt जो है, एक तो वो reaction आपने देखा जिसमें nitrogen gas बाहर चले गई थी एक वो case वाली reaction भी होती है जहांपे nitrogen retain होते हैं इसलिए हमने लिखा है retention of diizo group diizo group आप बाहर नहीं जाएगा that is into gas बाहर नहीं निकलेंगी या उसी को coupling reaction के नाम से भी जानते हैं तो very very important कि जैसे मैंने ये dijonium salt लिया अगर इसकी reaction मैं phenol से करा रहा हूँ किस से? phenol से dijonium salt की reaction अगर phenol से कराओगे in presence of basic medium OH- मतलब basic medium create कर देना और इसको देने के बहुत सारी तरीके हो सकते हैं right? Na2CO3 दे दिया तो भी वो basic medium ही हुआ तो basic medium में phenol की reaction अगर dijonium से कराओगे तो phenol के para position पे जो hydrogen है ये वाले reaction में participate करते हैं और यहां से निकल करके आपका N double bond N आ जाता है इसी को बोलते हैं azot जब भी nitrogen nitrogen की बीच double bond होगा तो इसको azot group बोलते हैं तो आपको क्या मिल गया para position पे है ये right इसके respect में para तो para hydroxy azot benzene और इसका color कैसा होता है orange color का होता है orange dye you can say orange dye तो याद कैसे रखेंगे very simple देखो phenol में ORI right? OH है ORI और O से orange अगर किसी को color याद रखने में दिक्कत हो तो जब भी digonium salt की reaction अगर आप phenol से कराओगे तो आपको para hydroxy azot benzene मिलेगा that means nitrogen nitrogen के बीच double bond होगे azot group बन जाएगा और इसका color orange dye होगा right para वाले hydrogen participate करते हैं ये भी दियां रखना है same उसी तरीके से अगर digonium salt की reaction in presence of aniline कराओगे और again basic medium तो again aniline के para वाला जो hydrogen है वो आपका participate करेगा और n double bond है that is azot group होगे नाम इसका होगा para amino azot benzene और इसका color जो होता है वो yellow color होता है तो ये दोनों color भी ध्यान में रखना पूछा जाता है तो जब भी digonium salt की reaction in presence of phenol या aniline basic medium में कराओगे तो reaction थोड़ा हटके होगी हटके मतलब जो azot group है वो आपका maintain होगा coupling reaction बोलते हैं para वाला hydrogen participate करते हैं इसमें now second point that is again very very important कि अगर आपने digonium salt लिया हुआ है benzene digonium salt और उसकी reaction Hbf4 से करा रो कभी भी बेंजीन पर आगर आपको fluorine लाना हो वाया डाइजोनियम तो ऐसा नहीं कि आप हैच ले लोगे तो हो जाएगा आपको Hbf4 लेना परेगा जिसमें Hbf4 माइनस है तो पहले केस में reaction तो कैसे होगी कि आपका ये Hcl से चला जाएगा और ये माइनस वाल इसे मतलब कटान एनान के एक्सचेंज हो जाएंगे तो ये मिलेगा और इसके बारे में खास बात यह है कि ये water insoluble है और stable है room temperature पे तो room temperature पे stable होने के जासे अभी आपको यही product मिलेगा जबकि other case में क्या हो रहा था direct into gas बाहर चली जाती थी और जो उसका negative वाला part होता था वो benzene पे लग जाता था लेकिन इस case में आप ध्यान से देखो fluorine के case में आपको अभी यहां तक product मिलेंगे और यह stable room temperature पे further अगर आपने heat किया तब जाकर के changes आएगा शिर्फ heat कर दिया तो आपको fluorobenzene मिल जाएगा तब आपको fluorobenzene मिल जाएगा और इसका जो एक F तो आगया दूसरा plus BF3 by product तो आप समाल लोगे वो चीज़े बट अगर आपने sodium nitrite के presence में heat किया और copper आपने as a catalyst ले रखा है इने NO2 इन presence of copper अगर heat किया तो फिर आपका benzene ring पे कौन आ जाएगा NO2 nitrobenzen आपको मिल जाएगा और एक बढ़ nitrobenzen मिल गया तो फिर इसको reduce कर दो गए तो aniline बन जाएगा और and so on तो आपको पहली बता रखा हूँ कि benzene पे कोई भी group लाना हो तो हम easily diogenium से ला सकते हैं इसलिए इसका नाम हमने क्या रखा संकट मोचन और point number 3 ग्यान की बात में ये है कि अगर diogenium salt लिया आपने और उसकी reaction H3PO2 इसका नाम क्या हो जाएगा hypo phosphorus acid उससे अगर कराओगे in presence of aqueous medium तो ये एक अच्छा reducing agent है क्यों क्योंकि आपको मालूम है P double bond O H और इसके पास दो hydrogen है जो directly P set H है तो ये अच्छा reducing agent है तो यहां से आपको H मिलेगा इसलिए आपको benzene ring मिल जाएगी product में क्या मिल जाएगा benzene ring मिल जाएगी N2 gas बाहर चला जाएगा खुद इसका क्या हुआ वो ध्यान से देखो खुद ये plus 1 में था यहां से ये कहां पर आगया plus 3 में ये खुद oxidize हो गए तो ये ध्यान रखना है एक तरह से ये क्या हो गया redox reaction टाप भी हो गया similarly अगर disonium salt की reaction आप alcohol से कराएंगे तो in that case again alcohol का आपको H मिल जाएगा और N2 gas बाहर चले जाएगी खुद alcohol का क्या हुआ तो ये aldehyde में convert हो गया ये भी एक तरह से क्या हो गया oxidize हो गया तो ये point सब थोड़ा सा important है द्यान देना है वैसे ही disonium salt की reaction water से कराओगे 283 Kelvin देख सकतो हो जो की room temperature से भी कम है चुकि you know की disonium unstable होते हैं तो इसलिए थोड़ा सा भी अगर heat कर दोगे अगर आप 5 degree Celsius से थोड़ा सा भी ज़्यादा temperature जाएगा तो phenol मिल जाएगा आपको N2 gas बाहर चली जाएगी Hello everyone कसका है आज मैं आपको जो trick देने जा रहा हूँ उस trick से आप alkyl halide and aryl halide की name reaction उसके reactant उसके reagent and उसके product चारों चीज़ को एक साथ याद रख सकतो तो ध्यान से देखे first is roots reaction तो उसके लिए निमोनिक्स है रोक्षाना वरत इधर MI and RR के लिए ना रखा है इसका क्या मतलब है रोक्षाना में देखो Rx आ रहा है तो alkyl halide हमारा reactant हो जागा ना मतलब sodium लेना है और in presence of dry ether तो वो आपका उसमें connect हो गया रोक्षाना इधर इधर मतलब ether वरत मतलब root जो हो गया right जो fasting रखते हैं वरत इधर MI मतलब Mumbai Indian right Mumbai Indian in the sense mirror image हमें लेना है तो ध्यान से देखो हमने mirror लगाया mirror image बना और दोनों X को निकाल दिया तो क्या बन गया? RR तो उसके लिए ही मैंने लिया RR RR से connect क्या? राजास्थान रोयल सबको याद रहता है के लिए नाह, नाह में क्या है? ह आया मतलब halogen मतलब N A X बन जाएगा N A X बना देना है तो देख लो इस trick से आप reactant, reagent, product और name सब आपको याद हो गया next fitting reaction तो इसके लिए निमोनिक से hello बहन जी fitting इधर देखो ना mirror में right very simple कैसे देखो hello मतलब halogen benji मतलब benzene तो benzene पर halogen लगा देना है fitting नाम हो गया उसका इधर मतलब ether लेना आपको देखो ना ना मतलब sodium लेना है तो re-sign हो गया और product क्या mirror mirror में छुपा हुआ है mirror image लेना है तो वही चीज mirror image लेकर गए halogen को बाहर कर दो तो bifinal मिल जागा आपको product rr मतलब double rr मतलब वही rr जहां r आपका एक erail group है next rouge fitting hello benji रुकसाना इधर वरत mirror में fit देखने के लिए ना रखा है इस rhyming वर्ट स्याद रख सकते हैं कैसे hello benji से आपको क्या करना benjin पे halogen ले लेना hello benjin बन गया रुकसाना मतलब rx लेना आपको right तो rx और ना मतलब sodium इधर मतलब ether तो रुकसाना इधर वरत मतलब ये अपने open chain वाला alkalhealide लिया है तो root reaction का part हो गया mirror मतलब एक mirror लगा करके दोनो x को निकाल देना है तो आपका बन जाएगा rr right that means r-x और xr उसका mirror लगा करके x आपको निकाल देना है तो rr- बन जाएगा इसलिए double r आ रहा है mirror में fit मतलब fitting से fit देखने के लिए ना मतलब sodium के साथ halogen लग जाएगा na x आपका by product मिल जाएगा तो इस rhyming word से याद रख सकते है hello बहन जी रुकसाना इधर वरत mirror में fit देखने के लिए ना रखा है तो ये root fitting हो जाएगा next finkel stain reaction तो उसको कैसे याद रखेंगे rhyming word brocal finkel stain की रुकसाना आई ac में अकेली तो इसका क्या मतलब है brocal का मतलब यहाँ पे जो halogen होगा वो chlorine या bromine हो सकता है bro से bromine कल मतलब chlorine finkel stain नाम हो गया की रुकसाना मतलब आरेक्स लेना i na i लेना sodium iodide in presence of ac tone तभी ये reaction हो पाती है तो वह ये ac tone का ac ac में अकेली मतलब आपको क्या करना है alcan में i जोड देना alcan alcan i right तो अकेली इसमें हो क्या रहा है वो भी point important है एक smaller halogen replace हो रहा है big halogen से छोटे लोग बड़े लोग से replace हो रहे हैं next swarts reaction तो उसको कैसे याद रखेंगे brocal swarts rx 100 bike से kgf agf से kgf movie देखा रफी सर के साथ तो कहने क्या मतलब हुआ brocal मतलब कि rx में जो halogen लेना आपको chlorine या bromine लेना है swarts मतलब name reaction हो गया rx मतलब rx ही हो गया 100 bike से agf आपको लेना जिससे मने बना लिया kgf right movie देखा rafी rf बनेगा तो उससे बना लिया rafी सर के साथ तो आपको by product में agx now the question is किसमे important point क्या है क्योंकि यहाँ पे एक big halogen आपका replace हो रहा है small halogen से तो इसलिए इसका नाम है swarts reaction ओके यहाँ पे agf की जगा और भी ले सकते हैं d block के component चे cof2 hgf2 या फिर 15 group वाले sbf3 यह सब भी ले सकते हैं तो यह reaction हो जाएगी direct hf लेने से यह reaction नहीं होगी यह point जानवी रखना है and next जो ambident nucleophile होते हैं उस case में भी बच्चे बहुत confuse होते हैं उसके लिए simple trick है dna वोट से याद रखना है dna का मतलब क्या है अगर d block वाले element होगा तो nitrogen attach होगा for example rx agcn से करार हो d block है तो r के साथ कौन attach होगा n तो nc isosinide बनाना है वहाई पे nacn या kcn होगा तो r के साथ carbon के साथ carbon तो sinide या nitral बनाना है इसमें confusion रहता बच्चे को मैंने clear कर दिया है kno2 right तो d block का नहीं है तो nitrogen नहीं attach होगा तो oxygen होगा तो क्या बन जागा r o n o right oxygen का direct connection होगा carbon से यहाँ पे d block का आगया silver तो nitrogen का connection होगा तो r n o 2 तो यह है रफिसर का trick next sand mirror reaction तो benzen ने कल sandy को hello benji क्यों कहा benzene मतलब benzene लेना है ne मतलब nitrogen कल मतलब chlorine तो benzene dijonium chloride हो गया यह आपका reactant sandy मतलब sand mirror reaction को बोर रहा हमे hello benzen मतलब halogen benzen पे attach कर दाना है यह आपका product हो गया क्यों कहा मतलब copper लेना है as a catalyst और कौन सा वाला copper के साथ halogen होना चाहिए co2 x2 वाला that means copper plus one oxidation state में होना चाहिए तो इस रामिंग वट से आप sand mirror reaction को याद रख सकतो और next fridal craft reaction तो इसमें alkylation भी होता है और acylation भी होता है तो कैसे याद रखेंगे कल मतलब chlorine bmc मतलब b से benzene तो यह आपका reactant हो गया mc मतलब methyl chloride लेना आपको वाले मतलब aluminium के compound alcl3 वाले में alr ac मतलब आप cs3 co cl acetyl chloride भी ले सकते हैं same way reactant रहेगा तो लाए पारो के लिए पारो मतलब इसमें पैरा position पे लगाना है और इधर से परो तो और मतलब ortho position पे तो द्यान से देखो benzene पे chlorine है methyl chloride anhydrous alcl3 तो methyl आपका कहां पे लग गया ortho पे and para पे para will be the major product similarly benzene chloride हो गया acetyl chloride लिए anhydrous alcl3 तो ortho पे and para पे आ जाएंगे again para major होगा तो याद कैसे रखेंगे कल BMC वाले ac lye पारो के लिए और जबर नहीं कि chlorine ही हो bromine iodine पोई भी halogen होगा या वो सारे group जो plus M so कर सकते हैं जो activating वाले होंगे उन सम्में आपको fridal craft alkylation या acylation करा सकतो ortho and para पे लाना para will be the major product अगर hydrogen bonding होगी तो ortho major होंगे hello everyone कसकाई आज की इस video lecture में मैं आपको जो trick देने जा रहा हूँ वो alcohol, phenol और ether में जो name reaction है उससे related है और इस trick से आप name reaction को बहुत इजली याद रख सकतो तो ध्यान से देखे पहले हम बात करते हैं coal base reaction के बारे में तो देखो coal base इस नाम में आपका reactant छुपा हुआ है कैसे ध्यान से देखो कैसे connect camera ने क्या क्या आ रहा है coal base में B आ रहा है B से क्या लेना आपको benzene जिसको मैं प्यार से बोलता हूँ benzene समझ गे नवाद तो benzene लेना है उसको बाद all लगा हुआ that means क्या लेना आपको alcohol वाला मतलब OH राइट और उसको ध्यान से देखो base coal base को base पसंद है समझे रहो ना तो कहने का क्या मतलब हुआ क्या आपको क्या लेना benzene ले लिया उसको क्या लेना all ले लिया OH और उसको क्या लेना base ले लिया तो देखो सारा रियक्टेंट आपका कोल वेज के नाम के अंदर ही छिपा हुआ है अब उसके बाद क्या होगा तो आपको मालूमी है यह आपका बेस हो गया और यह यह एसीड है तो एसीड बेस रियक्शन हो जाएगी वाटर बाहर जाएगा और यह सॉल्ट बन जाएगे जिसको बोलते हैं सोडियम फिन ऑक्साइड इसको भी याद रख सकते हैं वैसे पी एचो एन लिखते हैं राइट फोन वट से या फोन वट से चस्ट कनेट करने के मैंने लिखा उसका क्या मतलब है सीडवल बॉंडो इसको बोरें को दोनों तरफ से सीडवल बॉंडो और हेच क्यों लगाया क्योंकि एसीडिक मीडियम लेना आपको तो कोल बेज को औरेंज से क्या जोना है और्थो यह वाला जो पोजीशन है यह और्थो कहलाता राइट कार मतलब कार्बोक्सिलिक का कारण ले लिया कार चाहिए तो देखो एक लाइन है कोल बेज को औरेंज कार चाहिए आपका नेम रेक्शन याद हो गया with product कोल बेज को औरेंज और्थो पे क्या कर दाना है कार्बोक्सिलिक ग्रूप लगा देना है जिसका I UPAC नेम होगा तो ह hydroxy benzoic acid और जिसको प्यार से हम बोलेंगे salicylic acid तो हमारा colbage reaction का rhyming वर्ट क्या हो गया दियान से देखो colbage को orange car चाहिए colbage में ही पूरा reactant छुपा हुआ है co जो आगे वाला reactant है carbon dioxide in presence of acidic medium orange मतलब ortho पे car carboxylic acid लगा देना है आपका product हो गया तयार नेक्स्ट नेम reaction रीमर टाइमन reaction तो इसके trick में जाने से पहले मैं आपको कहानी बता दूँ क्यों क्यों कि कहानी में सच्चाई है कि रीमर नाम का वो सच्चा बंदा था सच बोलता था उसने clearly बोल दिया कि he is basically from chore category ज़स समझेने के लिए तो trick का point क्या है रीमर टाइमन से हमने क्या बना लिया कि रीमर नाम के मंदे ने टाइमन से बोला अब इस बोला में बहुत सारी चीजे बी से हमने क्या ले लिया फिर से बहन जी और all word है तो alcohol तो again हमारा reactant क्या हो गया एक बैंजीन पर OH लगा दो that is phenol actually right तो बोला he is basically from तो basic base लेना आपको तो यह ले लिया कली from मतलब chloroform कली from basically from chloroform ccl3 chloroform लेना आपको तो समझेने क्या रियक्टेंट कहां कहां से connect हुआ कि रीमर नाम के बंदे ने टाइ मैं से बोला टाइ बनाने वाले से बोला बोला में ही आपका एक रियक्टेंट है and basically from में दूसरा रियेजेंट है और बेस लेना और chloroform लेना है क्या बोला चोर केटेग्री चोर में भी नाम छुपा हुआ है कैसे देखो CHO तो मतलब aldehyde आपको लगाना और कहां पे OR मतलब और्थो पोजिशन पे तो आपको क्या कर देना और्थो पे CHO aldehyde लियाना है जिसका नाम हो जाएगा 2-hydroxybenzaldehyde आयूपेक नेमिंग और प्यार से इसको बोलाएंगे हम salicylaldehyde next Williamson ether synthesis तो यहाँ पे trick का जो point है उसमें ऐसा है कि Williamson जो है एक रोने वाला बच्चा है तो उसको बोला जा रहा है क्या बोला जा रहा है ध्यान से सुनो Williamson Rx100 जो आने वाली बाइक है Rx100 बाइक के लिए रोना ना इधर तो point कैटरीक का Williamson Rx100 बाइक के लिए रोना ना इधर और कैसे connect क्या ध्यान से देखो Rx मतलब आपको alkyl halide ले आना है और 100 में पहले क्या 1 तो 1 डिग्री लेना आपको Rx alkyl halide 1 डिग्री लेना है रोना मतलब sodium alkoxide बोलते हैं तो ro-na plus right अलकोहल में base डाल देंगे तो ये बन जाएगा acid base reaction से तो Rx100 बाइक के लिए रोना ना क्यों लिखा ना मतलब कि ये sodium और ये halogen का हेच लिया हमने तो वैसे ना Nx बन जाएगा और इधर इधर का मतलब इथर आपको क्या बन जाएगा रो आड़नेस इथर बन जाएगा इथर विल बी दा प्रोड़क्ट तो ट्रिक का point बहुत इजी है विलियम सन और एक्स हंडेड बाइक के लिए रोना ना इधर नेक्स्ट जो ट्रिक है वो ये है कि B.I.P. या वी आईपी जो बड़े लोग होते हैं राइट बी आईपी के लोगो क्यों हाइपर हो कोश्चन मार्क है कि आप बोल रहो B.I.P. के लोगो क्यों हाइपर हो बोल एसी में एटमिस वो लोग एसी में बैठ़ो है फिर भी हाइपर हो रहे है राइट तो उससे कनेट के है कि B.I.P. के लोगो क्यों हाइपर हो बोलो A.C. में मतलब क्या है B.I.P. मतलब बी से हो गया आपका बैंजीन या वी से हो गया बहनजी इसमझे बाट आईपी मतलब आ एर ऑक्सिडेशन होता है इसका तो बी आई पी के लोगो क्यों मतलब यहां पर क्यूमीन है और हाइपर मतलब हाइड्रो पर उक्साइड इसको बोलते हैं क्यूमीन हाइड्रो पर उक्साइड पहले मिलेगा क्यूमीन हाइड्रो पर उक्साइड तो बी आई पी के लोगो तो ओएच अलकोहल का ओलवर्ट तो फिनॉल आपको लेना है और बोलो एसी मतलब एसी टोन और आपको एसी टोन मिल जाएगा डैट मिस क्या करना आपको यह जो दो मिथाइल गुरूप है यह आपका सी एच त्री सी एच त्री सी डॉल बॉंडों के साथ निकल जाएगा और यह है चरो फिनॉल के फॉर्म में यहां पर आ जाएगा तो सिंपल है बी आईपी के लोगों क्यों हाइपर हो बोलो एसी में तो सबको कनेट कर दिया हमने ध्यान से देख लिए नेक्स्ट डॉज प्रोसेस राइट तो इसके लिए क्या ट्रीक है डॉज कल भी टाइम पास ही किया तो कैसे केक्अ का लगर कनेट किया है कल मतलब कलोरीन राइट इसला लिए लिया फोन पर ही मतलब हेजute । तो देखो कैसे connect कर रहा हूँ मैं कि कल B मतलब benzen तो benzen पे CL लगा दिया chloro benzen और उसका क्या लेना base बस वाला जो part है time pass मतलब high temperature pressure लेना आपको right T for temperature P for pressure phone तो दियान से देखो PHO इसको PH बोलते है O minus N phone पर ही क्या मतलब H plus देंगे तो phenol बन जाएगा तो you know आज के जमाने में लोग सबस्यादा time pass तो phone पर ही करते है but आप मत करना क्योंकि आपको निकालना है next fridal craft alkylation या फिर asylation तो इसके लिए rhyming word क्या है trick का point क्या है इधर BMC वाले एक और पुराना AC लगाए point क्या trick का कि इधर BMC वाले एक और पुराना AC लगाए इस रामिंग वर्ट से आप लख सकते हैं कैसे देखो इधर मतलब ether लेना है B मतलब benzene और MC मतलब methyl chloride वाले में AL आला है AL से ALCl3 एक एन्हाइड्रस में एन्वर्ट उससे एक या फिर alkyl से एक और मतलब ortho पुराना मतलब para AC मतलब acetyl group लगाना है आपको कहाँ पे ortho and para पे तो दियान से देखो मुझे क्या लेना है benzene तो ले लिया इधर ether तो ether कर दिया क्या करना है methyl chloride तो BMC methyl chloride ले लिया और वाले ALCl3 ले लिया and hydras ले लिया तो इसको बोलेंगे alkylation अगर acetyl group लेता तो CH3 C double bond को acetyl group बोलते हैं तो यह भी ले सकते हैं तो इसको बोलेंगे acetylation तो यह लिया तो आपको क्या करना है ortho para पे और पुराना तो ortho position पे आप add कर सकते हो या फिर para position पे आप add कर सकते हो तो और पुराना ac मतलब यहां पे वही acetyl group यह वाले acetyl group आपको लगा देना है तो acylation हो जाएगा alkyl group लगाएगे तो alkylation कौन minor होगा कौन measure होगा तो यह भी हम connect कर सकते हैं यूँनो पुरानी चीज लोग ज्यादा से ज्यादा यूज करने की कोशिश करते हैं तो पुराना जो होगा पैरा वाला वो measure होगा क्योंकि हर किसी के पास इतना नहीं होता कि सब नया ही खरीदे इसलिए ortho minor होगा ortho तभी measure होगा जब hydrogen bonding होती है Hello everyone कसका है आज की इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको जो ट्रीक दूँगा उस ट्रीक से आप aldehyde, ketone, carboxylic acid की जितनी भी name reaction है उसके reactant उसके reagent और उसके product तीनों को बहुत इजली याद कर लेंगे तो ध्यान से देखे ट्रीक number one rosenmond reduction mnemonics रोजन मंड की बहन जी को कल ही पैदल या बस से बैंगॉल जाना होगा that means बहन जी का मतलब बैंजिल लेना है को मतलब C-doll bondo कल मतलब C-L तो ये आपका एक reactant हो गया reagent कैसे ही मतलब hydrogen पैदल मतलब PD बस मतलब barium sulfate तो ये reagent हो गया प्रोड़क्ट क्या है बैंगॉल मतलब बैंजल डिहाइड आपको बनाना that means कलोरीन हटा करकरके hydrogen आपको लगा देना है और इसमें जो पॉइंट सब है बहन जी को मैंने बैंजीन को मतलब C-doll bondo कल मतलब C-L ही मतलब hydrogen पैदल का पीडी लिया बस मतलब बैरियम सलफेड बैंगॉल बैंजल से जस्ट कनेक्ट क्या तो इससे आपका ये रोजनमट रिड़क्शन याद हो गया next stephen रिड़क्शन तो उसके लिए निमोनिक से रचना सुनो कल acid में water को add कर देना रचना में एक एक लेटर छोड़ करके R C N लिया हमने एक एक लेटर को drop कर देशे लिए उसको small letter से लिखा है तो R C N आपको लेना है और सुनो कल मतलब stannous koloride acid मतलब H C L तो आपको पहले I mean बना देना है negative होंगे उसको OH दो bond पे रखिया तो इस कारण पे 2 OH आएगा एक कारण पे 2 OH unstable होता है water को आपको बाहर कर देना है तो आपको product क्या मिल जाएगा aldehyde तो COH मतलब वही है CHO को से बना लिया COH add मतलब aldehyde आपको बना देना toluene benzene पे CH3 itard name हो गया croco कल मतलब chromyle chloride CRO2 CL2 से croco water मतलब उसके बाद ये complex बनेगा उसमें water डालेंगे तो bangol मतलब benzel dehyde आपको product मिल जाएगा देखा यहाँ पे जो complex बनेंगे उसकी hydrolysis और ये benzel dehyde next getter man coach reaction उसके लिए neemonics है benji getter man coach है bangol का तो benji मतलब benzen लेना है getter man name reaction हो गया coach में 3 word है देखो CO लेना है current monoxide AC मतलब aluminium chloride A से aluminium C से chloride in presence of HCL तो उसका ही H लिया हुआ राइट तो acidic medium में लेना है तो product क्या मिलेगा bangol मतलब benzel dehyde benzel dehyde आपको मिल जाएगा product next fridal craft reaction उसके लिए neemonics है benji और ruko कल first class AC ticket से जाना तो यहाँ पे इसका क्या मतलब benji मतलब benzene लेना है और मतलब erile ruko मतलब alkyl c double bond कल मतलब chlorine that means आपको acyl chloride लेना है और first class मतलब की fridal craft हो गया AC मतलब alkyl chloride का presence होना चाहिए as a catalyst तो क्या ticket last में क्या मतलब ketone आपका product मिल जाएगा और इस टाप की reaction का concept आपको बता रखाऊ जरूर नहीं है कि benzene हो benzene पे कोई group लगा हो अगर वो प्लस होगा तो ortho para पर आएगे और माइनस होगा तो meta पर आपको इस group को ले आना है क्या करना है CL को बाहर कर देना है RC double bond O प्लस इसको जोड देना आपको ortho या para वाले hydrogen को हटा करके अगर group होंगे तो group नहीं है तो direct benzene पर attach कर दो next killimension reduction उसके लिए निमोनिक से जहां होगी कलो aldehyde ketone को कहेगी hello single जहां होगी मतलब ZN HG कलो मतलब chlorine HCL aldehyde ketone आपका reactant होगा को मतलब उसमे C double bond functional group होगा right hello single मतलब LKN बना देना है क्यों क्योंकि LKN में single bond होते है या single मतलब अकेला मतलब LKN उससे हमने connect किया है वैसे next wolf kishner reduction तो उसके लिए neemonics है नहीं नहीं wolf ने krishna को बोला aldehyde ketone होगा अकेला नहीं नहीं मतलब NH2 NH2 wolf ने krishna name होगया reaction को मतलब c double bond again aldehyde ketone functional group होगे basic medium लेना है aldehyde ketone reactant होगा अकेला मतलब alkane बना देना है तो इस दो name reaction को याद रख सकते हो next colbase electrolysis उसके rucon मतलब rc double bond o o minus na plus that means sodium acetate in presence of electricity electrolyze करेंगे तो आपको anode पे rr akela मतलब alkane और co2 ये दोनों मिल जाएंगे बनाता है मतलब cathode पे हापको hydrogen मिल जाएगा right तो very simple अब hvz alpha company की car है that means hello मतलब आपको क्या लेना है halogen red मतलब red phosphorus car मतलब carboxylic acid right hvz reaction का नाम हो गया alpha मतलब alpha position पे carboxylic के बगल में जो carbon होता उसको alpha position पे halogen लेना alpha company ने की car है मतलब product carboxylic acid है लेकिन alpha पे halogen आजाएगा तो इस निमोनिक साब याद रख सकते है तो मेरा यह पडियास आपको बहुत पसंद आया होगा आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बेस डाने वाले किसी problem को बहुत इसली कर लोगे तो ध्यान से देखिए isomerism के लिए सबसे पहली condition आपको यह चेक करना है कि molecular formula same है कि नहीं अगर दो या दो से ज़्यादा compound है having same molecular formula तभी isomerism की बात होगी इसलिए हमने start दिया same क्या होना चेह molecular formula now different क्या होगा either physical property या chemical property या दोनों हो सकती है at least कोई एक different होना चाहिए like melting point boiling point optical activity कोई भी different हो इसलिए अगर मैं tap की बात करूं तो ये दो टैप के होता है एक का नाम है structural उसी का नाम skeletal हो सकता है constitutional हो सकता या linkage यह सब उसी के name है और दूसरा होता है stereo या फिर configuration तो यह हम बाद में discuss करेंगे आज के वीडियो लेक्चर में इसको discuss करना है इसके total 6 type है एक होता है chain isomer दूसरा position isomer तीसरा functional isomer 4 metamor 5 totomer और 6 ring chain तो यह total 6 type को में discuss करने जा रहा और अच्छे tricks दूँगा जिससा पीजिली याद रख सकतो एक point जो यहाँ पे note करना है वो यह कि अगर molecular formula same है तो isomer तो show करेगा लेकिन अगर एक molecule एक से show कर रहा मेटा मर भी show कर रहा तो priority किसको दे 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 functional वो ओके यह पांट का ध्यान रखना है और कभी ऐसा नहीं होगा कि दो molecule chain भी शो करे या position isomer या ring यह कभी करने जा रहा हूँ ना structural में तीन मैं भी discuss कर रहा हूँ एक है chain isomer एक है position और एक है functional तीनों को समझे सब point जो important है वो मैंने list कर दिया यहाँ पे तो ध्यान से देखो chain isomer के रिए क्या condition है same क्या होगा molecular formula यह तो same होना ही परेगा राइट दूसरा क्या same होँ nature of functional group यह double bond triple bond जो भी है वो सम nature same होना छिए different क्या होगा इसमे IPC name different होगा that's okay fine carbon की जो chain है वो different होगी either main chain या parent chain या side chain वो अगर different होगए तो इसलिए इसका नाम परा chain isomer जो चीज different होगी उसके according ही नाम परा है right chain different है इसलिए chain isomer example जैसे यहाँ पे ध्याँ से देखो तो यहाँ पे 1,2,3,4 main chain 4 carbon की है right या parent chain भी बहुख सकतो side chain कुछ भी नहीं है यहाँ पे 1,2,3 main chain 3 carbon की है तो main chain में changes जागी है right तो इसलिए यह क्या हो जाएंगे chain isomer किलियर है दूसरा होता है position isomer तो again name से किलियर है same क्या होगा molecular formula वो तो same होना ही परेगा यहाँ पे main chain भी same होगी ध्यान दे side chain भी same होगी इस point पे ध्यान दे main chain और side chain यह भी same होगा functional group तो same होना ही परेगा तो different क्या होगा आई पेक ने वो तो ठीक है different location या position और functional group हो जाएगा इसलिए नाम परा position same functional group different location पोँगे different position पोँगे इसलिए नाम परा positional isomer और कैसे ध्यान से देखो तो यहाँ पे भी alcohol है यहाँ भी alcohol है functional group यहाँ पर ध्यान से देखो one two position पर यहाँ पर देखो one two three position बाकी चीज़ चेक करो कैसे देखो man chain same है one two three four five yes one two three four five side chain है यह नहीं right तो functional group भी same है different क्या हो रहा है location तो इसलिए यह पांट को ध्यान देना man chain और side chain same होना चाहिए position में श्रीफ position different होना चाहिए तो यह हो गया आपका position तीसरा है functional तो यह सबसे easy है इसमें molecular formula same होंगे different क्या होगा तो functional group ही different हो जाएंगे इसलिए easily पैचान सकते हैं आई-पैक नेम तो different हो गई right और यह चीज़े जहें वो fix हैं जैसे alcohol का combination किस से बनेगा ether से alcohol and ether will be functional isomal of each other right वैसे ही aldehyde का ketone से acid का ester से cyanide का isocyanide से यह सब some of the example हैं fix हैं right क्योंगी different functional group हो रहे हैं for example जैसे यहाँ पे alcohol functional group है और यहाँ पे ether molecular formula है तो सेम होना चीए 1,2,3 carbon है 1,2,3 carbon है right तो यहाँ alcohol functional group है यहाँ ether है इसलिए एक दूसरे क्या होगे functional होगे तो इन तीनों में कोई confusion हो गए नहीं और ऐसा कभी नहीं होगा कि जो chain isomer सो कर रहा है वो position सो करे ऐसा नहीं हो सकता है functional isomer को priority देंगे वो already बता रखाऊ यह आपको clear है now next metamor तो metamor के लिए again same molecular formula तो होना चीए वो तो सम्मे सेम चल रहा है functional group भी यहाँ same होना चीए different क्या होगा तो देखो metamor सो करने के लिए सबसे important point कि आपको by functional group चाहिए वैसे functional group जिसके दोनों side carbon हम attach कर पाए इसलिए ether सो कर सकता है alcohol नहीं सो कर सकता है क्यों क्योंकि एक side में oxygen के h fix है तो इसलिए by functional group चाहिए जिसका दोनों तरफ valency free हो या फिर ester वेगरा सो कर सकते है फिर acid नहीं सो कर सकता है क्योंकि h fix है similarly amines में यह सो कर सकते है तो यह some of the example है by functional group इसलिए start दिया fix है कि number of carbon both side of functional group change होना चाहिए different होगा इसलिए by functional group ही show कर सकता है right are you पेसी name different होगा वो तो सम में same ही चल रहा है तो यहाँ पे important point है जहाँ पे गलती होती है metamor में ध्यान देना कि आपको check कैसे करना है जो भी by functional group है उसके left को left से check करना है left side वाले को left से कि वो different हो रहा है कि नहीं और right वाले को right से वो different हो रहा है कि नहीं दोनो at a time होना चाहिए अगर कोई ही एक ही at a time हो रहा है तो फिर उसको आप metamor नहीं बोलेंगे उसके लिए best example मैं यहाँ पे लेका आए हूँ ध्यान से देखो यहाँ पे यह ether functional group है right तो यह show कर सकता है क्योंकि by functional group है पहली पैचान तो यह हो गई दूसरा यहाँ पे ध्यान से देखो इस side में एक करवन है अगर इसको मैं right side मार रहा हूँ तो और यह left side में 4 करवन है right अब इस पे आ जाओ तो यह है इसके right side में 2 करवन है और left side में 3 करवन है molecular formula same है total 415325 तो इसलिए 1 और 2 में अगर पूछा जाए तो ध्यान से देखो left को left से compare करने क्या मतलब है यह इसका left में 4 करवन इधर 3 change हो गया different right में 1 है इधर 2 यह भी change हो गया दोनों at a time होना चाहिए इसलिए 1 और 2 को हम बोलेंगे metamal है अब ध्यान से देखो एक और हमने लिखा है same यह है इधर right हो गया right में 2 करवन है इधर left है left में 3 करवन तो है लेकिन वो एक साथ नहीं है branching में अब ध्यान से देखो अगर मैं 2 और 3 को compare करूँ तो ध्यान से देखो right में इधर 2 और इधर भी right में 2 same हो गये तो right वाला different ने हुआ इसलिए अब आप 2 और 3 को metamor नहीं बोल सकते यही point है क्योंकि इधर इधर same हो गया तो क्या changes हुआ ध्यान से देखो तो इधर one number करवन पर ही oxygen है इधर क्या होगा one two पर position change हो रहा है तो इसलिए यह क्या होंगे PI होंगे तो very very important है बच्चे यहीं पर गलती करते है left का left से compare करना है right का right से और दोनों ही different होना चाहिए two और three में right right same हो रहा है इसलिए metamor तो होई नहीं सकता हूँ similarly अगर मैं one और three को compare करूँ तो one में right में one है right में two change हो गया left में four है left में three change हो गया इसलिए change हो गया तो फिर क्या होगा metamor तो इसलिए best example है आपको metamorism समझाने के लिए तो I hope यह clear होगा next is toutomorism और that is again very important इसका simple सा trick मैं आपको दे रहा हूँ कि आप कैसे पैचानेंगे किसी molecule में toutomorism होगा की नहीं तो very simple है Y, Z यहाँ पर लिखा that means यह दोनो different element है तो different element that means different electron negativity हो गया तो different electron negativity element के बीच multiple bond होना चाहिए ऐसा नहीं कि double bond हो triple bond हो तो भी चलेगा that means pi bond होना चाहिए दो different electron negative atom के बीच और इससे जो element attached है उसकी habitation sp3 होना चाहिए चाहे इससे हो या उससे हो बोनों से चल सकता है मैंने एक ही side दिखाया उदर से गो सकता है उसका habitation sp3 मतलब 4 sigma bond बनना चाहिए और उसके पास hydrogen होना चाहिए तो यह पैचान है टाउटोमेरिजम सो करने के लिए करना क्या है तो अगर मैं इसको 1 बोलता हूँ इसको 2 इसको 3 तो 3 पर वाले जो hydrogen उसको 1 पर पहुचा देना है और 1,2 के बीच का double bond को 2,3 में तो ध्यान से देखो यह आपका 1 था, यह 2, यह 3 तो जो 1,2 के बीच double bond था वो 2,3 के बीच आ गया है और जो 3 पर hydrogen था वो 1 पर आ गया है तो इसको बोलते हैं समझगे बात और always double arrow से दिखाएंगे inter-convertible होते हैं अब इसका best example है keto in all totomism और यह हमें परना भी है जैसे यहाँ पर ध्यान से देखो तो यह C double bond हो दो different electron negative यह वाला condition हो गया इसके बगल में इधर यह carbon है और SP3 oxidation है इसके पास by the way 2-2 hydrogen है इधर भी है बट यह वाला ज्यादा acidic नहीं होगा यह ध्यान रहे क्यों क्योंकि यहाँ पर जब hydrogen जाएगा तो negative आगा negative single double से resonance करेंगे तो यह ज्यादा acidic hydrogen होगे तो यहाँ वाला hydrogen को मैं क्या करूँगा यहाँ भेज़ दूँगा अब यहाँ पर ध्यान से समय है कि यह ज़्यादा एमांड में क्यों होगा क्योंकि यहाँ पर एक तरह से एक six member ring बन रही है और ड्यू टू hydrogen bonding ध्यान से देखो एक यह dot dot करके दिखाया oxygen more electronic negative hydrogen के साथ hydrogen bonding कर सकता phone वाट से आपको याद करवाया हुआ हुआ है प्यार सिंगल डबर से रेजोनेंस होगा तो रेजोनेंस होनी कर से इस से ज़्यादा इमांट में यह बन जाएंगे तो this is called keto in all तो very simple है पहचानना और बनाना और कौन केतने अमांट महोगा कौन ज़्यादा होगा कौन का महोगा इस टाप की भी कोशन आए तो अब कर लोगे again next example that is very important ध्याद से देखो C double bond हो different electronegative element होगे उसके बगल में यह element है इसके आफडाशन SP3 है इसके पास hydrogen by the way दो है इधर क्यों ने गए क्योंकि आफडाशन क्या है ध्याद से देखो तो SP2 है यहाँ पे नहीं होगा तो इधर होगा तो यह hydrogen यहाँ चला जाएगा double bond यहाँ आजाएगा तो ध्याँ से देखो मैं बना दे रहा हूँ बाकि जो चीज जैसे है वैसे ही रहने देना है तो यह oxygen का double bond यहाँ पे आ गया और यहाँ वाला hydrogen इस पे तो यह क्या बन गया phenol और ध्यान से देखो तो यह aromatic भी हो गया तो अगर aromatic में convert हो जा रहा है तो 99% फिर तो यही होंगे इसलिए मैंने बड़ा arrow दिखाया है कि यही सबस्यादा बन जाएगा back में आने कि इसके chances very less रहेंगे इसलिए कहीं पर अगर यह compound बनता है during the reaction तो आपको further यह बना देना है समझगे बात important है एक और होता है यह यह भी important है इसको बोलते है space tautomark कैसे ध्यान से देखो यहाँ पे different electron negative element है बट यह दोनो carbon की अगर hydration अगर आप ध्यान से देखो इसके according तो sp2 है तो यहाँ पे तो नहीं होना चाहिए तो फिर आगे जाएंगे अगर resonance की condition बढ़े double single double तो फिर आगे वाला यह carbon को check करेंगे अगर conjugation में है तो हम आगे बढ़ते चले जाएंगे तो दियान से देखो double single double conjugation में तो उसके बाद वाले carbon को हम देखेंगे और यह carbon again sp3 है और इसके पास दो hydrogen है तो यहाँ का hydrogen यहाँ चला जाएगा तो पहले कैसे जाएगा यहाँ का hydrogen पहले यहाँ पे आगा फिर यहाँ से यहाँ पे आगा तो इसलिए इसको बोलते है a space totomer हवा में हो गया राइट तो यहाँ से यहाँ यहाँ से यहाँ तो फिर क्या होगा फिर से finally अगर आप ध्यान से देखो तो इधर आप change करा रहो तो इसको ऐसी रहने देना पहले यहाँ का यहाँ जाएगा तो यह double bond यहाँ और फिर उधर वाला तो यहाँ और यह होगा तो यह भी by the way aromatic में convert हो रहा है तो इसलिए यह सब point जान रखना कभी ऐसा बन रहा है तो quickly आपको इसमें convert कर देना क्योंकि 99% यह होंगे तो यह keto in all totemorism में important point है तीनों type हमने discuss कर लिया है कहां पर होगा वो समझा दिया है तो अच्छे सब देख लो and last that is ring chain यह very rare है पूछा ने गया बस समझने के लिए तो इसमें क्या होगा same molecular formula same होना ही परेगा double bond equivalent मतलब right degree of unsaturation same होना चाहिए definitely functional group यह से होना चाहिए different क्या होगा ring और chain पैचान में आ जागा एक ring होने चाहिए that means close structure होने चाहिए और एक open structure इसलिए ring chain आयू पैक नेम तो different होगा ही example से समझ लेतने है very simple है जैसे यहां पर ध्यान से देखो 123 carbon और एक double bond यहां भी 123 carbon तो दोनों का formula अगर आप ध्यान से देखो तो क्या हो जागा c3 h6 अगर अब ध्यान से देखो तो कैसे 3 carbon और 2-2 hydrogen है इनके पास तो वही आपका यहां भी एक ring एक degree of saturation के और आपर है यहां पर एक pi bond आ गया तो भी हो पाएगा अगर यह होता तो नहीं हो पाएगा क्यों molecular formula अलग हो जाते यह होता c3 h8 यह c3 h6 है molecular formula से होना चीए तो यह तो नहीं हो पाएगा तो यह दोनों देखके समझ मागया एक ring है और एक chain है तो यह ring chain isomer वैसे एक और example जैसे यह और यह है तो यह 6 member के ring है और यह 6 carbon का एक ही है और दोनों का du same है अब जरू नहीं किया ही हो और भी बहुत तरीके से बना सकते हैं राइट 6 करवाना ऐसे लगा सकते हैं कई भी लगा सकते हैं तो यह इनका इनके साथ relation इनका इनके साथ ring chain होगा तो यह बेटा total 6 जो structure थे उसको बहुत अच्छे से समझा दिया है to the point हमने बात किये जादा आपका time नहीं लिया 15 मिनट में video lecture complete किया इससे बाहर कुछ नहीं है अच्छे से समझ लो Hello everyone कसा का है आज की इस video lecture में हम लोग बात करेंगे geometrical isomer के बारे में and जो tricks and concept दूंगा उस tricks या concept से आप which can show geometrical isomer इस टाइब के question को या naming से आने वाले that is ccr trans कौन होंगे या ez क्या होगा right naming e का मतलब होता है antigen उसका पहला letter लिया गया है z का मतलब होता है jusha man जिसका पहला letter z लिया गया है या sin anti naming कैसे करेंगे इस टाइब के question को या number of geometrical isomer कैसे calculate करेंगे या फिर उसकी physical property से related like किसका melting point जादा होगा किसका boiling point जादा होगा कौन polar होंगे कौन non polar होंगे इस type के problem को आप easily कर लोगे तो अगर हम geometrical isomer की बात करें तो that is actually में stereo isomer या configuration isomer का एक part है that means stereo isomer बोलो या configuration isomer बोलो ये दोनों एक ही बात है और ये जो है वो दो टैप कोते हैं geometrical and optical जो आज की video lecture में हम बात करेंगे स्रिफ geometrical के बारे में बात करेंगे तो ध्यान से समझो कि stereo isomer या configuration isomer में क्या होगा सबका molecular formula same होगा जब तक molecular formula same नहीं होगा हम इसकी बात ही नहीं कर सकते हैं यहां पे उसका IUPAC name भी same होगा तो different क्या होगा सर different only location होगा location किसका तो जो भी atom या group होगे उसका different location होगा space में तो हम बोलेंगे stereo isomer या configuration isomer now geometrical isomer के लिए क्या condition है सर तो उसके लिए condition यह है कि restricted rotation होना चाहिए और restricted rotation कहां पे हो सकते हैं जहां पे double bond हो वहां पे GI के chances हैं और जहां पे ring हो वहीं पे आपको चेक करना यहीं दो जगा पे possibility है geometrical isomer so करने के now geometrical isomer में एक और important condition क्या है कि इसमें जो distance होती है वो different होती है जिसको मैंने एक यहां पर से समझाया है जैसे यहां पे hydrogen hydrogen का अगर distance में measure करूं suppose करो यह वन सेंटीमेटर आता है तो देखो यही same molecular formula है same iupacinium सब कुछ same है बट अब hydrogen hydrogen का जो distance है definitely one से ज़्यादा होगा तो different distance हो गए तो इसलिए यह सबसे ज़्यादे इंपोर्टेंट है geometrical isomer में distance अगर different हो रहा है तो यह दोनों molecule एक ही नहीं है यह different है that is called geometrical isomer right तो इस पांट का ध्यान रखना है तो अभी मैं आपको पूरा geometrical isomer के बारे में बताऊंगा now tricks for GI identification तो GI दो जग़ाशो हो सकते है double bond में ध्यान दे double bond लिखा है मतलब double bond में triple bond L kind कभी भी GI शो नहीं करेगा तो double bond के लिए क्या trick है कि दो element के बीच double bond होना चाहिए और जिन दो element के बीच double bond है उस पे दो group लगे होने चाहिए जैसे यहाँ पे C and D है और इधर A और B है तो condition is कि यह जो दो group लगे है एक ही side वाले वो same नहीं होना चाहिए A और B equal नहीं होना चाहिए वैसे C D equal नहीं होना चाहिए A C equal हो सकते है B D equal हो सकते हैं द्यारे double bond के एक ही side जो दो group लगे होए है double bonded carbon या जो भी element है तो वो दोनो group same नहीं होना चाहिए तो यह important condition है यह X and Y same भी हो सकते हैं, different भी हो सकते हैं, doesn't matter, तो यह है double bond में, double bond में अगर एक से ज़्यादा double bond हो और एक साथ हार हो continuous में, तो अगर even number of double bond है, जैसे यहाँ 1 और 2, even number है, तो उस case में कोई GI नहीं होगा, चाहे कोई भी group लगा लो, बट, अगर odd number of double bond एक साथ हार हैं, जैसे यहाँ पर odd है, क्योंकि 3 है, तो उस case में again same condition, कि A और B एक कोई नहीं होना चाहे, एक ही side वाले, and C and D एक कोई नहीं होना चाहे, तभी GI show होगा, तो यह point को ध्यान में रखना है, वैसे ही अगर मैं ring में बात करूँ, तो ring में क्या trick है कि ring में दो different carbon पे substitution होना चाहे, घ्यान दे, दो different carbon पे substitution होना चाहिए, और जिन दो carbon पे होई है, उसका hybridization SP3 होना चाहिए, यह भी clear होना चाहे, a और B एक कोई नहीं होना चाहिए, extend एक होन नहीं होना चाहिए, तभी यह GI show करेंगे, again, एक से ज़्यादा ring अगर continuous आ रही है, करेगा राइट अगर और होगा तो जी आई सो करेगा कंडिशन एगें सीडी को नहीं होना चाहिए यहां पर जो एक पॉइंट यहां देना है कि जैसे यह तो नहीं करेगा अगर मांने जिए कि यह हो गया तो राइट बड़ देखो यह सी एस तरी है तो यह नौट इकल करवन पर सब्टिचूशन है यह CS3 है यह करवन ने तीन बंड बनाया तो एक हाइट डूजन होगा यह करवन भी तीन बंड बनाया तो एक बाइट इफोर्ट हाइट तो यह नौट इकल टूट टूट इसकी वज़ासे सो हो जाएगा तो इसलिए आपको हर तरीखे से सर्च करना है तो यहाँ पर जी आई सो होगा यहां की वज़ासे नहीं होगा यह लेकिन इसकी वज़ासे हो जाएगा तो इसलिए आपको देखना है किसी भी एक की वज़ासे अगर हो गया तो आफर. डग़ान की बात करता हुँज आपलिकेशन इसमें आपको बताना है कि कौन कौन GI show करेगा है नहीं तो द्यान से देखो ये पहले वाले का अगर मैं चेक करूँ तो यह दोनों क्या होगए हाई डोनों सेम हो गया राइट तो यह GI show नहीं करेगा यहाँ पर मैं द्यान से देखूँ तो यह CH3 है इधर कुछ नहीं है तो हैं बाइडिफर्ट कारवन चारवन बनाएंगे तो जो नहीं दिखाया होगा वह हाईडोजन होगा राइट तो यहां पे यहांं पर देखेंगे तो तो एक लोन लॉल भी वी तो यह दोनों भी इपन कांट के जाते हैं थो हरेगा है यहाँ इन्या आपर लोन तो यह करें जैसे यहां पशीकुन तो ऐसे आपको ठील करना इधर भी और उससाइड हो करेंगे अगर अगर द्याद से देखो तो यह सी डवल बॉण्ट सी हो गए तो यह इस डवल बॉण्ट की वज़ासे तो शो नहीं करेगा क्विए इधर जैसे देखो सिरिफ इस रिंग की वज़ासे consider करें तो दो different carbon पे substitution है sp3 है और यहाँ पर दूसरा element को होने hydrogen यहाँ भी hydrogen तो methyl hydrogen डिफरेंट है तो सो कर जाएगा रिंग को जो से तो overall molecule जाए सो करेगा seven में एक ही carbon पे दोनों substitution है और by the way दोनों सेम भी है different भी होता तो कोई फार्ग नहीं परता दो different carbon पे substitution होना चाहिए इसलिए यह सो नहीं करेंगे अगर सपोज करो कि इस टाइप से आपको देता यह double bond ऐसे तो क्या यह शो करेगा तो नहीं करेगा क्यों दो different कारण पे substitution तो है लेकिन sp2 आप dash carbon है हमें क्या चाहिए sp3 वाला तो यह भी शो नहीं करेगा यह यह शो करेगा अगर ऐसा करके दे दिया तो यह शो कर देंगे क्यों दो different कारण पे substitution है और दोनो sp3 है इधर double bond है चलेगा जो दिन दो कारण पे substitution है वो sp3 होना चाहिए तो यह शो कर देंगे तो इस से फर्क नहीं पड़ता यहां पे जिया शो नहीं होगा इसी को ऐसे भी पूछ सकता है रिंग लगा करके दियान दो यह बड़े बड़े group है c3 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 तो यह रिपर्शन के उज़ाद से यह रिंग इस प्रपें्ड्रीकुलर प्रपरेंट में ऐसे होंगे और फिर यह इसी प्लेंट में होगे तो यह Hag culture और CH3 का difference और यहां पर hydrogen और CH3 का difference अभी ऐसे है that means hydrogen hydrogen की कम distance है अगर मैं इसको सिर्फ interchange कर दूँ तो distance change हो जाएंगे मतलब GI show करेगा तो again वही point हो गया तीन ring अगर और उसके बलकी group लगे हो तो फिर यह इसी type का condition हो गया तो यहां पर GI show करेंगे यहां पर द्यां से देखो दो different कार्म पर substitution है और different है दूसरा कुछ नहीं है तो hydrogen है तो यह show करेंगे यहां पर द्यां से देखो तो यह double bond यह इधर एक group एक hydrogen होगा यह इधर एक group एक hydrogen तो यह show करेंगे यहां पर यह double bond है बट ये दोनों मिथाल मिथाल सेम हो गए तो ये शो नहीं करेगा तो आपको इस तरीके से चेक करना है I hope आपको प्रॉलम नहीं होगी इसको मैं एक practical example से भी समझाता हूँ ध्यान से देखो यहाँ पे मैंने ये एक condition लिया तो ये actually मैं ऐसे होंगे ये bond इस plane में तो ये perpendicular plane में होंगे फिर ये उसी plane में आएंगे तो आप देख सकतो ये जो और ये जो है दोनों जो सामने वाले इन दोनों का distance हम change कर सकते हैं अगर मैं इसको interchange कर दो तो distance change होगा राइट तो इसलिए जब 3 या odd number में पाइब और एक साथ हैंगे तो वहाँ पे gi possible है दो होगा तो क्या distance होगी तो द्यान से देखो ये दो वाले हैं तो आप यहाँ पे देख सकतो यहां से यहां की जो distance है वह distance यहां से यहां की भी है तो अगर मैं इसको interchange भी कर दूँ तो distance में कोई change नहीं होगा तो इसलिए even number वाले में आपका gi possible नहीं होता है यही concept आप यहां भी लगा सकतो यही concept ring वाले में practical feeling के लिए यह एक important point है now naming तो very simple है द्यान से देखो यहां पे जो similar group है वो एक दुसरे के 180 पे anti पे आ रहे हैं पोजिशन पे तो इसको बोलेंगे trans किसी भी एक से आपको पता लग सकता जैसे यहां पे भी यह ट्रांस पे यहां पे जो similar group है वो same side आ रहे हैं तो इसको क्या बोलेंगे cis तो same side होगा तो cis opposite side होगे तो trans तो यह cis trans हुआ अब जहां पे cis trans possible नहीं है क्योंकि similar group एक भी नहीं है तो ऐसे case में कैसे करेंगे तो ez naming करेंगे that means ez हर जगा पे possible है बट cis trans हर जगा पे possible नहीं है अब ez कैसे करना है तो ध्यान से देखो एक ही side में इधर पहला element जो attach होगा carbon है यहां fluorine तो जिसका atomic number ज़्यादा होगा उसको priority दे देंगे तो यह one हो गया और यह two हो गया ऐसे आपको कर लेना है यहां पे ध्यान से देखो तो carbon attach है यहां भी carbon तो same हो गया बट ध्यान से देखो तो यहां पे carbon पे triple bond इसका क्या मतलब है इसको आप hypothetically सोचेंगे तो यहां पे 3 carbon attach है ऐसा आप सोचेंगे यहां पे double bond है मतलब दो carbon attach है तो definitely जब पहला element same हो जाए तो फिर आप next element पे जाए और चुकि यहां पे 3-3 carbon है तो यह ज़ादा हो जाएगा तो यह one और यह two तो ध्यान से देखो two two same side है या one one same side है तो इसको बोलेंगे z और अगर opposite side होता तो very simple है यह इसमें ज्यादा कुछ नहीं करना है एक ही side में numbering करना है numbering के according आपको देख लेना है कि वो किस side आड़ा है similarly nitrogen nitrogen में double bond हो तो इसको बोलते हैं as o इसमें हम lone pair से चलेंगे lone pair same side होगा तो cis that means sin बोलेंगे और अगर lone pair opposite side में होगा तो anti बोलेंगे similarly oxyme के case में C double bond N वाले को oxyme बोलते हैं उस पे OH लगा होना चाहिए यह fix है तो oxyme के case में हम कैसे करेंगे तो अगर hydrogen हुआ carbon पे तो hydrogen और OH same side होगा तो sin और अगर hydrogen इदर नहीं है तो फिर किसको reference ले रो उसके उपर depend करेगा तो यह naming का तरीका very simple है इसमें ज्यादा कोई tension नहीं है now application की बात करते हैं तो यहाँ पे ध्यान से देखो इस carbon से पहला element carbon attach है यहाँ भी carbon दो hydrogen same होगे तो next element पे जाएंगे तो यह chlorine है यह bromine तो यह 1 हो जाएगा और यह आपका 2 हो जाएगा similarly इधर देखेंगे तो पहला element bromine है जबकि यहाँ carbon है सबसे बड़ा जो atomic number में होंगे उसको आप पकरेंगे तो यह 1 हो जाएगा यह 2 हो जाएगा तो ध्यान से देखो 1-1 opposite side में आ रहा है तो यह क्या हो जाएगे E by the way ध्यान से देखो तो यह group और यह group same है और दोनों same side है तो यह हो गए cis तो ध्यान रहे there is no relation between cis trans and ez कुछ बच्चे cis को z समझे लेते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है कोई relation नहीं है जैसा कि यहाँ पर देख सकतो next इसमें अगर मुझे देखना हो तो पहला element carbon है यहाँ oxygen है तो carbon है और oxygen है तो यह 1 हो जाएंगे यह 2 हो जाएंगे इधर देखेंगे तो पहला element nitrogen है तो यह 1 और इधर carbon है तो यह 2 तो ध्यान से देखो 1-1 opposite में है तो E हो जाएगा आपको पहला element अगर पहला element समझे हो जाएगा यह 2 हो जाएगा, इधर देखेंगे तो यह कारवन है, तो यहाँ भी कारवन बट इसमें एक डिटेड यम्बरा है जबकि तीनों आड़ेजन, तो यह 1 हो जाएगे यह 2 हो जाएगा, तो 1-1 सेम साइड है, तो यह क्या हो जाएगा, जेड similarly इस case में अगर हम दियान से देखें तो पहले element कारवन, यह ओक्सिजन तो यह 1 और यह 2 इधर देखेंगे तो पहले element nitrogen 1, क्योंकि इधर कारवन है तो 2, तो 1-1 opposite में तो E, तो यह 4 examples से आपको clear हो गया होगा, पहले element को बकरना है, और कौन सा जो सबसे बढ़ा है topic number में, अगर वो से हम हो जाता है, तो फिर आगे element पे वो से हम हो गया, तो फिर आगे element पे ऐसे करके E, Z करना है there is no relation between cis trans and E, Z and sin and T इस बात का ध्यान रखना now, tricks for geometrical isomer calculation तो कैसे करेंगे, very simple है सबसे पहले आप N निकालेंगे what is N, N is number of double bond which can show GI जिसको number of stereogenic center के नाम से भी बोलाते हैं right, तो वो double bond काउंट करना है या वो ring काउंट करना है यहाँ पे not only double bond, आप चाहो तो ring भी लिख सकतो, जिसके about वो GI show करेगा और उसी को stereogenic center बोलते हैं और जब N आपको calculate हो गया तो number of GI कैसे देंगे 2 की power N से, अगर IUPAC name different होगा दोनों side से, अगर IUPAC name दोनों side से आप naming कर रहे हो और different आ रहा है, तो direct 2 की power N अगर दोनों side से naming कर रहे है और same आ रहा है, IUPAC name same आ रहा है, तो फिर यह दो formula है, अगर N odd होगा तो 2 की power N minus 1 2 की power N minus 1 by 2 so that कि यह एक number integer आजाए, इसलिए, similarly अगर N even होगा तो 2 की power N minus 1 plus 2 की power N by 2 minus 1 क्योंकि यह even है, तो overall यह integer आजाएगा, तो इस तरीके से करना है, यह formula आप तब लगाएंगे, जब double bond होता हो तो ring के case में, I would suggest कि आपको कैसे करना चाहिए वो मैं यहाँ पे आपको बताता हूँ तो जैसे एक example लिया इसमें तो इसमें द्यान से देखो, तो यह double bond GI so नहीं करेगा, तो इसको count नहीं कर रहा है, क्यों, क्योंकि यह दोनों hydrogen same होगे, यह show करेगा और यह भी show करेंगे, तो यहाँ पे N केतना होगया, 2 द्यान से देखो, तो इधर से numbering करेंगे, तो 2 पे double bond, इधर 1 पे, तो different है, यह pack name तो इसलिए यहाँ पे GI केतना हो जाएगा 2 की power, N that is 2, that is 4, तो यहाँ पे 4 GI होगया, ऐसे आपको करना है similarly, इस case में अगर आप ध्यान से देखो तो यह GI हो करेंगे, यह भी GI हो करेंगे, तो stereogenic center के दना होगया, 2 again, इधर से naming different होगा इधर से naming different होगा, क्योंकि इधर से 3 पे double bond है, इधर से 2 पे, तो again GI की बात होगा, तो 2 की power 2 that is 4, क्यों? क्योंकि different है, right? इधर से naming करो, या इधर से naming करो, same है, right? इधर भी 2 पे double bond, इधर भी 2 पे 3 पे, 3 पे double bond है, इधर भी 3 पे and so on, तो दोना तरह से naming same हा रहा है, n2 है, n2 है, that is even है, naming same है, तो यह वाला लगाना है, 2 की power n minus 1, plus 2 की power n by 2 minus 1, तो यहां से देखो, यह कितना हो गया, 2 और यह 1 में से बन गया, तो 0, तो 2 की power 0, 1, तो that is 3, तो यहां पे total 3 GI होंगे, तो ऐसे करना है, जब double bond वाले system हो, या सिरिफ ring वाले system हो, एक ring को एक double bond आप consider कर सकतो, बट ध्यान रहे n वो लेना, जिसके about GI so हो रहा है, ring के case में कैसे करना है, तो यह formula आप ना लगाए, तो अच्छा है, क्योंकि कभी गलत भी आएगा, कभी सही भी आएगा, इसलिए better है, आप ऐसे think करें, जैसे इस case में, तो you know कि यह दोनों ही group, ऐसे board के plan से कुछ angle पे आगे अप की तरफ होंगे, तो दोनों अप होंगे, या दोनों डाउन, एक ही बात है, राइट, और एक अप, एक डाउन, तो कितना हो जाएगा, इसके दो GI हो जाएगे, तो इस तरीके साब think कर सकते हो, बास समझ माई, या तो मैं दोनों को अप रख सकता हो, या दोनों डाउन, एक ही बात है, एक अप और एक डाउन, राइट, तो दो possibility हैं, इस तरीके साब को check करना है, जैसे यहाँ पे, कितने GI होंगे, तो मैंने numbering कर दिया, 1, 2, 3, राइट, अब मैं क्या कर सकता हो, तीनों को अप रख सकता हो, या तीनों को डाउन, एक यह possibility है, या फिर क्या कर सकते हैं, कि 1, 2 को अप रखे, या 1, 2 को डाउन, ऐसा करके, तो एक यह possibility है, या फिर 1 और 3 को मैंने अप रखा, राइट, या डाउन, एक ही बात है क्योंकि जो चिजे अप है आप देख रहो तो आपके लिए आप है पीछे वाले के लिए डाउन है और अगर वह से रिंग में आपको डिफरेंट पॉसिलिटी चेक कर लेना है अपना common sense लगाना है और बागी double bond में आप यह लगा सकतो अगर यहाँ पे CL की जगह अगर मैं same me कर देता तो तीनो me है right तो इस case में आप कैसे करते हैं दियान से देखो either 1, 2, 3 up right या down एक ही बात हो गया दोनों sis वाले हो जाएंगे now next कैसे कर सकते थे 1, 2 up या फिर 2, 3 up एक ही बात है 1, 2 या 2, 3 दोनों same ही हैं तो यह दोनों से same ही आता right और एक क्या कर सकते है 1, 3 up तो total GI फूछता तो कितना आ जाता 3 इसलिए मैंने बोला है कि इसमें formula लगाने की कोशिश नहीं करना है इसको खुद common sense से आपको think करना है आप down कर करके और यह easily हो जाएंगे तो I hope मेरा यह परियास आपको पसंद आया होगा अब आप कौन geometrical isomer show करेंगे उसकी naming कैसे करेंगे और number of geometrical isomer कैसे calculate करेंगे इस type के किसी problem को बहुत easily कर सकते हूँ Thank you Hello everyone कसका है आज की इस video lecture में हम लोग बात करेंगे optical isomer के बारे में जो tricks and concept दूंगा उससे आप identification naming and calculations आने वाले किसी प्रावलों को बहुत easily कर लोगे तो देखो optical isomer में दो aspects हैं एक experimental और एक theoretical experimental expect क्या है very simple एक ordinary light होती है like tube light हो गए जो हर direction में travel कर सकती है उसको हम pass out करते हैं एक Nicole's prism से right और Nicole's prism क्या very simple आपको समझना है कि एक जैसे यह marker है तो अभी मैं जितनी भी light pass करूंगा यह सब रूख जाएंगी right इसको क्या करूंगा 20 से में break कर दोंगा बहुत थोड़ा सा थोड़ा सा gap कर देना है तो उससे light pass हो जाएंगी कौन से light pass होंगी जो एकदम horizontal आएंगी right तो इसलिए शिरिफ वही light pass हो पाएंगी और जो शिरिफ एक direction में travel करती हैं उसी को एक्टिव है और एगर light में deflection नहीं होता है तो optically inactive है तो word सही clear है जैसे देखो optically active optic word जहां पर भी है मतलब light से relation है और active मतलब वो sense कर रहा है उस light को जिन्दा है वो right ऐसा समझो और optically inactive मतलब dead हो गया है that means light में कोई deflection नहीं आएगा तो यह तो होगे experimental expect but exam में जो question आएंगे तो हम यह सब तो करेंगे नहीं हमें तो molecule given होगा और वो optical isomer show करेगा कि नहीं यह पूछा जाएगा तो theoretically कैसे बताएंगे तो उसके लिए हम दो चीज का सहरा लेंगे एक होता है POS that is plane of symmetry और एक होता है COS that is center of symmetry आपको molecule में चेक करना परेगा कि उसमे plane of symmetry तो नहीं है and center of symmetry तो नहीं है plane of symmetry क्या है very simple एक ऐसा plane जिससे molecule दो equal part में cut होना चाहिए ध्यान रहे plane of symmetry कैसे check करेंगे molecule को दो equal part में cut किजिए और वो जो cut part है equal वाला वो एक दुसरे का अगर mirror image है तो हम बोलेंगे plane of symmetry है जैसे for example समझाने के लिए जैसे यह alphabet A लिया तो अगर मैं उसको इस plane से cut कर रहा हूँ तो दियान से देखो equal part में cut हो गया mirror image है that means इसमें POS है similarly अगर मैं इसमें बात करूँ तो दियान से देखो इस plane से अगर मैं cut करूँगा तो equal part में cut हो गया mirror image है तो इसमें भी POS है बट इसको आप किसी भी plane से cut कर लो equal part में नहीं cut हो पाएगा और mirror image भी नहीं हो तो इसमें POS नहीं है similarly center of symmetry का क्या मतलब है तो center of symmetry का मतलब है कि molecule के center पे जागर के बैठ जाना है और वहाँ से equal and opposite direction पे same atom या molecule आने चाहे for example जैसे यहाँ पे अगर मैं बैठ जाओ तो इस दूरी पे अगर hide हो जाने तो उसके just opposite 180 पे यहाँ पे भी same distance पे same atom है वैसे इधर भी हर direction में होना चाहे बेटा यह दियान रखना every direction में जिस जिस direction में atom है अगर equal distance पे हो और 180 डिगरी पे तो हम बोलेंग उसमें center of symmetry है POS नहीं होना चाहे कट मतलब उसमें POS नहीं होना चाहे and COS भी नहीं होना चाहे ध्यान रहे यह दोनों present नहीं होना चाहे तभी वो optically active होगा अगर इन दोनों में से कोई भी एक हो जाता है या दोनों हो जाता है तो molecule कैसा हो जाएगा फिर optically inactive now एक word आता है chiral carbon right chiral carbon का मतलब क्या है एक ऐसा carbon जिस पे चारो group different हो that means definitely इसकी habitation क्या होनी चाहे SP3 क्योंकि चार हम group की बात कर रहे है we know carbon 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 बनाता है और चारो के चारो अगर different होंगे तो उसको chiral carbon बोलते है जैसे for example यहाँ पे देखो इस कारण पे OH है CL है CS3 है चारो group different है तो इसको chiral carbon और इसको star से दिखाएंगे तो यह chiral carbon है इसमें अगर इसमें मैं चेक करूँ तो यह कारण पे यह CL हो गया इधर यह CS3 एक यह पुरा इथाल और एक hydrogen होगा तो यह इसमें chiral carbon है यह सब को क्यों नहीं चेक किया क्योंकि 3 hydrogen same होगे यहाँ पे 2 hydrogen same यहाँ पे 3 hydrogen same तो चेक करनी ही जड़ोत नहीं है similarly अगर इसमें देखो तो यह तो CL1 different होगया यह hydrogen यह different होगया बट इधर भी इथाल है इधर भी इथाल है तो इसमें chiral carbon नहीं है और अगर chiral carbon नहीं है तो यह क्या हो जाएगा optically inactive और अगर इसमें chiral carbon है तो यह क्या हो जाएंगे optically active तो यह तो तब आपको लगाना जब शरीफ एक chiral carbon हो क्यों क्योंकि इसमें plane or symmetry या center symmetry नहीं आ सकता है तो ना जो बच्चे को सबसादा confusion होता है उस confusion को मैं यहाँ पर दूर कर रहा हूँ कि बेटा necessary condition क्या है optical isomer so करने के लिए necessary condition है कि उसके पास POS नहीं होना चाहिए और COS नहीं होना चाहिए chiral carbon ना भी हो तो भी molecule optical isomer so कर सकता है कुछ बच्चे ऐसा बना लेता मैंड में chiral carbon होगा तब ही optical अक्टिव होगा ऐसा नहीं है main condition इसकी POS और COS नहीं होना चाहिए राइट हाँ यह अलग बात है कि अगर एक chiral carbon होगा तो definitely उसमें POS COS नहीं होगा इसलिए वो प्रिकली एक्टिव हो जाता है तो यहां पर इवन नमबर ऑफ डवल बॉंड साथ में यह दोनों जो एक्टम लगे होगा यह ग्रूप वह इसी प्लेन के अप होगा और एक डाउन होगा तो आप इसको किसी भी प्लेन से कट करो इसमें प्लेन से कट करूं तो यह अप है CS3 उधर है तो दोनों सेम नहीं आ रहे है क्योंकि मीरा लिमेज नहीं है तो इसमें POS भी नहीं है दियान से देखो तो COS भी नहीं आगा कुछ बच्चे COS कैसे चेक कर लेते हैं इधर CS3 नहीं मैंने क्या बोला है 180 पे लेना बेटा आपको तो इधर CS3 है तो इसमें COS भी नहीं है तो इसलिए क्या हो जाएंगे वो भी अप्टिकली एक्टिव हो जाएंगे तो अगेन ये वाला भी पार्ट जो हो गया थोड़ा सा आपके लिए क्या हो गया टफ हो गया कि POS चेक करना पड़ेगा तो आपको मैंने उससे भी बचा लिया है अभी मैं जो ट्रिक दोंगा उसमें POS नहीं चेक करना डारेक आपको ध्यान से अगर सिर्फ एक ही काईरल कारवन हो तो आपको कुछ नहीं सोचना ओल्वेज मॉलिकूल अप्टिकली एक्टिव होंगे और काईरल कारवन कैसे पैचानत है तो बता दिया चारों गूरूप डिफरेंट होने जैसे यहां पर एक ही कारवन है इसलिए यह कारवन है तो आपको फिर ध्यान देना पड़ेगा अगर दोनों साइट से आप आयूपेसी नेम करें अगर वो डिफरेंट आ रहा है तो अप्टिकली एक्टिव रहेंगे वो सारे के सारे और अगर आयूपेसी नेम सेम आ रहा है तो फिर वहां पे कुछ मॉलिकूल नेक्टिव यह होंगे क्योंकि हाफ परट लाइट को राइट रोटेट करने कोशिश करेगा तो हाफ परट लाइट को लेफ्ट इसलिए एक कमपनसेशन की वज़ाद से वह चैंसल आप हो जाएंगे इसलिए वहां पे वह और वह उप्टिकली इनक्टिव होता है बट वह कैनल में काउंट होंगे जैसे वोर एक्यांपल यहां पे तो यहां पे देखो यहां पे डिंगा तो पर क्लोडों धर से टो पे कलोरो तो डोनों सा Casey न monet है 2 chiral carbon होगे एक से ज़्यादा chiral carbon है तो यहां पर एक plane of symmetry आ जाएगी जिसकी वज़ा से उस case में यह molecule optically inactive हो जाएगा तो इसलिए ऐसा नहीं कि आपरल पूरा molecule optical inactive है क्योंकि अगर chlorine अप होंगे और यह chlorine सायलकாरवन थेंद य। इश्च्छ से टर्वoton पूछन उसके इनक्टिम होगे राइट दूसराaben को इसinäए और आपको डब भारण बंद आरा है और इन नंबर ठेहान रहें इवन नंबर यहां मतलब यहां पर दो डबल बारे 4, 6, 8, even number of pi bond X साथ आ रहे हैं, और इधर वाले दोनों group same नहीं है, A not equal to B, और इधर वाले भी same नहीं है, C not equal to D, तो यह फिर optically active हो जागा, क्यों? क्योंकि इसमे plane of symmetry नहीं आएगी, center of symmetry भी नहीं आएगी, तो इसलिए इस case में आपको सोचना नहीं है, but अगर odd number of pi bond आ रहा है तो इस case में यह molecule planar हो जाएंगे, और planar होने के जासे यह always optically inactive होंगे, इधर कुछ भी हो जाएंगे, इसलिए इसमें GI हुआ था, OI नहीं होगा, इसमें GI नहीं हुआ, OI हुआ, इसी का extended part है, double bond को हम ring consider कर सकते हैं, तो again वही बात, अगर ring एक साथ में आ रहे हैं, even number में है A not equal to B, C not equal to D, तो again यह optically active हो जाएंगे, अगर आपका again odd number में होता, तो optically inactive हो जाते हैं, similarly यहाँ पर ऐसे भी दे सकता है, यह bulky group है, इसके reperson होने को ऐसे, यह ring इस plane होगा, तो यह ऐसे perpendicular plane हो जाएंगे, तो again यह non planar हो जाएंगे, और non planar होने के वज़ा से यह फिर क्या हो active, क्यों, क्योंकि यहाँ hydrogen और CH3, A not equal to B, C not equal to D, तो कहने हो जाएंगे कि point यही है, right, देने का तरीका different हो सकता है, double bond से दे सकता है, ring से दे सकता है, step से दे सकता है, यह ring और double bond का combination, तो always even odd से चनना, even होगा, तो possibility हैं अगर एक ही side same नहीं है, तो, दोनों side check करना आपको, और odd हंगे, तो आपको बोल दना है कि, optically inactive होगा, क्योंकि इसमें plane of symmetry होगा, ring के case में कैसे check करेंगे, तो जो भी carbon है, again, बिल्कूल, step का condition लेंगे, chiral carbon check करेंगे, यहां पर यह जो carbon है, इसमें मिधायल है, इधर कोई group नहीं लगा, इधर OH है, तो यह chiral carbon होगा, और यह भी chiral carbon ह होगे, right, तो chiral carbon check कर लेना, chiral carbon है, इसलिए, optically क्या हो जाएंगे, active, that means, इसमें sp3 hydration होना चाहिए, और 4 group different होना चाहिए, जो condition यहां चेक कर तो वह ही यहां चेक करना, जैसे इस case में अगर मुझे देखा जाए, तो यहां पर यह carbon पर methyl है, इधर गए तो carbon है, इधर भी carbon है, right, तो यह दुनों same नहीं होए, तो यह भी आपका chiral है, और यह भी chiral है, right, by the way, इसमें planosymmetry भी आएंगी, तो कुछ molecule इसके जो होंगे, कुछ structure वो optically inactive होंगे, but optical isomer यह so करेगा, right, तो यह भी optically active माने जाएंगे, बास मज़ना आ गई, तो इस तरीके सा आप trick से check कर सकते now naming की trick की बात करते हैं, तो ध्यान से देखो, आपको दो configuration में दिया जा सकता है, एक बोलते हैं, wedge and dash, right, तो वो दिख जाएगा, यह dash है, right, और इसमें से suppose कर लो कि कोई एक आपका wedge पर है, right, similarly, यह wedge हो गया, यह dash हो गया, जो thick lines होते हैं, उसको wedge बोलते हैं, और जो dash है, वो dash है, right, तो यह wedge dash में आपको naming करना परेगा, यह फिर इस type के plus वाले sense है, इसको बोलते है, fischer projection, तो ध्यान दे, जो wedge and dash है, वो 3D projection है, जो actual structure है, molecule का, उसके according है, और fischer जो है, वो हमने अपनी convenient के लिए, उसको convert किया है, यह 2D projection है, पहले यह clear होना चाहिए, अगर आप naming कर रहे ह उसके बाद priority के basis पे, अगर clockwise rotate करोगे, clockwise जाओगे, तो उसको बोलेंगे R, और anti-clockwise तो use करेंगे S, what do you mean by R, R for rectus होता है, S for sinister, तो पहले यह सब किलिए लोना चाहिए, clockwise तो R, anti-clockwise तो S, wedge dash, fischer क्या है, trick का point क्या है, कि आपको एक word याद रखना है, that is valid, simple है, valid का होतलब क्या है कि low priority group, जहां से देखो, V for vertical, L for low priority group, D for dash, अगर आपका low priority group, या तो vertical line पे है, that is, fischer में, या फिर dash line पे है, that is, wedge dash में, तो उस case में, अगर clockwise आप rotate कर रो, तो R बोलना है, anti-clockwise to S, very simple, valid word में ही सब word आ गया, low priority group, अगर आपका vertical पे है, या फिर dash पे है, तो clockwise तो R, anti-clockwise तो S, very simple है, right, अगर ऐसा नहीं हुआ, तो otherwise में reverse करते हैं, तो clockwise में S हो जाएगा, और anti-clockwise में R हो जाएगा, यह कब करना, जब आपका low priority group, इसको follow नहीं कर रहा हूँ, अभी मैं एक example से भी समझाता हूँ, priority कैसे assign करेंगे, according to their atomic number, right, दियान से देखो, मैं एक example से समझा लोग, जै इसको हम consider करेंगे, यहाँ पर oxygen है, यहाँ पर chlorine, यहाँ पर baramine, यहाँ पर carbon है, तो इसमें सबसादा the atomic number किसका हो गया, ब्रोमीन का, तो ये 1 हो गया, उसका chlorine का, तो ये 2 हो गयी, उसके बाद ये 3 हो गये, उसके बाद ये 4 हो गये, तो ये है priority assign करने का मतलब, ये कर दिया, अब आपको always, ध्यान रहे always, one से two जाना, two से three, ignoring four, four कहाँ पे आ रहा है, उससे कोई मतलब नहीं है, one से two पे जाना, two से three पे, तो ध्यान से देखो, one से मैं two पे गया, और two से three पे, तो ये कैसे चरो ध्यान से देखो, anti-clockwise, right, ये anti-clockwise हो गया, अब low priority चरो, low priority आपका किस पे है, ध्यान से देखो, dash पे है, क्योंकि low priority मतलब fourth numbering वाला, तो ये dash पे है, और anti-clockwise, मतलब valid word लग रहा है, low priority, dash पे है, तो anti-clockwise होगा, तो इसका configuration क्या हो जागा, yes, ऐसे आपको करना है, एक और example समझते हैं, जैसे ये वाला है, तो ये आपका chiral carbon है, इससे ये carbon है, ये भी carbon है, य ये hydrogen है, ये chlorine है, right, तो सबसे पहले, इसको priority मिल जागा, तो one, अब यहाँ पे दोनो carbon carbon होगे, अगर पहला element से मझाता है, तो दूसरे element पे जाना, वो भी से मझागा, तो तीसरे पे, right, इस type से, तो यहाँ पे दो carbon है, तो ये ज़्याद हो जागा, तो ये two, ये three हो एसे नहीं आ सकते, one से two जाना, two से three, आप द्यान से देखो, तो आप कैसे चल रहो, clockwise चल रहे है, बट, जो हमारा low priority group है, that is fourth वाला, वो आपका dash पे नहीं है, तो वही हमने बोला, फिर otherwise हमें क्या कर देना, reverse, तो ये हमे clockwise जा रहा था, right, तो इसको क्या होना चाहे था, आर, लेकिन ये क्या होगा, yes, क्यों, क्योंकि द्यान से समझो, low priority group आपका dash पे नहीं है, तो ये हम clockwise जा रहे है, right, clockwise जा रहे है, तो क्या लेना था, आर, लेकिन अभी उसका उल्टा करेंगे, तो ऐसे करना आपको wedge dash में, clear है, एक से ज़्यादा भी होंगे, तो same वैसे ही करना है similarly अगर इसमें बात करें, तो वही same point, ये chiral carbon हो गया, तो यहाँ पे ये chlorine तो 1, ये oxygen को 2, atomic number के recording, ये 3 और ये 4, okay, always इसमें भी 1 से 2, 2 से 3 पे जाना, तो ध्यान दे, आप ऐसे नहीं आ सकते, तो पहले कौन मिल जागा, 3, हमें 1 से 2 पे जाना, ignoring 4, 4 बीच मागया तो उसने मतल पे, तो ये कैसे जा रहा हूं है, clockwise, और जो मेरा low priority है, that is fourth number वह वर्टिकल पे है, valid है, तो मैं clockwise जा रहा हूं, तो इसलिए क्या भोलूंगा, इसको R, clockwise में फिर R, Central Railway से यादर सकतो C, R, clockwise तो R, right, चुकि वर्टिकल पे है वो, इस case में अगर मैं चेक करो, तो ध्यान से लेगा, one से two, feet two से three, right, ignoring four, four से गौनतलम नहीं है, तो आप कैसे चल रहो, ध्यान से देखो, anti-clockwise, anti-clockwise तो आप चल रहो, बट आपका low priority, vertical पे नहीं है, तो anti-clockwise चल रहा था, तो S होना था, लेकिन reverse करना है, तो क्या करना परेगा, R, इस तरीके से आपको करना है, समाझ के बा उसके बाद आप उस molecule का दोनों साइट से naming करेंगा, अगर IU pack naming different आ रहा है, तो two की power n हो जाएगा, optical isomal, अगर IU pack name same आ रहा है, तो फिर आपको देखना है, कि n की value केतना है, अगर even है, तो two की power n-1, plus two की power n by 2-1, अगर odd है, तो two की power n-1, plus two की power n-1 by 2, तो इस formula से आपको निक जाता हूं, ध्यान रहे, रिंग के case में यह formula ना लगाए, तो बेटर है, क्योंकि गलती होने के chances रहते हैं, तो उस case में आपको क्या करना है, logically think करना है, logically in the sense, आपको GI कैसे draw करना है, वो बता रखाऊं, GI वाले वीडियो लेक्शर में, फिर वहां से आपको OI, think करना है, वा सबसे naming same नहीं आएगी, तो N कितना हो गया, इसका 2, तो इसलिए OI कितना हो जाएंगे, 2 की power 2, that is 4, ऐसे case में naming कैसे करेंगे, तो वो भी very simple है, अगर आप इस carbon का कर रहो, तो इसके चार ग्रूप कौन है, यह है, एक hydrogen, यह fluorine, यह CS3, तो ध्यान से देखो, इसमें सबसे number में, उसके बाद इधर आएंगे, तो carbon है, इधर भी carbon है, बट यहाँ पर carbon पर बड़ा वाला जो लेंगे, वो लेंगे, जो सबसे बीग होंगे, तो इसलिए इधर क्या मिछ जाएगा, इसको 2, फिर यह हो जाएंगे 3, और यह 4, आपको क्या वोला था, 1 से 2, 2 से 3, तो कैस जारों आप, द्यान से देखो, clockwise, बट आपका जो लो प्रारिटी है, वो कैसा है, horizontal पर, vertical पर नहीं, तो clockwise तो आर होना था, लेकिन क्या हो जाएगा, तो इसका क्या रहेगा, तो करेंगे, फिर अगर मालो मुझे इसका करना हो, तो कैसे करेंगे, द्यान से देखो, तो BR को 1 म मिल जाएगा, राइट, समझ के बाद, अब आपको कहां से कहां जाना है, तो 1 से 2, 2 से 3, तो ऐसे जाना परेगा, 1 से 2, 2 से 3, ignoring, 4, तो आप कैसे जारों, द्यान से देखो, clockwise, और लो पराइटी है, आपका वर्टिकल पर है, तो clockwise तो क्या हो जाएगा, आर, तो इसलिए ये क तो N केतना हो गए आपके लिए, 2, बट, naming, same हा रहा है, तो N 2 है, तो मतलब क्या हो गए, even, तो even में ये formula लगाना है, तो 2 की पर 2-1, पलस 2 की पर 2-1, तो ये केतना हो गए, 2 की पर 1, 2 की पर 0, तो केतना हो गए, 3, तो इसमें 3 optical isomar मिलेंगे, जिसमें से एक ये होंगे, ए और एक जो आप ये वाला बनाओगे, तो ध्यान से देखो, इसी में वो POS आजागा, plane of symmetry, तो ये plane of symmetry आगया, तो इसी को बोलते है, मीजो, जिसके बारे हम बात करेंगे, तो ऐसे case में आपको ये करना है, तो आपको समझाए कि आपको क्या करना है, फिर पहले GI तिंक करना ह तो इसका GI हम ड्रव कर सकते हैं, क्या क्या हो सकता है, अगर ये दोनों आप में हो गए, दोनों ही अगर मानलों आप में होते, ये CS3B, तो ये आपका CCR trans जो भी होता, तो अगर दोनों आप में है, तो अगर मैं मानलों सिस, और एक condition क्या होता, कि ये किसी एक को down में कर दो, तो उसके according ये क्या आपका, trans, तो ये क्या होगे आपके, trans, क्योंकि यहाँ पे एक और दूसरा कोन है, अगर ये अप में है, तो hydrogen आपका down में है, और ये अप में है, तो hydrogen आपका down में है, तो ये आपको draw कर लेना GI, वो easy है, अब इसमें हम ध्यान से देखें, तो plane of symmetry नहीं आपको राइट, क्यों, क्योंकि इस plane से cut करोगे, तो CH3 के सामने OHR है, तो pure नहीं है, तो ये optically active हो जाएंगे, और similarly इसमें भी नहीं आपको राइट, तो ये भी क्या हो जाएंगे, तो जब भी optical isomer show करते हैं, तो ये होते हैं खुद, और इसका mirror image, तो 2 हो जाएंगे, ध्य जान दे, इसमें GI already included है, तो total stereo isomer, अगर पूचे तो भी हो जाएगा 4, क्योंकि इसमें आपने GI count कर लिया है, तो इस तरीके से आपको करना है, तो I hope मेरा ये परियास आपको पसंद आया होगा, इसमें हमने बेटा सब कुछ को discuss कर दिया, आपको सारे trick दे दिये, आप सारे P IQ को इस पर बेस्ट सॉल कर सकते हो, थेंक यू, हलो एवरीवन, कसका आए, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे, निकलो फिलिक सब्स्टिशन रियक्शन के बारे में, जो ट्रिक्स एंड कंसेप्ट दोंगा, उससे आप इस पर बेस्ट आने वाले किसी प्राबलम को बहुत इसली कर लोगे, एंड कुईक्ली भी, नाव दो कोशन इसकी वाट इस निकलो फिलिक सब्स्टिशन, तो इसका सिंपल सा मतलब है, कि एक सिग्मा बॉंड बेक होगा, और दूसरा न्यू सिग्मा वहाँ पर फॉर्म होगा, सिग्मा को सिग्मा रिप्ल बोलते हैं, और एक S&2, practically इसको समझना हो, तो एक very similar example देता हूँ, जस्समझने के लिए है, काम जो होते है, वो दो तरीके से लोग करते है, एक नंबर का काम होता है, और एक दो नंबर का काम होता है, एक नंबर का काम होता है, उसमें आदमी को खुद मेहनत करना पड़ता ह एकला वो वर करता है, इसलिए यहाँ पर rate जो है वो Griffve Para Street reaction, पर दूसरे को भी involve करना परहेंगा, तो इसलिए यहाँ पर दो लोग की जरूत हो दिये, एक एलकाल हलाइड या अलकोहल या इथर होगा ही दूसरा निकलोफाइल भी इसमें रहेंगे इसलिए ये 2 आया है तो उसी से हो गया 1 आना से order क्या हो गया 1, molecularity 1 यहाँ पर order कितना हो जाएंगे 2, molecularity 2 यूनो जो 1 number का काम होता है time taking होता है इसलिए ये एक से ज़्यादा step में होंगे multiple step में होंगे और इसमें जो सबसे slow process होगा उसको बोलेंगे rate determining step again you know 2 number का जो काम होता है वो single step में पैसा दो और काम लो तो single step में होते हैं ये चुकि ये एक से ज़्यादा step में होते हैं इसलिए इसमें intermediate बनेंगे और intermediate कौन बनेगा कार्बो काटायन और कार्बो काटायन जहां भी बनेंगे तो आपको बता रखाओ इसको पहले rearrange कराना है उसके बाद निकुलो फाइल को substitute करना है बट यू नो कि जो second order वाली reaction होती है उसमें कोई intermediate नहीं होता है सिर्फ transition state होंगे और उसका product बन जाएगा by the way transition state इसमें भी होंगे और always दो transition state के बीच एक intermediate होता है इस point को ध्यान में रखना इसलिए ये जो reaction है वो 3 degree में सबसे ज़ादा होगा फिर 2 degree में फिर 1 degree में बाइद बे 1 degree में ये reaction होंगी भी नहीं और इसमें उसका just उल्टा होगा 1 degree, 2 degree, 3 degree ये degree का क्या मतलब है उसको यहाँ पर समझाया है कि carbon से जो भी halogen attach है carbon से ध्यान दे या alcohol या ether तो जिस carbon से ये attach है वो carbon कितने carbon से attach है तो अगर ये carbon 3 carbon से attach होगा तो इसको 3 degree 2 carbon से अगर attach होगे तो 2 degree और एक ही carbon से होता है तो 1 degree Similarly, अगर benzene के बगल वाले carbon पे ध्यान रहे benzene से कोई carbon attach है उसको बोलेंगे विनाईल अगर benzene पे direct halogen है तो एराईल Similarly, double bond के बगल वाले carbon पे halogen है तो अलाईल और double bond पे ही अगर halogen है या alcohol है या ether है तो उसको बोलेंगे विनाईल तो यहाँ पे एक point और समझना है कि कभी भी जो number one का जो काम होता उसमें कोई hysteric factor कोई घूस की ज़रूत नहीं परते उसमें कोई hysteric factor वर्क नहीं करेगा चाहे वो कितना भी बड़ा अलकाल हैलाइड हो या alcohol हो इसमें hysteric factor हम consider नहीं कर सकते हैं hysteric factor मतलब crowding इसमें crowding का कोई सेंस नहीं कोई का अधमी अकेला वर कर रहा तो उसको मालम है हमारा काम भेले late होगा लेकिन होगा तो इसमें hysteric factor या crowding का कोई सेंस नहीं है बट इसमें hysteric factor का problem होगा रहा दो number का काम है तो जतना ज़्यादा पैसा दोगे उतना जल्दी होगा तो इसमें hysteric factor का problem है what is hysteric factor तो वही चीज़ यहाँ पे है कि one degree में भियान से देख सकते हो आपका दो कारवन होगा नहीं एक कारवन हो सकता है तो छोटा गुरूप होने के उज़ासे जो निकिलोफाल हो इसली अटेक कर सकते है इसलिए इसमें hysteric problem सबसे ज़्यादा matter करता है और दूसरा point यह है कि वही चीज़ को समझाया है कि जैसे यहाँ पर अगर यह तीन कारवन होंगे तो इसमें सबस्यादा होगा फिर अगर एक hydrogen आगया तो उससे कम हो जागा अगर दो hydrogen आएंगे तो और भी कम हो जागा और तीन hydrogen आएंगे तो और भी कम rate कम होती जाएंगी बट यहाँ पर उसका reverse होगा विनो SN1 में कार्बो कटान बनते हैं तो जिस कारवन पर पर पलस चार्ज है उसी पर attack होगा तो वो कारवन की हावडर्शन हो जाएगी SP2 और यह हो जाएंगे planar planar होने को जासे structure कैसा होगा ऐसा बिल्कुल द्यान से देखो यह planar है इसलिए इस पर attack दोनों साइड से हो सकते हैं इस साइड से भी right that is back side और इस साइड से भी that is front side अगर मैं देखूं तो आप देखेंगे तो यह आपके लिए front side है और यह back side है तो दोनों साइड से attack हो सकते हैं इसलिए both side attack right racemization मतलब कहा है जैसे यहाँ पर द्यान से देखो यह red color, यह blue color, यह black color यह तीनों different हो गए और जो nickelophile है वो भी अगर different हो जैसे यहाँ पर यह penah और यह marker है यह सब different हो गए तो एक कारवन पर अगर चारों group different हो गए तो racemization यहाँ पर बनेगा क्यों? क्योंकि जतना यह बनेंगे आगे वाले attack वाले उतना ही back side attack वाले 50% 50% होंगे तो आगर दोनों का equal mixture हो that means optical isomer का equal mixture हो तो उसको बोलते हैं racemization और यह तभी बात होगी जब चारों group different होंगे but we know कि जो SN2 है उसमें SP3 करवन पर attack होता है और SP3 मतलब tetrahedral right, tetrahedral बोले तो यह इस type से, right तो यह tetrahedral हो गया तो अब आप देखो इधर में back side से यह attack हो सकता है कि लिए इधर से तो attack ही नहीं हो सकता क्योंकि यह भी living group पर भी minus है और nickelophile पर भी minus है तो ripple हो जाएंगे तो यह back side से attack करेंगे इधर से जब optically active होगा that means 4 group different होगे now the question is कि आप SN1 कहां पर कराएंगे तो जहां पर polar protic solvent होगा polar protic समझे वैसे solvent जो H plus देंगे polar protic solvent that means hydrogen phone से attach होना चाहिए जैसे water, ROH alkohol यह सब polar protic solvent होगे तो वहां पर आपको SN1 सोचना है but अगर polar or protic solvent है तो वहां पर SN2 polar or protic का क्या मतलब है polar तो होगा लेकिन hydrogen phone से attach नहीं होगा जैसे acetone तो यह polar or protic है बासमझ में आ गई तो यह point ध्यान रखना चुकि यहां पर SN1 में आपको जो nucleophile चाहिए वो weak nucleophile चाहिए और इसलिए generally जो lone pair वाले, neutral वाले है वो इसमें हम prefer करते हैं कि वहां पर SN1 होगा लेकिन SN2 में strong nucleophile चाहिए strong nucleophile आप कैसे पैचानेंगे जिस पे negative charge जैसे CN- OH- RO- ऐसा क्यों? क्योंकि SN2 में weight नहीं करेगा कि आप पहले living group बाहर जाए फिर मैं attack करो वो एक साथ दोनों process होती है attacking का भी और living का भी बट इसमें कैसा होता है? पहले halogen leap कर जाएंगे उसके बाद फिर nucleophile आकरके attack करता है तो इसलिए इसमें weak nucleophile की requirement है इसमें strong nucleophile का requirement है क्योंकि ये weight नहीं करेंगे एक point और यहीं पर समझेंगे चुकि इसमें carvokatan बनता है तो carvokatan के stability के according हम reactivity को पहचानेंगे इसलिए plus M group वाले सबस्यादा reactivity को बढ़ाएंगे फिर hyperconjugation वाले, फिर plus I फिर neutral, फिर minus I, फिर minus I that means carvokatan के stability के according reactivity vary करेगी और SN1 में always आपको carvokatan के बारे में think करना है कि carvokatan केतना stable होगा और उसका rearrangement possible है तो rearrangement भी करवाना है बट जहाँ पे SN2 की बात होगी तो वहाँ पे आपको think करना है कि carvokatan पे कितना से ज़्यादा positive charge increase हो रहा है और carvokatan पे plus del charge partial positive charge increase होने का उतलब है कि minus M group support करेंगे अगर कोई minus M group है तो वो reactivity को बढ़ा देंगे idea GOC में दे रखाओ इसलिए यहाँ पे आपको always SN2 में always क्या think करना है कि जो carvokatan पे attack हो रहा है वो less crowded होना चाहिए उस पे कम से कम bigger group लगे होने चाहिए एक point और यहाँ पे समझना है जो SN1 reaction होती है you know एक से ज़्यादा step में होती है इसलिए इसमें एक से ज़्यादा transition state होंगे और always दो transition state के भी check intermediate होगा और धीरे धीरे यह जो peak point है वो कम होते जाएंगे right बट जहाँ पे SN2 reaction की बात होगी तो वो single step मोती है इसलिए उसमें स्रीफ और स्रीफ एक transition state होगा और आपको product मिल जाएगा तो यह graphically भी कभी question पूछ ले जाते हैं इसलिए आपको clear run है ध्यान रहे कि यहाँ पे एतना ही peak point नहीं होगा और भी हो सकता वो depend करता है कि इतना rearrangement होगा बट minimum दो transition state होगा और एक intermediate होगा बट इसमें स्रीफ और स्रीफ एक transition state होगे now main trick you know कि जो SN1 या SN2 reaction है वो alcohol halide पे हो सकती है alcohol पे हो सकती है and ether पे हो सकती है तो एक point जो clear होना चीए आपको कि जिस carbon पे halogen लगा होगा या OH या OR वो carbon SP3 hybridize होना चीए तभी आप SN1 या SN2 की बात करेंगे अगर वो SP2 या SP hybridize है तो SN1, SN2 होगा ही नहीं इस बात का ध्यान रखना तभी हो सकता है जब जिस carbon से halogen या OH या OR अटच है वो SP3 हो बाकी carbon के hydrogen कुछ हो चलेगा लेकिन जिस से ये तीनों अटच है वो carbon SP3 होना चीए तभी SN1, SN2 की बात होगी अगर वो carbon SP या SP2 है तो SN1, SN2 reaction नहीं होगी तो इस पांट क्या ध्यान रखना Now the question is कि alkyl halide के case में अगर वो 3 degree है या फिर आप देखो कि halogen हटाने के बाद वो carbon carbon resonance से stabilized हो रहा है तो वहाँ पे आपको SN1 reaction कराना है fix है समझ के बाट 3 degree या resonance stabilized carbon carbon बन रहा है तो आपको SN1 reaction कराना है अगर 1 degree है alkyl halide तो always SN2 आपको सोचना ही नहीं है 2 degree में सिर्फ आपको सोचना परेगा 2 degree में फिर polar protic solvent that means versus solvent जो H plus दे सकते हैं तो SN1 कराना है और polar or protic solvent that means polar तो है polarity तो है उसमें बट वो H plus नहीं दे सकते हैं तो फिर SN2 कराना तो alkyl halide में आपको ये main trick है दूसरा जो है alcohol में आपको क्या करना है अगर HCl, HBR, HI strong acid है तो आपको SN1 कराना है that means इसमें dehydration होगा water बाहर चला जाएगा alcohol का OH और इससे जो H plus मिलेंगे वो water के form में carvokatan बनेगा rearrange कराना है फिर उसका निकलोफाल को attach करना है but PCL3 या PCL5 हो तो always आपको SN2 कराना है तो इसमें generally SN1 ही होते हैं very rare है SN2 और fix है similarly ether के case में आपको ध्यान देना है कि oxygen के दोनों तरफ carbon है तो ये दोनों carbon में से या तो दोनों या कोई एक 3 degree का हो गया या again resonance stabilize हो गया तो SN1 oxygen के दोनों तरफ जो carbon है उसमें से दोनों carbon या फिर कोई एक carbon अगर 3 degree का निकल गया या फिर resonance stabilize हो रहा है तो SN1 कराना है otherwise 1 degree 2 degree का अगर दोनों तरफ तो आपको SN2 कराना है एक point का ध्यान रखना कि इसमें जो ether में रियेजेंट है वो HI and HBR लेते हैं इसमें बेस हम problem भी देखेंगे और एक और point important है कि यहाँ पे oxygen और carbon bond है अब इस side वाला break करना है या इस side वाला तो आप कैसा identify करेंगे तो आप दोनों break करके देख लेंगे जिसमें ज़्यादा stable carbon को 10 होगा उस side वाला break करना है जैसे इस case में अगर मैं इधर वाला break करता हूँ तो double bond पे positive हैगा ध्यान रहे positive and double bond highly unstable होता है तो इधर वाला आपको break नहीं करना है फिर ये वाला break होगा बास मुझना आ गई और उसके according आप plus minus को add कर देंगे नाउ ग्यान की बात अगर कभी भी double bonded carbon पे x लगा हो या फिर benzean से direct x attach हो या फिर bridge head carbon पे x attach हो यहाँ पे x क्या है halogen या alcohol या or ether अगर ये तीनों ही है तो अगर double bond पे होंगे तो vinylic benzean से direct होंगे और bridge head वाले होंगे तो bridge head तो यहाँ पे ना तो SN1 reaction होगी ना ही SN2 यह वही case होगी आपको बताया था कभी भी आपका halogen या alcohol या ether double bonded carbon that is SP2 या SP half dash attach है तो ना तो SN1 reaction कराना है ना ही SN2 इसलिए यह important point है यहाँ पे SN1 SN2 नहीं होगा दूसरा point अगर आप ध्यान से देखें तो यहाँ पे यह जो carbon है यह 1 degree वाले है यह भी by the way 1 degree वाले है बट यहाँ पे generally हम prefer करते है SN1 क्यों क्योंकि इस halogen के जाने से जो positive charge create होगा वो resonance stabilize होगा तो इसी point के बारे में बात कर रहा था अगर resonance हो रहा है तो SN1 आपको कराना है by the way यहाँ पे SN2 भी कराएं तो कोई फर्थ नहीं परेगा point number 3 कि चाहे वो SN1 reaction हो या SN2 leaving group जतना अच्छा होगा उतना reaction fast होगी इसलिए है यह हैलोजन के case में iodine वाला सबसे ज़्यादा fastly react करेगा फिर bromine वाले फिर colorine फिर fluorine in general तो leaving group जतना अच्छा होगा उतना fast यह दोनों reaction होगी दोनों का same condition है आप कैसे चेक करेंगे तो removal के बाद remove होने के बाद आप उसकी stability चेक कर ले जतना ज़्यादा वो stable होगा अगर उसमें resonance हो रहा है जतना वो stabilize होंगे उतना early वो remove होंगे उतना fast SN1 या SN2 reaction होगी point number 4 जो है कहीं पे भी अगर aqueous AGNO3 दिख जाए आपको या फिर moist AG2O that means silver कहीं पे भी दिख जाए तो वहाँ पे आपको SN1 कराना है irrespective of कि वो कौन से degree का है द्यान रहे बर्ट यहाँ पे तो clear है होगा नहीं अगर वो SP3 हट आजा है वन डिग्री हो तो भी आपको think करना है कि वो SN1 के according लेके चलना है क्योंकि जो silver होते हैं वो strong affinity होते हैं halogen के and point number 5 that is very important और उसके लिए trick है DNA DNA और RNA होता है DNA का मतलब क्या है कि कोई D block का element दिखे तो nitrogen को attach करना है D for D block N for nitrogen A for attach DNA that means जैसे RX कोई भी alkaline halide है उसकी reaction AG, CN से कराएंगे तो यहाँ पे बच्चे confused रहते है AG क्या होगा D block का तो कोन attach होगा nitrogen तो RNC ISO nitrile या ISO cyanide आपको बनाना है वैसे ही AGNO2 तो nitrogen attach होगा तो nitro वाला आपको बन जाएगा बट वहीं पे KCN होता यह S block वाले है तो फिर C attach होगे तो cyanide बनेगा यहाँ आटराई और KN ओट होगा तो oxygen attach होगा यहाँ पे बच्चे confused रहते हैं इसलिए वो confusion से बचने के लिए DNA वाल यहाँ रखो D block को होगा तो nitrogen को attach करना है otherwise उसका उल्टा कर देना और यह कब आपको problem आएगगे जब Embedent Nucleophile होगे that means ऐसे Nucleophile जिसमें दो donor site हो तो यह ग्यान की बात very important है अब हम application की बात करते है question number one में यह reactant है और यह reagent given है आपको product बताना है तो यहाँ पे देखो मैं कैसे सोच रहा हूँ सबसे पहली चीज कि यह 2 degree है तो 2 degree में SN1, SN2 दोनों हो सकता है बट यह जो आपने लिया Nucleophile या solvent यह neutral वाले है लोन पेर वाले तो इसलिए यहाँ पे क्या कराऊंगा SN1 क्योंकि weak nuclear file हो गए तो SN1 कराने का मतलब क्या हो गया क्या पहले यहाँ से BR हटा देंगे तो देखो मैंने यह हटा दिया कार्वो काटान बना देना है आप यह कार्वो काटान चुकि rearrange होंगे क्यों? क्योंकि यह hydrogen आपका यहाँ आ जाएगा और यह पलस यहाँ तो एक step यहाँ पर मैं दिखा रहा हूँ इस पर यह है और यहाँ पर आपका वो H आ गया इधर वाला यह आपका ऐसे ही था और यहाँ पर पलस अब यह कार्वो काटान ज्यादा stable है क्यों? क्योंकि इसके पास 8 alpha hydrogen हो गया अब यह as a nickelophile attack करेंगे oxygen का लोन प्यार इस पे तो क्या हो जागा product द्यान से देखो इस carbon पे 2 CH3 थे और वो O CH3 यह बन जाएंगे इधर CH2 CH3 तो यह आपका product हो जागा द्यान दे जिस carbon पे positive charge बना था उस पे यह दोनों group same थे methyl अगर different होते यह already एक different था अगर यह और कोई दूसरा group होता तीनों अगर different होते तो फिर यहाँ पे racemic product मिलता that means 50% यह मिलता और 50% इसके दूसरे वाले that is R और S मिलते बट यहाँ पे कोई racemic product ने मिलेगा क्योंकि दोनों के same तो यह chiral ही नहीं है वो तभी बात होंगी जब chiral होगा तो question number 2 में यह 4 given थे order of SN1 आपको कैसे बताया SN1 के according कि आपको carvokatan के stability चेक करना है यहाँ पे ध्यान से देखो यह जब जाएगा तो यहाँ पे carvokatan बनेंगे एक यहाँ पे बनेगा यह यहाँ पे बनेंगे और यह यहाँ पे first जो carvokatan बनेगा उसके according thing करना है यहाँ पे जो carvokatan बन रहा है वो resonance stabilize है plus इसका जो है वो plus M effect है right बट यहाँ पे जो है सिर्फ resonance stabilize है यहाँ पे तो कुछ भी नहीं है यहाँ पे at least इसके पास alpha hydrogen या plus effect है तो इसलिए सबसे ज़्यादा C में होगा फिर D में होगा फिर A में होगा फिर B में तो इस step से question पूछा जा सकता है next question number 3 में यह एक reactant है और QH दिया अब हम कैसे think करें again 2 degree है यह एलकाल हैलाइट तो यूनो यह strong base हो गया क्योंकि इससे क्या मिनने वाला है OH- और strong nucleophile भी है तो इसलिए यहाँ पे क्या think करना आपको SN2 strong होते हैं SN2 अब यूनो कि यह तरह से chiral है कैसे द्यान से देखो यह एक methyl group यह एक BR इधर कुछ नहीं है तो hydrogen है और यह एक चौथा group तो चारो group different है SN2 हो रहा है तो inversion होता है backside attack होता है BR अप में तो इधर में OH क्या हो जागा down में तो आपका product कैसे बनेगा द्यान से देखो यहाँ पे यह double bond अब आपको OH जो लाना है वो backside से right और यहाँ पे जो आपका NS2 जैसे था द्यान रहे जिस पे attack हो रहा है उसको ही change करना है बाकी को आपको chain नहीं करना है तो ऐसे ही रखना है ना अगर आप option चेक करो तो ऐसा कोई option नहीं है और बच्चे घबरा जाते है द्यान से देखो तो यह दोनों back वाले है जो पीछे से दिख रहा होगा वो उसको क्या लगएगा यह दोनों आप है या फिर आप इसको क्या करो just ऐसे पलड़ दो 180 से 180 से rotate करने पर configuration में कोई चेन नहीं होता है तो आप देखो 180 से rotate करोगे तो यह कैसा हो जाएगा इस step से हो जाएगा द्यान से देखो आप तो अब यह down थे तो अब यह up हो जाएगे आपके OH यह down थे तो यह भी up हो जाएगे और ऐसा option कोने द्यान से देखो तो C तो इस step से आपको application ले सकता है question number 4 में 2-methyl-propyl-bromide की reaction एक बार C2H5O- से और एक बार C2H5OH से तो यह भी मिले गा तो उसका name बताना था और reaction का mechanism तो पहले तो 2-methyl-propyl-bromide बना लो प्रोपाइल बोले तो यह 3 करवन bromide बोले तो यहाँ पे और 2-pे methyl राइट यहाँ पे जो निकलोफाइल है वो लोन पेर वाल है नीट्रल तो यहाँ पे आपको क्या करना है SN1 तो पहले तो यह clear SN2 में direct BR हट करके वो लगा देना है तो यहाँ पे आपको कैसे करना पर एगा यहाँ पे आपका लग जाएगा OCH2CH3 अब ध्यान से देखो तो यह second carbon पे methyl है तो इसको क्या बोलते है टोटल कितने carbon होगे 1, 2, 3, 4 carbon तो इसको बोलेंगे ISO-butyl और इधर क्या हो गया यह ethyl और ether तो इसका नाम क्या हो जाएगा ISO-butyl ethyl ether But SN1 होगा तो आपको क्या बोला पहले आप इसको हटा देंगे राइट कार्व काटाइन बनेगा फिर रियरेंज होगा तो रियरेंज होकर के यहाँ पे पलस आएगे यह stable है अब यहाँ पे आपको attach करना है तो यहाँ पे आपका OCH2CH3 attach होगा तो इसका नाम क्या हो जाएगा देखो Tert butyl Tertsery butyl होगे राइट कुईकि चारो इसके पास यह तीनों तरफ कारवन ही है Terts butyl Ethyl राइट और Ether यह है इथाईल आपका तो यह नेम हो जाएगे तो यह पॉइंट आपको ध्यान में रखना है Question No.5 में इस टाइब से गिवेन है तो यह pH मतलब क्या हो गया बेंजीन हो गया एस माइनस अगेन ध्यान से देखो तो यह negative वाला है तो SN2 में कराऊंगा कैसे दाय मिथाल फॉर्मावाइट यह बता रहा है polar operatic solvent है यहाँ पर यह भी बता रहा है कि यह 2 degree है तो आपको बिल्कुल जो trick दे रहा है उससे पैचान जाओगे negative हा गया तो SN2 कराना और polar operatic है चुकि यह upside में है तो यह स्रिफ क्या हो जाएंगे back side में बाकी चीज़े आपको वैसी रहने देना है बाकी चीजों में कोई chain नहीं क्योंकि जहाँ पर attack होता है बस वहाँ पर change करना है तो यहाँ पर यह upside से था तो आपका वो S और pH जो है वो back side से आजाएंगे तो यह product हो जाएगो question number 6 में यह सब compound given थे nickelophile के attacking order बताना है तो यहाँ पर आपको कैसे सोच रहा है कि nickelophile पर खुद क्या negative तो वह वहाँ पर attack करेंगा जिस कारण पर ज्यादा positive हो तो definitely positive इस कारण पर आने वाला CL के वज़ाद से electronegativity है तो यहाँ पर आएंगे बट यह group support करेंगे क्योंकि minus M है तो positive को increase करेंगे यहाँ पर आएगा तो यहाँ पर यह plus M group है यह positive को कम करेंगा और यहाँ पर जब आएंगे तो यह तीनों group ही मिलकर करके क्योंकि यह और्थो यह पर आप है मानस M सो कनेगर से positive को increase करेंगे तो सबसे ज़्यादा fourth में attack होने के chances है उसके बाद ध्यान से देखो तो second वाले में फिर उसके बाद first वाले में last में third वाले में तो इस टाप के भी question पुछा आ सकते हैं वैसे यह जी ओसी का question है इसके बारे में detailed discussion में कर रखा हूँ question number seven में यह आपको reactant और यह reason given है major product again कैसे सोचना है द्यान से देखो NOH water में डाला तो क्या मिलेगा OH माइनस strong base भी है और strong nucleophile भी है चुकि strong nucleophile होने के जासे reaction को क्या कराना आपको SN2 SN2 कराएंगे तो क्या करना परेगा यहाँ पर OH आजाएगा आपका right और यहाँ पर यह जैसे था और यह चीजे बस इतना इकडाना है SN1 नहीं कडाना है अब यहाँ पर number of pi electron pi electron पूछा है pi bond नहीं तो हर एक bond में 2 electron होते हैं अंसर केतना हो जागा इंटीजर टाइप में 2 तो इस टाइप से भी कोशन पूछे जा सकते हैं इसलिए ध्यान रखना नेक्स कोशन नमबर 8 में इसकी reaction है से ध्यान से देखो तो यह आरो आ रहे हैं अगर आप ध्यान से देखें तो यह 3D है राइट तो आपको बताया था यहाँ पर आपको क्या कराना पड़ेगा SN1 आइधर साइड अगर कोई एक 3D हो जाता है या resonance हो जाते हैं तो SN1 कराना है आप bond को कि इधर से ब्रेक करेंगे तो भी बताया इधर से ब्रेक करेंगे क्योंकि यहाँ पर plus stable होगा तो आप क्या करो प्लस बना लो राइट तो यह ध्यान से देखो यहाँ पर यह मैंने plus बना दिया तो हैजाए का क्या करना इधर से bound ब्रेक है तो इधर आई देना और इधर हैज देना है तो दूसरा वाल है तो आइमानस अटेक करेंगे कार्वकाटान है SP2 है दोनों साइड में अटेक हो सकते हैं बोथ साइड अटेक होने को यहाँ पर आपको रेस्मिक मिस्चर डैट मिस RS मिलेंगे तो यहाँ पर टोटल प्रोड़क्ट पूछा जाए तो दो इससे मिलेंगो और एक यह ध्यान से देखो तो यह तीनों ग्रूप अगेंड इफ्रेंट राइट तो फिर यहाँ पर वेज की जगाँ को लाता आई अगें दोनों साइड एटेक क्योंकि यहाँ पर एगें एसन वन कराना आपको राइट पीचल 3 या पीचल 5 होता तो यहाँ से भी दो चार तो इस टाप से आपको कोशन पूछे जा सकते हैं कोशन नमबर 9 में इसकी रेक्शन हेच बियार से कराना है तो अगें ध्यान से देखो आप यह वाला बांड ब्रेक नहीं कर सकते क्योंकि करेंगे तो इधर पॉजिटिव हैगा डवल बांड पर अनस्टेवल है तो य यह बैंजीन आपका रहा जागा कोशन नमबर 10 एगें इंपोर्टेंट है हेच पलस हेच टूओ वह जो है वह 18 वाला डिस्टिंग्विश करने के लिए तो एगें आपको इधर से ब्रेक करना परेगा क्यों क्योंकि यह जब ब्रेक करेंगे तो यहाँ पे जो जिवाब नहीं बना सकते थे और दूसरे वाले में क्या हो जाएगा आप द्यान से देखो तो आपका यह इस टाइप से रहेगा और यहाँ पर आपका पॉजिटिव इस ट्रेव लोता तो यह कौन सा वाला है 18 वाला तो यह द्यान रखना यह 18 वाला था पहली बात बताया था आपको एजी जब यह एक्वास तो आपको रियक्शन क्या कराना है SN1 SN1 कराने का मतलब सबसे पहले आप क्या करेंगे कार्व कटान बना देंगे चुकि रिंग के जस्ट बार वाले कारण पर पॉजिटिव है एक्सपेंशन हो जाएगा तो रिंग इस लिए एक इंपर्टेंट पाइंट है यहां पर बच्चें कंफिज रहे दें लगा देतें वो गलत है तो आई होप मेरा यह परयास आपको पसंद आया होगा वैसे तो देखा जा बेटा तो और भी कोशन लिया जा सकता है लेकिन उसका कोई मतलम नहीं बनता है आपको मै ज़्यादा आपको टेंशन नहीं लेना वैसे भी एक्जाम में ज़्यादा कोशन इसे नहीं आते हैं राइट तो यहसा नहीं कि इसके चक्कर में आप सारे चेप्टर को खड़ाब कर लो जितना आपको बताया वह सफिसेंट है उससे आप कर सकतो इसी का दूसरा पार्ट है ए आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे एलिमिनेशन रियक्शन के बारे में जो ट्रिक्स एंड कंसेप्ट दूंगा उससे आप इस पे बिस डाने वाले किसी भी प्रावलों को बहुत इजली कर लोगे तो एगेन एलिमिनेशन रियक्शन कहां कहां होगा त इलिमिनेशन रियक्शन भी होंगी तो इसमें दो सिग्मा ब्रेक होंगे जैसे यह एक सिग्मा और यह एक सिग्मा ब्रेक होंगे और एक पाई फार्म होगा यूनो सिग्मा एस्टेवल होता है पाई अनस्टेवल होता है सिग्मा के कंप्रिजन में तो एक एस्टेवल बॉ यह temperature mentioned होगा जो कि generally 50 degree Celsius या उससे ज्यादा होंगे तो अगर room temperature से ज्यादा temperature है तो वहाँ पर आपको elimination करना है क्योंकि यह एक इंडो थर्मिक प्रोसेस है और इसमें जो product मिलेंगे वह एलखीन आपको मिलेगा तो यहां तक पहले clear होना चाहिए now the question is कि again elimination reaction दो type से हो सकती है एक को बोलेंगे E1 और एक को बोलेंगे E2 it is similar to SN1 SN2 type right again one है तो that means number one type का जो काम होगा उसमें time लगेगा और जो दो number के काम होते हैं वो quickly होते हैं ऐसा आप think कर सकतो तो E1 reaction में again rate सिरिफ और सिरिफ आपका alkyl halide या alcohol या ether के concentration पर depend करेगा इसलिए one मतलब order one molecularity one चुकि यह number one काम है राइट तो भी सिवाथ इसमें ज्यादा time लगेगा तो यह multiple step में होंगे एक से ज्यादा step में होंगे एगें इसमें कार्वो काटायन पहले आपको बनाना है जहां पर भी हैलोजन लगे होंगे या alcohol होगा या इसलिए खर वहां से उसको हटा करके कार्वो काटायन बनाना है फिर रियर्रेंज करना अगर पॉसलिटी है तो फिर उसके बाद आपको एलकीन एजिम मेजर प्रोड़क्ट बनाना है नाव आप कैसे पैचानेंगे कि एवन कराना है तो कोई बेस आपको गिवेन होगा और वह वीक बेस होंगे तो चल जाएगा क्योंकि एवन रियक्शन है जैसे वहां पर वीक नियोकिलिफाइल बट हीट का होना जरूरी है या फिर टेंपरेचर 50 डिग्री सलसे से ज्यादा है तो आपको वहां पर एवन कराना है आपको रेट का अगर और निकारना हो कि किसमें ज्यादा कम होगा तो इस्टेबिलिटी ऑफ कार्व का टायन से जाएंगे इसलिए थ्री डिग्री में एवन रियक्शन सबसे फास्ट होंगे फिर टू डिग्री में फिर वन डिग्री में अगर इलिमिनेशन की बात कर रहें तो एगें लीविंग गुरूप के अकॉर्डि इथर के कंसंट्रेशन पर डिपेंड करेगा प्लस बेस के भी कंसंट्रेशन पर डिपेंड करेगा तो यहाँ पावर वन यहाँ पावर वन तो वन और वन क्या होगा टू तो इसलिए यह तू तो और टू मॉलिकुलरी टू चूकि यह दो नंबर का काम है फास्ट होगा तो इसलिए ये single step में हो जाएगा और ये जो elimination होता वो anti elimination होता है anti elimination का क्या मतलब है कि जो living group होंगे और जो hydrogen होंगे वो एक दूसरे से 180 पर होना चाहिए anti position पर होना चाहिए again यहाँ भी product आपको इलकीन मिनने वाला है आप कैसे पैचानेंगे कि E2 कराना है तो strong base लेना परेगा आपको और with heat आपको sign होगा कभी-कभी heat का sign ना देगा तो यह है और यह fix है और important है alcohol में आपने strong base add कर दिया like ROH and QH तो you know यह acid base reaction हो जाएगी acid base reaction very fast होती है और always exothermic होती है इसलिए यहाँ पर heat mention नहीं करेगा इस process में जो heat निकलेंगी वही उसमें काम आ जाएगा या फिर इसी को reaction हो जाएगा तो acid base तो क्या हो जाएगा salt बन जाएगे RO minus K plus तो यह कहीं पर भी हो right sodium salt of या potassium salt of alcohol इस टाइब से हो तो आपको always E2 reaction के बारे में think करना है right again इसमें rate आप कैसे identify करेंगे तो stability of alkene eliminate करने के बाद alkene बना लो और उसमें जो alkene सबसे ज्यादा stable होगा उसका rate सबसे fast होगा इसलिए यहाँ पे भी 3 degree, 2 degree, 1 degree same order है जबकि SN2 में ultra था right और again living group में तो same ही है सब में जतना better living group होगा उतना reaction fast होगी now E1 और E2 को मैं एक example से अच्छे तरीके से समझाता हूँ ध्यान से देखो आपको यह reactant लिया और H3PO4 और 120 degree Celsius से तो यहाँ से हमें समझ मारा है कि आपको elimination कराना क्योंकि temperature बहुत जादा है इसको और कैसे दे सकता है H plus heat करके दे सकता है और कैसे दे सकता है H2SO4 heat ऐसे लिख सकता है या फिर H3PO4 and heat या temperature mention कर देगा तो यह सब different तरीके हो सकते हैं तो आपको क्या करना है पहले जिस carbon पे OH लगा है उसको बाहर निकाल देना water के form में तो यहां से निकल गया तो यहां पे क्या जाएगा plus पहले कार्वो कटन बनाना है क्योंकि even reaction आपको कराना है कार्वो कटन बना तो फिर rearrange होगा तो यहां पर का hydrogen वहाँ shift हो जाएगा right सेहं पॉजिशन है दोनों से विद्व सेता है इसको मैं वन पोल रहा है और है future वॉन से मैं हमें हट आए तो प्रोड़क्ट अपका कैसा ये व्ला और फॉसलिये ने घ्रण जयाओ इस यहां पेजिए यस bit के पास नमभर आउफ अंब야 ऐस बहुत जी। यह है राइट दो यहां पांच और दो यहां साथ हो जानना है तो इसलिए यह क्या सा प्रोड़क्ट क्यालाएगा सेटजिफ प्रोड़क्ट बोलें गए जो अलकीन ज्यादा अलफा हैज कॉंटेन करेगा उसको सैटजब बोलेंगे और इसमें सिरिफ 2 और 2,4 कम है तो इसको बोलेंगे half man राइट इसको बोलेंगे half man तो always alkin में 2 possibility होंगी तो जो सबसे ज़्यादा stable होगा उसको set of और ये major product होगे ये ज़्यादा amount में बनेंगे और जो कम stable होगा उसको half man और ये minor product होगे कम amount में बनेंगे तो ये ध्यान रखना है E2 आप कैसे think करेंगे जैसे ये reactant given है ध्यान से देखो E2O-Na+, right इसको और कैसे दे सकता था E2OH-NOH ऐसा भी करके फिर heat देने की ज़रूत नहीं थी क्योंकि ये acid waste reaction से खुदी heat निकलेंगी तो यहाँ पर आपको E2 कराना है E2 में क्या करना है जिस carbon पर halogen है उसके बगल वाले carbon पर जाना है तो एक यहाँ भी है carbon और एक यहाँ भी है यहाँ भी है hydrogen और यहाँ भी है hydrogen तो again मैं इसको 2 बोल रहा हूँ और इसको 1 बोल रहा हूँ यहाँ पर भी 2 possibility होगी अगर आप 1 से हटा होगे तो आपका product इस type का बन जाएगा और अगर 2 से हटाएंगे आप तो आपका product यह बनेगा एक carbon से CL और एक carbon से H तो again आप धियान से देखो तो यह set jeff हो जाएगा यह major product हो जाएगे यह Hoffman हो जाएगा यह minor product हो जाएगे तो always इस case में क्या करना E2 में जिस carbon पहलो जाना है उसके बगल वाले carbon से ठिंग करना है but even में कैसा है carbon का 10 बनाओ rearrange करो फिर उसके बाद जिस carbon पर plus गया वहाँ के बगल वाले carbon से hydrogen हटागर के double bond बनाना है एक point का जो और धियान रखना है कि देखो कहीं पैसे लिखा हो तो यह क्या होता है tertiary buta oxide और यह minus k plus तो इसका मतलब क्या यह है एक कारण पर 3 मीथा है और o minus k plus यह क्या होगे एक तरह से अब धियान से देखो तो यह bulky base हो गए है इसको क्या बोलेंगे bulky base bulky base मतलब यह जो o minus है जो abstract करेगा h plus को already इसके पास bigger group लगे होगे तो यह जल्दी crowd वाले एरिया में पहुँच नहीं पहेगा simple से बात है day to day life में यह होता है तो यह खुद crowded है तो crowd वाले एरिया में यह नहीं जा सकते है इसलिए इसको bulky base बोलेंगे तो यहाँ पे Hoffman major product होता है again यहाँ पे confusion जोता वो ना हो उसके लिए हमने दो लिए है ध्यान से देखो दोनों का reactant सेम है but mechanism अलग-अलग होगा यहाँ पूरा उसने लिख दिया tertiary buta hydroxide that means आपको जो उसने यहाँ पे दिया वो ध्यान से देखो क्या दिया इस कारून पे तीन methyl हो जाएंगे और OH यह है तो यह एक weak base का काम कर रहा है और heat given है तो यहाँ पे reaction आपको E1 कराना है और E1 कैसे होगा तो आपको बताया फिर इसको हटा दो जहाँ पे halogen लगा हुआ वहाँ पे plus बना हुआ plus बना कर करके फिर यह shift होंगे 3 और 1, 4 यह अलफा है यहाँ पे आगा तो 3 और 1 4 और 2, 6 तो यह rearrange हो जाएंगे तो यह rearrange हो कर करके यहाँ से plus काप को यहाँ पे लियाना है फिर क्या यह आगे हो सकते हैं तो यह सागे जा सकते हैं और 3, 6 और 1, 7 अलफा है जाएंगे जबकि अभी इस condition में 3 और यह 2, 5 और यह 6 अलफा है तो फिर यह plus यहाँ पे आजाएगा तो finally shift हो करके वो यहाँ पे आएंगे अब आपको इस carbon पे plus है तो इसके बगर वाला carbon एक यह है और यह दोनों by the way same position में तो again जो product आपको मिलेंगे वो एक इधर double bond बना सकते हो और plus एक जो product मिलेगा आपको that is इधर या इधर बना सकते हैं तो again यह major product होगा that is stress up और यह minor होगे that is half band तो यहाँ पे हमने क्यों even सोचा क्योंकि पूरा यह tertiary buta hydroxide है that means वो alcohol है एक weak base का काम करेगा बर ध्यान से देखो थोरा सा साथधानी आटेगा दुरगटना घट सकता है सब कुछ से हमें K plus तो इसका अंतलब यह minus plus है that means इस में इस type का होगे है कि alcohol में आपने base डाल दिया है तो यह एक strong base अप बन जाएगा और bulky base भी होगा तो यहाँ पे आपको E2 कराना परेगा और E2 में भी आप यहाँ पे halfman मेजर होगे क्योंकि base भी आपका बलकी हो चुका है और यहाँ पे जो hydrogen है वो भी बड़े बड़े group के बीच फासा हुआ है तो यह खुद बड़ा है बलकी है और hydrogen भी बलकी जगह पे है तो यह वहाँ तक पहुँच ही नहीं पागा तो इस hydrogen को वो खीच ही नहीं पागा तो इसलिए यह corner वाले hydrogen इसको खीचेगा और इसको खीचेगा तो आपको product जो बनाना है वो यह वाला यह major होगा इस case में Hoffman ही आपका major product है तो इस बात को समझना है कि अगर बलकी base होंगे या फिर आपका hydrogen एक ऐसी जगह पे फासा हुआ जहां पे और रेटी बहुत crowding है तो आपको corner वाले या less crowded वाले hydrogen को खीचना है तो I hope इस example से आपका E1, E2, Hoffman, Setup सब किलियर हो गया होगा question number 1 में आपको यह reactant और यह reagent गिवेन है product बताना always कुछ नहीं बोले तो major product बताना तो यहां पे द्यान से देखो तो यह एक bulky base होगा क्योंकि bigger group सब लगे हुआ है तो definitely यह corner वाले hydrogen को abstract करेगा वैसे भी यहां पे वही बात है right तो यहां से CL और इस carbon या इस carbon या इस carbon तीनों में से किसी से एक hydrogen अटाएंगे तो आपका क्या बन जाएगा वहां पे corner पे double bond और एक methyl तो यह major product होगे कभी-कभी नाम भी पूछ लिया जा सकता है तो यह ध्यान रखना यह क्या होगे 2-methyl-propene इस case में आप कैसे पता करेंगे तो ध्यान से देखो NaOH strong based दिया और alcohol तो यह acid based reaction होगी that means यहां पे आपको by default क्या कराना परेगा E2 क्योंकि यहीं से heat evolve होगी तो यहां इस carbon से CL और इस carbon से hydrogen आपको हटा करके क्या करना है double bond बना देना elimination reaction है यह double bond यहां रहेगा यह double bond यहां और यह तो यह major product हो जाएंगे always यह ध्यान रखना है similarly इस case में ध्यान से देखो already लिग दे RO minus K plus तो definitely यहां पे आपको फिर E2 कराना परेगा यहां पे ध्यान देना है कि यह carbon fluorine bond है और यह carbon bromine bond है तो यह easily break होगा right तो इसलिए यह जाएंगे now एक और question यहां पे है कि hydrogen किदर से निकाले यह वाला या यह वाला तो यह वाला hydrogen निकालना easy रहेगा क्योंकि जब यह hydrogen जाएंगे तो यहां पे minus आएगा और fluorine का minus आएफेक्ट से वो stabilize होगा तो इसलिए आपको double bond इधर में ही बनाना है that means fluorine के पास ही तो यह major product होगे तो अच्छा concept size में पहले चीज़ तो BR पहले गाइब होगा और second thing कि जो double bond बनेंगे वो fluorine से लगे होगे क्यों? क्योंकि वो ज़्यादा electron negative है तो वो carbonine को stabilize करेगा तो इस step से think करना है question number 4 में यह chart given है E1 का order तो E1 जैसे ही बोला तो हमने क्या बोला carbocatine बना है फिर उसका rearrangement के according ठिंग करें तो fourth में अगर आप ध्यान से देखो तो यहाँ पे carbocatine बनेगा CL जाएगा तो फिर वो यहाँ से यहाँ आ जाएगा shift हो करके तो इसके पास alpha, Hb और resonance भी है तो four सब से ज़्यादा stay उलोगा फिर second में जब यहाँ पे plus बनेगा तो वो rearrange हो करके यहाँ पे आएगा और resonance होगा तो फिर two होगा three में यहाँ पे plus बनेगा तो यहाँ पे आएगा तो only इसमें hyperconjugation होगे इसलिए फिर three होगा और last में one होगा तो इस टैप से आपको ठिंग करना है question number five में again na o me और me o h तो दियान से देखो यह alcohol और यह वही होगे alcohol में strong base डाला है तो यह बना है तो definitely यहाँ पे आपको E2 कराना है बस यह reagent से समझना परेगा alcohol में strong base डाला हुआ है कहीं पे भी alcoholic क्यों है alcoholic है नहीं है इस टैप से लिखा हुआ है तो always E2 तो E2 कराना है तो यह तो substitution हो गया तो यह दोनों होंगे नहीं और चुकि E2 कराना है तो इसमें कोई curve का time कोई rearrangement नहीं तो यहाँ पे जो carbon पर halogen है इसके बगल वाले carbon पर hydrogen है ही नहीं ध्यान से देखो तो इधर वाला hydrogen ही जाएगा एक ही possibility है तो इधर double bond बना चाहिए इसलिए कौन सा option हो जाएगा option C question number 6 में यह reactant है और यह isn't given है QH and alcohol तो again यह strong base acid में added है तो heat नहीं भी देता तो अभी आमें clear है क्या कराना परेगा E2 कराना परेगा E2 कराना है तो द्यान से देखो यह carbon का bromine और यह carbon का hydrogen यह अटा करके यहाँ पर एक double bond आएगा और similarly यह carbon का bromine और यह carbon का hydrogen हटा करके यहाँ पर double bond आएगा ऐसा मैं क्यों बना रहा हूँ द्यान से देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6 1, 2, 3, 4, 5, 6 यहाँ double bond यहाँ तो यह conjugation में आ गए यह सबस्याद है stable L की नहीं होगा यहाँ पर द्यान से देखो तो यह क्या हो गया ETO-NA that means again आपको E2 कराना है E2 कराना है तो द्यान से देखो इस कारण पर bromine है hydrogen यहाँ भी है यहाँ भी है और यहाँ भी है कौन सा लेना चाहिए तो definitely major के लिए यह वाला लेना परेगा क्योंकि यहाँ पर double bond आएगा तो वो C6 H5 क्या actually benzene तो benzene से क्या हो जाएगा वो resonance में आ जाएगा ध्यान से देखो तो आपको ऐसे बनाना परेगा इसके बगल में यह carbon है इस carbon पर एक और carbon इधर carbon है और इधर carbon है तो यहाँ पर double bond लेंगे double single double से resonance हो जाएगा तो यह major product होंगे बाकी जगा पर hydrogen आप लगा देंगे similarly यहाँ पर दियान से देखो तो tertiary buta oxide है और K है that means यह minus plus है तो again यह एक bulky base हो गया तो यहाँ पर E2 कराना है half man major होता but the thing is कि यहाँ पर और कोई possibility नहीं है इस कारण पर BR है और यहीं पर hydrogen है और कहीं पर है नहीं तो यहाँ पर आप जैसे भी सोचो तो सिर्फ क्या करना आपको यहाँ पर double bond लियाना मैं इधर ही कर दे रहा हूँ यह BR हटा देना और यह H हटा देना तो यह आपको ऐसे करना पड़ेगा अगें यहाँ पर tertiary buta hydroxide होता के की जगा ह होता तो even reaction होती बाइद आवे उससे भी फर्क नहीं परता product सेम रहता यहाँ पर तो इस बात का ध्यान रखेंगे तो यही product हो जाएगा question number 9 में यहाँ से यहाँ जाना हो तो कौन सा यूज नहीं कर सकते हैं तो ध्यान से देखो तो यह naoet etoh यह e2 के लिए best है naoh h2 heat दे दिया तो elimination reaction होगा naoh h2 और etoh base और acid है तो यहाँ भी elimination हो जागा क्योंकि यह elimination होगा तो यह nai यह sn2 करेगा तो इसलिए यह हम use नहीं कर सकते वहाँ से वहाँ जाने के लिए तो option यह हो जाएगा इस step से पूछा सकता है question number 10 में यह reactant था naome और muh possible product तो देखो possible product का मतलब क्या हो गया कि यहाँ पे जो na plus है और ome minus है तो यह एक strong base है तो e2 reaction होगी तो e2 reaction होगा तो यह आपका half man बन सकता है और यह set जब बन सकता है similarly SN2 भी हो सकता है यह SN1 भी हो सकता है तो इसलिए यह भी बन सकते है तो कहने का यह मतलब है कि always e1, e2, SN1, SN2 सारी reaction चलती है उसमें जो major होता है हम उसकी बात करते है अगर possible product पूछे तो आपको सारे तरीके से ठिंक करना इसलिए यहाँ पर option all हो जाएगा question number 11 में यह reactant given था और H plus and heat that means elimination कराना और even होगा right तो H plus है तो यहाँ से OH निकल जाएगे water के form है तो यह निकाल दो यह bond को और यहाँ पर बना दो आप plus carvokatan बन गया तो rearrangement होगा बट यहाँ पर ring expansion कराना परेगा उसके लिए trick आपको दे रखाओ एक पूरा वीडियो lecture GOC में carvokatan rearrangement पर बना हुआ है आप वहाँ जाकर कि इसको देख सकतो तो इसको one करेंगे two, three, four, five, six तो हमने बोला कि आप आप बंद करके six member का बना ले जहाँ से मन करें numbering कर दें four, five, six और two पे plus डाल दें उसके बाद यहाँ से देखें one पे एक group लगा हुआ है two पे भी एक group लगा हुआ था तो two पे एक group आप लगा दें तो यह हो जाएगा अब उसके बाद चुकि हीट है तो यहाँ से hydrogen हटाना ज़्यादा सही रहेगा क्यों क्योंकि वहाँ पे जो alkin बनेंगे वो सबसे ज़्यादा stable होंगे due to more number of alpha H तो यही आपका major product हो जाएगा question number 12 में again आप ध्यान से देखो तो dilute H2SO4 है तो यहाँ पे ध्यान देना dilute H2SO4 है मतलब H plus मिलेगा और H plus मिलेगा तो OH water के form में बाहर जाएगे तो यहाँ पे plus आजाएगा तो यह आपको हटा देना है अब यहाँ पे यह खुद एक electro file है और यह double bond nickelophile का का काम करेगा तो यह यहाँ पे attack करेंगे तो यह carbon number 1, 2, 3, 4, 5, 6 तो 1 और 6 के बीच में bond बनेगा तो आप quickly 1 और 6 का बना ले number कर दे 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब ध्यान से देखे 1 और 6 के बीच में bond बना है 6 पे जो bond break हुआ है उस पे ऐसे रहेगा और यहाँ पे आपका plus charge रहेगा उसको आद यहाँ से देखे 6, 5, 4, 3 पे double bond है 3 पे double bond है उस पे एक मिथाल है तो इस तरीके से आप कर दे चुकि dilute H2SO4 है यहाँ पे तो यहाँ पे water जो है वो attack करेगा तो यहाँ पे क्या करना पढ़ेगा आपको OH लगा देना है तो यह आपका major product हो जागा यहाँ पे alkin नहीं बनाना है क्यों क्योंकि dilute H2SO4 लिया concentrated लेते तब जाकर करके वो alkin बनता या heat लेते तो इस point सबको समझना है question number 13 में PBR 3 है और यह 1, 2 करके दे तो पहले इससे कराना फिर इससे यह सब आपको समझना है तो PBR 3 है तो SN2 तो OH हट करके क्या जाएगा BR तो first case में आपका जो product होगा वो इस type से होगा that is BR उसके बाद ध्यान से देखो कोईज alcoholic लिखा हुआ that means E2 आपको कराना है और elimination कराएंगे तो इधर वाले hydrogen को लेंगे यहां पर आपको double bond बनाना है ऐसा क्यों किया क्योंकि double single double से resonance हो जाएंगे तो यही आपका major product होगा तो ऐसे आपको think करना है question number 14 में ease of dehydration पूछा that means water को हटा करके that means OH को as a form of water हटा करके आपको दिखना है कि कौन जाधा stable हो रहा है क्योंकि यह आठेगा तो यहां पर double bond आएंगे और यह aromatic बन जाएगा aromatic highly stable होते हैं तो सबसे जाधा 2 हो जाएगा यह तो जाएगा ही नहीं क्योंकि यहां पर partial double bond character है due to resonance तो यह सबसे पीछे आएंगे again यह जाएगा तो यहां पर double bond आएंगे right यह आड जाएगा तो यह again resonance होगा but aromatic नहीं है right तो इसलिए 2 के बाद 3 आ जाएगा यहां पर इसके जाने से just alkene बनेंगे right और alpha H इससे कम होगा और resonance भी नहीं है तो इसलिए 4 आएगा और last में 1 आएगा तो ease of dehydration का order इस step से हो जाएगे now जाते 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 ज्यान की बात और that is very important कहीं पर word लिखा हो dehydrohalogenation de word जहां पर लिखा है इसका मतलब कि बाहर होना है out होना है और hydrohalogen that means hydrogen और halogen को बाहर करते हैं जो generally even E2 में होता है और इससे आपको product क्या मिलता है alkene तो यह one of the method of preparation of alkene that is dehydrohalogenation hydrocarbonate आप यहीं परते हो next is dehydration dehydration मतलब D मतलब अगें बाहर जाना hydration मतलब water तो इस case में water बाहर जाते हैं that means alcohol के case में यह reaction होती है again even reaction होती है और इस case में भी आपको product alkene मिलता है वैसी होता है एक dehydrogenation right तो D मतलब अगें बाहर जाना halogenation मतलब halogen तो दोनों बाहर जाने वाले halogen होते हैं again even E2 में होता है और यहां से भी alkene मिलता है तो यह सब method of preparation of alkene मा जाते हैं जो यहां पर हमने discuss किया है एक word होता है regio selective तो यहां पर बच्चे confuse रहते हैं उसको clearly समझे हो regio selective मतलब region पे area पर depend करने वाले तो जैसे यहां पर E2 जो होता है वो regio selective होता है क्यों? क्योंकि इस कारण पर bromine है तो यहां से भी hydrogen जा सकता और यहां से भी यहां से जो जाएगा वो ज़्यादा बेटर है क्योंकि यहां पर double bond आएगे और वो set जफ होगा ज्यादा measure होगा और इधर वाले half man होगे तो इसलिए ये E2 Elimination जो वो Regio Selective कर लाते हैं क्योंकि वो कौन से Hydrogen Eliminate हो रहे हैं उस पे depend करता है वैसे ही एक word होता है Estereo Selective Estereo Selective का क्या मतलब है उसको भी एक example समझाए जैसे यहाँ पे एक reactant लिया और alcoholic QH इस steps आपको दे दे तो आप क्या product बनाएंगे तो इसका trick मैंने आपको दे रखा है reaction of alkene में addition of alkene में वहाँ जाकर आप देख सकतो मैंने आपको बता है कि alcoholic QH लोगे तो E2 Elimination होगा और ये एक anti-elimination है anti है मतलब ये minus है right तो that means क्या होगा ये minus है that means ये minus है तो आपको alkene कौन सा बनाना है वो कैसे आप करेंगे तो ये minus है और इधर ध्यान से देखो तो जो CL और H है वो opposite side में right एक carbon से CL और एक carbon से H तो ये opposite में है तो ये भी minus में है तो ये खुद minus है तो इधर क्या होना चाहिए plus plus बोले तो cis वाला आपको alkene बनाना पढ़ेगा तभी plus minus माइनस होंगे इस type का आपको trick दे रखाओ तो cis वाला alkene का मतलब क्या होगा ये carbon double bond दियान से देखो तो इस carbon पे एक H बचेगा और एक M E तो ये M E और ये H लिख दिया इस carbon पे M E और E T है लेकिन हमें बनाना है कौन सा cis तो cis बनाने का अतलब M E को इस साइड रखेंगे तभी cis होगा तो ये बनाना आपको इसकी सर ये तो trick हुआ actual में कैसे करेंगे अगर नहीं सौंज मारा है तो तो दियान से देखो ये चीजें है तो ये आपका fischer projection है इससे इसको new man में लियाना है और by default fischer का new man eclipse होता है तो ये carbon और ये carbon तो एक back carbon होगे एक front carbon राइट इस carbon पे M E H C L है जैसे दिखरा दिखा दो M E H C L इस carbon पे भी M E उसके back में कर देना राइट और इधर में H है इधर में E T तो वो दिखा दिया उसके बाद आपको क्या करना है चुकि anti-animination होता है अभी यहाँ पे C L है तो इसके anti पे हट देना चीए इसलिए इसको 60 डिग्री सामने rotate कर दिया तो यह आप कर सकते हैं तो अब H और C L anti पे आगे तो यह हटा देंगे तो यह बचेगा अब ध्यान से देखो यह carbon और यह back वाला जो carbon है circle वाला इनके बीच double bond है यह 2 M E pass में और H E T pass में तो दियान से देखो तो यह बन जाएगा cis तो वह हमने बोला चुकिए हमारा tree के आई था cis, sin या meso को मैंने plus माना था trans, anti या racemic को minus तो इस टाप के जतने भी question आएंगे बेटा आप 10 second के अंदर में कर लोगे इतना fast को भी भी नहीं कर सकता दियान से देखो मैंने कैसे लगा जा alcoholic को anti elimination यह खुद minus है यहाँ पे HCL opposite side में तो यह minus है तो इधर कौन लेना परेगा तो इधर plus वाला तभी minus plus minus मिलेंगे अगर suppose करो कि यह HB इसी side होता तो यह खुद क्या हो जाता पलस यह तो minus है तो यह plus का वो सकता था जब यह minus फिर हम ट्रांस वाला लेते तो यह बहुत अच्छा कंसेप्ट है और इसी को बोलते है stereo selective कि एक particular वाले से ही यह मिलेगा sis वाले से ही मिल सकता ट्रांस वाले सेने तो stereo selective हो गए और एक होता है stereo specific तो इसका क्या मतलब है कि जो bromine जैसे यहाँ पे है तो यह upside में है तो hydrogen downside में होना चाहिए right क्योंकि anti elimination होता है तो एक दूसरे पर anti होना चाहिए अभी यह दोनो upside में तो यहाँ पी यह reaction नहीं होगी अगर यह hydrogen downside मोता तब यह reaction होती तो इसको बोलते है stereo specific तो E2 reaction region selective है stereo selective and stereo specific है और तीनों को अच्छे से समझाया तो I hope मेरा यह परियास अब को पसंद आया होगा इस पे बेस्ड आप सारे प्रॉलम को कर सकते हो और अगर यह मेरा वीडियो लेक्चर आपको अच्छा लगा तो इसको मेक्जम लोगों में share कीजिए Thank you Hello everyone कसा काया है आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे organic chemistry में oxidation के बारे में and जो tricks and concept दोंगा उससे आप इस पे बेज़ दाने वाले किसी प्रॉलम को बहुत इजली कर लोगे तो ध्यान से देखो oxidation हमें alcohol का कराना है aldehyde का कराना and LKN का कराना alcohol means what जिस carbon के साथ OH group attach होना चाहिए वो carbon SP3 hybridize होना चाहिए ध्यान से सुने मेरी बात जिस carbon के साथ OH group attach होंगे वो carbon SP3 hybridize होना चाहिए इसलिए ये carbon के जो rest 3 bond है इधर either carbon हो सकते है या hydrogen carbon या hydrogen carbon या hydrogen हो सकते है that means इसकी hybridization SP3 होना चाहिए और इससे एक OH group attach होना चाहिए तो इसका हमें कराना है aldehyde तो आपको मालूम है C double bond O और ये H fix हो गया carbon के 3 bond fix हो गया तो इधर जो एक bond बनेगा either carbon से attach होंगे या फिर hydrogen से इसलिए उस carbon के हावडर्शन SP2 होगी और LKN में aliphatic का कराना हमे aliphatic in the sense SP3 वाले carbon होंगे और aromatic का कराना aromatic का भी sense यहाँ पर यह है उससे जो direct carbon attach होंगे वो वाले side chain oxidation इसको बोलते है again इसका भी hydration SP3 होना चाहिए तो पहले क्या क्या होना चाहिए वो clear होना चाहिए आपको now trick का जो point है that is very very simple and very important आगे मैं use करूंगा कभी भी एक carbon पे ध्यान दे एक ही carbon पे 2 OH ग्रूप होंगे तो उस case में water आपको बाहर कर देना है क्यों एक ही carbon पे 2 OH ग्रूप unstable होते हैं क्यों क्योंकि इसके पास भी lone pair इसके पास भी lone pair तो बहुत जादा repulsion होगा unstable रहेगा इसलिए water बाहर कर देंगे 1 से H, 1 से OH तो क्या बन जागा C double bond हो तो यह बन जागा इस point का आप ध्यान में रखना आगे मैं बहुत बार यूज़ करने वाला हूँ उसको point को लिखा मैंने कि हर एक carbon पे each carbon can contain maximum 1 OH ग्रूप एक carbon पे 1 OH हो सकता है एक से जाद होगा तो water आपको बाहर निकाल देना है उसको एक और example समझाए कि जैसे यहाँ पे ध्यान से देखो तो यह एक ही carbon पे 2 OH ग्रूप आगे तो water बाहर कर देंगे तो यह बन जागा बट यहाँ पे भी 2 OH है बट अलग-अलग carbon पे ध्यान दो अलग-अलग carbon पे तो इस carbon पे 1 OH है that is okay एक ही carbon पे होगा तो आपको निकाल देना है तो इसमें oxidizing agent क्या-क्या use करेंगे very important एक होता है mild oxidizing agent that means न तो यह ज़्यादा strong है नहीं ज़्यादा weak है कौन-कौन है तो fix है बस एतना ही ध्यान में रखना है CRO3 chromium के oxide in presence of anhydrous medium and hydrous मतलब water वेगरा या acid या base कोई ये medium नहीं होना चाहिए right दूसरा होता है pyridine in presence of HCL कोई भी acidic medium and CRO3 द्यान देना इन दोनों में difference है pyridine in presence of HCL and CRO3 तो इसको बोलते है pyridine chlorochromate short form में PCC भी लिखा हो सकता है रोपे तो ये ध्यान देना वैसे ही इसका बड़ा भाई है pyridine dichromate PDC तो ध्यान से देखो अगर कहीं पे भी pyridine वर्ड आ गया है तो वो mild oxidizing isn't हो जागा in case of chromium के case में ये सब chromium के oxide है and copper in presence of heat दे तो ये भी एक mild oxidizing isn't है temperature आपको याद रखनी जो उतनी है बस समझाने के लिए 573 Kelvin तक होता है तो ये हैं आपके mild oxidizing isn't वैसे ही strong oxidizing isn't कोन है तो strong में KmNO4 again D block के oxide manganese के oxide होगे KmNO4 in presence of acidic medium हो तो भी basic medium हो तो भी neutral medium हो तो भी alcohol के case में ये तीनों medium में ही strong का काम करता है similarly K2Cr2O7 potassium dichromate in presence of acidic medium only ये सिर्फ acidic medium में वर करता है तो ये भी एक strong oxidizing isn't है वैसे ही CRO3 ध्यान देना again chromium के oxide है but in presence of acidic medium है यहाँ पर ये anhydrous था यहाँ पर acidic medium है अगर acidic medium होगा तो फिर ये strong oxidizing isn't होगे और इसका special name है Jones reagent तो ये आपको पहले clear on चाहिए कि कौन mild है कौन strong है इसका क्या use है मैं बताता हूँ भी सबसे पहले degree of alcohol को आपको देखना है कि alcohol केतने degree का है 1 degree का है 2 degree का है या 3 degree का है degree of alcohol पहचानना बहुत इसी है जिस carbon से OH attach है OH जिस carbon से attach है वो carbon एक ही carbon से attach होना चाहिए तो 1 degree बोलेंगे या फिर एक भी carbon से नहों तो भी 1 degree बोलेंगे OH जिस carbon से attach है वो carbon 2 carbon से अगर attach होगा तो 2 degree alcohol बोलेंगे तो अगर आपने 1 degree alcohol लिया और mild oxidizing isn't used किया तो in that case aldehyde बनेगा आपका product ध्यान देना very important trick का पांट यही है अगर 1 degree alcohol है mild वाला लिया इन में से कोई भी लिया तो आपको क्या बनाना aldehyde 1 degree है strong लिया strong मतलब इन में से कोई लिया तो क्या बनाना आपको acid acid बोले तो seed all bond OOH group आपको लगाना similarly अगर 2 degree है तो mild हो या strong हो doesn't matter 2 degree में सम में ketone बनेगा ध्यान देना सम में ketone बन जाएंगे 3 degree में important point है 3 degree में mild होगा तो कोई reaction नहीं कोई effect नहीं यह वाले होंगे तो भी आप कह सकते हैं कि कोई effect नहीं क्यों क्योंकि और ज़्यादा temperature और pressure की requirement होती है तो generally reaction नहीं होती है और अगर कराना ही होगा तो mixture of acid मिलेंगे जिसका मैं एक example लगके समझाऊंगा तो 3 degree में reaction जब वो rare है 1 degree में mild होगा तो aldehyde, strong होगा तो acid 2 degree में mild हो या strong ketone यही 99% पूछे जाएंगे 3 degree में पूछा नहीं जाता अगर पूछा भी जाएगा तो कैसे करना है तो mild से तो कोई effect नहीं strong में mixture of acid बनाना है अभी मैं example से समझाता हूँ तो यह पूड़ा आपको point clear होना चाहिए now 1 degree alcohol में कैसे 1 degree होबा जिस carbon से OH attach है वो carbon एक ही carbon से है क्योंकि बाकी 2 hydrogen हो गए तो ऐसे पैचान सकते हो तो यह 1 degree alcohol है तो mild लेंगे तो क्या करना है mild के case में शरीफ एक ही hydrogen को जिस carbon से OH attach है उस carbon के एक ही hydrogen को OH में convert करना है यह trick का point है तो दियान से देखो mild कौन सा अभी बता दिया तो mild में आप क्या करेंगे एक ही ह को OH में convert क्या यह वह वाला point हो गया एक करन पे 2H है water bar कर देंगे तो क्या बन जाएगा aldehyde तो इसलिए 1 degree में aldehyde बनाना आपको अगर strong लेंगे तो strong के case में क्या करना है वो दोनों H को OH में कर देना है यह trick का point है तो दियान से देखो दोनों H को OH में हमने कर दिया again एक करण पे 2 OH या 2 से ज़्यादा हो गए तो एक water bar कर दिया तो आब एक ही OH बचा एक करण पे 1 OH हो सकता है तो इसलिए कौन सा बन गया यह acid बन गया तो इसलिए हमने लिखा था 1 degree alcohol mild होगा तो aldehyde 1 degree alcohol strong होगे तो acid कैसे करना है उसका trick यहाँ पे आपको बता दिया है अब यहाँ पे एक जो important point है कि अगर double bond वेगरा हो गए तो क्या करना है तो ध्यान से देखो अगर mild oxidizing isn't है double bond है तो उसको कुछ effect नहीं करना है श्रीफ यह वाला चुकि यहाँ पे carbon carbon बनाएगा दो ही bond है तो दो hydrogen होगे तो इसना अतलब यह 1 degree alcohol होगे तो aldehyde बना करके आपको छोड़ देना एक हेच को OH करके water बाहर निकल देना mild के case में strong के case में क्या होगा यह तो oxidize होंगे ही double bond भी oxidize होंगे जिसके बारे में और ready मैं एक video lecture में discuss कर रखाऊं तो इस case में क्या होगा यह दोनो हेच OH में जाएंगे तो c double bond OH बनेगा और चुकि strong है तो यह double bond को break कर देना आपको बता रखाऊंँ इधर भी oxygen देना इधर भी oxygen देना इसके पास hydrogen है हेच तो उसको OH करना पड़ेगा इधर भी हेच है तो उसको OH करना पड़ेगा तो एक यह वाला fragment हो गया यह वाला part तो देखो CH3 और यह क्या जाएगा C-doll bond OH तो एक तो यह मिलेगा CH3 C-doll bond OH दूसरा देखो इस करवन पर C-doll bond OH इस करवन पर C-doll bond OH तो यह मिल जाएगे oxalic acid तो यह point को ध्यान से समझ लेना for 1 degree alcohol now 2 degree के case में कैसे जिस करवन पर OH attach है वो करवन 2 करवन से टर्च है या फिर उस करवन के पास एक hydrogen है तो यह 2 degree alcohol होगा तो 2 degree alcohol का case में चाहे आप mild oxidizing agent लो या फिर strong लो doesn't matter हर case में आपको ketone बनाना है that means करना है क्या है इस H को सिरिफ OH में convert कर देना है और 1 करवन पर 2 H हो गया तो water bar चला जाएगा तो आपको क्या मिल जाएगा ketone तो यह है trick का point now some of the example लिए द्यान से समझो जैसे यहाँ पे तो यह clear हो गया कि यह 1 degree alcohol है CRO3 and hydrous लिखा है तो आपको क्या करना परएगा फिर mild है यह तो आपको aldehyde बनाना परएगा तो CH3, CH2 यहाँ पे C-doll bond OH आजाएगा तो आपको यहाँ पे यह aldehyde बना देना है त्यान दो एक carbon, दो carbon, तीन carbon पे OH है तो 1, 2, तीसरे carbon पे एक OH था एक जो हैच था उसको OH में convert करना और एक हैच रह जाएगा वह हैच है और water bar करके ऐसे कर देना similarly इस case में copper and heat again mild oxidizing agent है alcohol आपका 1 degree है तो आपको क्या करना परेगा आपको मालूम है यहाँ पे जो carbon है उस पे आपका हेच रह जाएगा क्योंकि यह carbon पे जो OH है और 2 hydrogen थे तो एक hydrogen को OH करके water bar कर देना तो यह product बन जाएगा दियान से समझते बें चलो question number 3 में यहाँ पे double bond है और PCC या PDC ले रहे या copper heat कुछ भी लिए होते यह सब mild है double bond को effect नहीं करेंगे और यह 1 degree alcohol है तो अगर अलडियाइड बनाना है तो क्या जागा CH2 double bond CH और इस करण पे C double bond OH अलडियाड देंगे तो दियान से समझते लो सब example लेकर के मैं clear कर रहा हूँ अब यहाँ पे यह जो alcohol हो गया वो 2 degree हो गया क्यों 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 क्योंकि जिस करण पे वोच है वो 2 करण साट है तो इसके पास एक hydrogen होगा copper heat ले लो PCC mild वाले जो भी ले लो तो इस हेच को OH करना है या strong भी होता है तो इस हेच को OH एक करण पे दो अच्छा water bar कर देना है तो आपको क्या बन जाएगा ketone तो यह product बना देना आपको अब यहाँ पे ध्यान से देखो तो यह 1 degree alcohol है क्या मैंनों 4 ले लिया है या CRO3 in presence of H plus यहाँ पे anhydrous नहीं है या K2 यह सब strong वाले है तो strong वाले हैं तभी बताया कि इसके सारे hydrogen दोनों hydrogen को OH में convert करेंगे फिर water बाहर जाएगा तो इस case में आपको क्या मिल जाएगा acid मिल जाएगा 1 carbon, 2 carbon, 3 carbon पर यह होना है 1, 2, 3 पर यह है तो acid मिल जाएगे तो यह है 1 degree, 2 degree के लिए 3 degree के लिए कैसे करना है अभी मैं बताता हूँ 3 degree alcohol कैसे हुआ क्योंकि जिस carbon पर होएच है वो carbon, 3 carbon साट है जह है तो यह 3 degree है copper और heat के presence में very important है याद रखना इस case में क्या हो जाता है actually में elimination हो जाता है कौन से reaction हो जाती है elimination reaction और आपको क्या मिलेंगे alkene तो यहाँ पर जो OH है इसके बगल वाले carbon इससे आप hydrogen लेकर के water बाहर कर देना है या फिर यहाँ से भी ले सकते हैं बगल वाले carbon से या फिर यहाँ से भी ले सकते हैं तो यह दोनों तो सेम है चाहिए hydrogen लो या यह hydrogen तो एक product आपको कैसा बन जाएगा double bond यह वाले और दूसरा कौन सा बनेगा अगर यह वाला hydrogen हटाएंगे तो ध्यान से देखो यह वाले इन में कौन measure होगा तो एलकीन के stability से hyperconjugation से यहाँ पे ज़्यादा alpha H है 3, 3, 6 और 9 alpha H है तो इसलिए यह major product होंगे यह minor होंगे तो यह very important है अभी भी 3 degree alcohol की reaction over heated copper ऐसा word यूज कर सकता है तो heated copper के साथ अगर 3 degree alcohol की reaction कराओगे तो elimination हो जाएगा जिस करण पे OH होगा इलकीन बना देना और कौन measure होगा वो आपको समझा दिया हूँ सिम्रेलिए अगर 3 degree alcohol है KmO4 है K2CR2 है strong है तो no reaction बहुत ज़्यादा temperature pressure अगर आप दोगे तब जाकर के reaction होती है इसलिए यह पूछा ही नहीं जाएगा या फिर generally normal condition में no reaction बहुत ज़्यादा temperature pressure देंगे तब mixture of acid बनेगा यहाँ से bond break होकर करके seed wall bond होच carbon carbon bond break करना पड़ जाएगा तो वो rare होती है इसलिए आप बोलेंगे no reaction for example जैसे यहाँ पे copper and heat है तो again हो जाएगा but यह 3 degree है तो यह carbon पे होच है तो इधर भी hydrogen है यह double bond plus एक यह वाले तो यह ज़्यादा measure होगा क्यों क्योंकि इसमें alpha heat ज़्यादा है तो इस तरीके से करना है but यह 3 degree का chemical force है तो आप क्या बोल देंगे no reaction now ज्यान की बात और that is very important ज्यान से देखो यह 1 degree alcohol होगा copper heat है तो aldehyde तो बनाएंगे तो करना है कि आपको oxygen का एक hydrogen और carbon का एक hydrogen यह H2 के firm में यहाँ पे बाहर करना है ध्यान दे है H2O नहीं H2 के firm में बाहर करना है तो यह HH चले जाएंगे तो क्या बन जाएगा CH3 यह C2 bond O और H रह जाएगा aldehyde बन जाएगा तो इसलिए यहाँ पे क्या बोलेंगे इसको dehydrogenation name पे ध्यान देना D मतलब बाहर निकारना hydrogenation मतलब hydrogen यहाँ पे बाहर जाता है यह important point है ध्यान देना वैसे यह again 2 degree alcohol है copper heat है तो again oxygen का यह H और carbon का यह H hydrogen के form में चला जाएगा तो यह भी dehydrogenation यह और बन क्या जाएगा आपका ketone बन जाएगा right तो यहाँ पे C-doll bond हो CH3 ketone बन जाएगे but in case of 3 degree alcohol copper heat है तो elimination होता है elimination में क्या होगा यह पुरा OH जाएगा एक और इस carbon का यहाँ पे carbon सेम ही है तो एक hydrogen जाएगा तो water बाहर जाएगा तो इसलिए इसको क्या बोलेंगे dehydration तो पूछा जा सकता है overheated copper 1 degree 2 degree alcohol होता है तो dehydrogenation reaction होती है 3 degree होता है तो dehydration क्योंकि water जाता है तो यह ध्यान रखना और इस case में आपका CH3 C-doll bond CH2 CH3 alkene बन जाएगा तो यह पांट जान रखना है वैसी ही again एक important point है phenol तो phenol की reaction अगर strong oxidizing agent like chemo4 K2Cr2O7 इन सब से अगर कराऊगे तो benzoquinone मिल जाएगा that means यह वाला double bond को shift कर दाना इधर यह इसको इधर shift कर दाना और इधर वाला double bond O कर देना है जो यहाँ पर बनाएगा तो important है यह शरिफ strong होगा तभी ऐसा होगा otherwise weak या mild में नहीं होगा और अगर zinc वेगरा ले लिए zinc dust तो यह O को zinc खा जाएगा ZNO बन जाएगा तो शरिफ benzene मिल जाएगा तो यह ज्यान के बाद बहुत important है पूछे जाते हैं ध्यान रखना next oxidation of alkane तो alkane में ध्यान से देखो अगर aliphatic होगा तो वो जो hydrogen होना चाहिए वो 3 degree वाले carbon set होना चाहिए तब ही होगा जैसे यहाँ पर यह जो hydrogen है वो 3 degree वाले एक हो गया क्यों कि जिस carbon set है वो carbon 3 carbon set है तो आप strong oxidizing agent like k-4 या k-2Cr2O7 यह सब यूज करेंगे तो यह h को oh कर देना alcohol मिल जाएगा ध्यान दे जब 3 degree होगा तो 2 degree वाले होंगे 1 degree तो no reaction जैसे for example यहाँ पर तो यह 1 degree वाला यह 2 degree वाले है 2 degree यह 1 degree तो इस case में very very important side chain oxidation और यह कई बार पूछा जाता है benzene से जो carbon attach है उसके पास कम से कम एक hydrogen होना चाहिए तभी यह होगा definitely फिर यह sp3 होगा right alkane की बात कर रहा हम तो अगर benzene से जो carbon attach है उसके पास कम से कम ध्यान दे अट least एक hydrogen होगा तभी होगा strong oxidizing agent like KNO4 या K2C807 यूज करेंगे तो कुछ नहीं करना आपको यह C double bond OH कर देना है बाकी सबको बाहर कर देना है तो benzoic acid बन जाएगा for example जैसे यहाँ पे तो benzene के बगल में carbon है इस carbon पे by the way 2 hydrogen है भी KNO4 in presence of acidic medium लेंगे तो यह सबको आटा देना बस यह कारण पे C double bond OH कर देना है बागी का क्या हुआ वो by product है उससे मतलब नहीं है यह बन जाएगा आपका यह important है वैसे यहाँ पे द्यान से देखो तो again इस कारण पे तो 3-3 hydrogen है इस पे भी है तो ऐसे केस में फिर क्या करोगे आप दोनों जागा C double bond OH कर देना है और कैसे हुआ तो very easy यहाँ पे 3 H थे right वैसे ही सो सकतो H को OH करेंगे OH करेंगे OH कर देंगे और एक करन पे 2 H unstable तो water आप जब बाहर करोगे तो वही आजागा ऐसे आप ठिंक कर सकतो similarly यहाँ पे ध्यान से देखो तो again यह side chain oxidation हो जाएगा यह जो carbon है इसके पास by the way एक hydrogen बचा है तो फिर आपका reaction हो जाएगा और कुछ नहीं करना बस C double bond OH कर देना है इस carbon को पकरना बागी को हटा देना तो this is called side chain oxidation अगर इस case में सब जो ऐसा होता तो फिर reaction जल्दी नहीं होती very drastic condition में होगा normal condition में यह reaction नहीं होगी ग्यान की बात और that is very important कि अगर toluene अगर आपने लिया that means benzene पे अगर CS3 group है जिसको बोलते हैं toluene और mild oxidizing agent देंगे तो क्या करना है aldehyde बनाना है तो जैसे इस case में आपको क्या करना परेगा जो benzene है as it is इस carbon पे जो 3 hydrogen थे उसमें से 2 hydrogen को OH में convert करके water bar कर देंगे तो seed all bond OH यह बन जाएगा aldehyde इसको बोलते हैं itard reaction जिसके बारे में already मैं tricks दे रखाऊ name reaction में वैसे ही अगर यह ले in presence of anhydride तो भी आपको यही product बनाना है तो यह सब mild oxidizing के देट बनाते हैं next अगर light in presence of chlorine हो तो सबसे पहले आपको क्या कराना परेगा photo halogenation that means यह वाले कारण पे जो 2 hydrogen है उसको CL से replace कर देना है और फिर चुकी यहां पे water दिया है तो hydrolysis तो बता रखाऊ less को more, more को less chlorine more electron negative है तो इसको H, इसको OH फिर यह bond पेर कर के इसको H, इसको OH तो क्या होगी अगर आप ध्यान से देखो तो तो आप ऐसे think कर सकतो इस कारण पे 2 OH आगे water को आपको बाहर कर देना है तो फिर से क्या मिल जागा आपको aldehyde तो यह तीनों से ही benzaldehyde मिलेंगे important है mild oxidizing agent के रूप में now next oxidation of aldehyde right तो यह aldehyde होगी आपका तो aldehyde के लिए बहुत सारे agent यूज़ कर सकते हैं जैसे K-NO4 in presence of H+, strong oxidizing agent या K2CR2O7 in presence of H+, ये भी यूज़ कर सकते हैं या सिरिफ nitric acid लिख दे क्योंकि nitrogen यहाँ पर plus 5 में है तो ये भी oxidizing agent का काम करेगा AG NH3 hole 2 उस पर plus 4 that means silver यहाँ पर plus 1 में होना चाहिए जिसको बोलते हैं tolling 3 agent इसके बारे में एक video lecture बना रखे हैं right test से related वैसे ही failing test वाले copper plus 2 aquas active होते हैं तो इन सब case में आपको क्या करना है aldehyde को acid में convert कर देना है that means sum में product क्या होगे CH3, CH2, CHC double bond ये जो H था आपका उसको OH कर देना है तो ये बन जाएगा आपका अगर basic medium होगा तो ये H हटा करकर करके शिरिफ आपको anion form में रखना acidic medium लोगे तो फिर ये बन जाएगे तो हर case में acid बन जाएगा ये धियान रखना है शिरिफ एक important point है जो failing test में बता रखना हूँ अगर benzyl dehyde लेंगे तो कोई reaction नहीं होगा किस से? शिरिफ failing वाले से बाकी सबसे होगा तो clearly समझ लेना कि अगर aldehyde होगे तो sub case में acid मिलेगा in case of benzyl dehyde benzyl dehyde के case में ये वाले case में failing test नहीं देगा बाकी सम्में हो जाएगे आपको acid बनाना है तो I hope मेरा ये परियास आपको पसंद आया होगा बेटा ये जो oxidation वाले हैं जिसमें हमने alcohol, alkane और aldehyde को discuss किया very important है कई बार इस पर best question आये है जो concept समझाया होग जो reason दिया हो बस उतना ही ध्यान रखना है उससे बाहर कुछ नहीं है इस पर best बहुत सारे problem आप PYQ के easily कर सकतो Thank you Hello everyone, कसका आए आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे aldol या aldol condensation के बारे में जो tricks and concept दूँगा उससे आप इस reaction के reactant को reactant को easily पहचान जाएंगे and इसके product को without mechanism आप बना सकते हैं तो कैसे ध्यान से देखे अगर reactant या substrate के बारे में बात करें तो it's very simple aldehyde या ketone होना चाहिए functional group having alpha H तो that means जिस carbon पे C double bond O होगा उसके बगल वाले carbon either side अगर hydrogen होगा तो aldehyde हो जाएगा और अगर carbon होगा तो ketone हो जाएंगे तो aldehyde या ketone having alpha H तो जिस carbon पे C double bond हो है उसके बगल वाले carbon को हम बोलेंगे alpha carbon but the condition is कि उसकी hydrogen क्या होने चाहिए SP3 that means ये चारो के चारो bond इसके single होने चाहिए और इसके पास at least one hydrogen होना चाहिए कम से कम एक होना चाहिए ज्यादा से ज्यादा यूनो 3 हो सकता है तो ये हो गया आपका reactant या substrate जो required है aldol या aldol condensation के लिए for example जैसे क्या यहाँ पे होगा तो C double bond O है right right side में H है तो ये aldehyde हो गया तो इधर तो है ये ने alpha hydrogen ये carbon आपका alpha carbon हुआ SP3 hydrogen है और hydrogen इसके पास by the way 2 है तो ये aldol condensation शो करेंगे या aldol शो करेगा वैसे अगर मैं इसको चेक करूँ तो C double bond O आगया इसके इधर भी carbon है इधर भी carbon है तो दोनों साइड ले सकते हैं यहाँ पे भी by the way hydrogen है और SP3 है यहाँ पे भी hydrogen है और SP3 है तो ये भी शो करेंगे क्या ये शो करेगा तो C double bond O है इधर तो hydrogen हो गया जबकि carbon चाहिए पहले इधर ये carbon तो है बट इसके hydration आप दे सकते हो SP2 है और by the way यहाँ पे hydrogen भी नहीं तो ये aldol show नहीं करेगा सिमिरली अगर मैं इसमें देखूँ तो C double bond O है राइट साइट में तो hydrogen ये सिरिफ carbon है ये इधर carbon था SP3 है भी है बट ये methyl group है तो यहाँ पे hydrogen है ये नहीं तो ये भी नहीं शो करेगा तो पहले आपको reactant या substrate के लिए हो गया reagent very simple है basic medium आपको लेना है reagent जो होना चाहिए वो basic या alkaline medium होना चाहिए इसको देने के different तरीक हो सकते हैं इसलिए मैंने यहाँ पे list किया है कोई भी base देदेगा जैसे NOH, QH कोई भी metal का hydroxide देदे आपको या फिर OH-Aquas लिख दे या फिर NOH water लिख दे तो जो strong होंगे वो जीता है इसलिए solution कैसा हो जाएगा basic जैसे Na2CO3 एक example हमने दिया है K2CO3, there are so many आपको पैचान जाना basic medium create करना है RO- water, alcohol से हटा करके दे, तो वहाँ पे भी हो सकता है या dilute NOH, dilute QH तो यह overall कहने आतलब कि basic medium होना चाहिए इसका reason, clear है product क्या बनाना है, तो वो भी very simple है अगर heat नहीं given है arrow पे, ध्यान दे, अगर heat नहीं given है तो आपको aldol स्री product बनाना है, what do you mean why aldol जिस कारवन पे seed well bond O होगा, उसके बगल वाले कारवन को alpha और उसके बगल वाले को beta बोलते है, right, तो beta पे OH होगा, और यह aldehyde या ketone, अगर यहां पे H बात aldehyde, कारवन होगा तो ketone इसलिए इसका नाम परा aldol ध्यान रहे, ऐसा नहीं कि सिर्फ aldehyde होगे, यह common name है ketone भी होगा, तो भी उसको aldol ही बोल देते हैं, तो question H की कैसे product आप predict करेंगे तो जिस कारवन पर C double bond O रखोगे, उसके बगल वाले कारवन को alpha, उसके बगल वाले कारवन को beta तो beta पे आपको OH होना चाहिए, with respect to C double bond O, with respect to C double bond O के respect में, beta पर OH होना चाहिए तो aldol product बनाएंगे और कब बनाएंगे जब कोई heat नहीं given होगा अगर heat दे दिया, आपको इस type से sign में या leak दिया तो उस case में आपको water को बाहर करना है और कैसे water को बाहर करेंगे तो alpha से h ले लेंगे आप और beta से OH water बाहर कर देंगे और alpha, beta की बीच क्या बन जागा, double bond इसलिए इसका नाम हो जागा, aldol condensation condensation मतलब क्या हो गया water बाहर चला गया, condense हो गया तो इसलिए इसका नाम हो जागा alpha, beta, unsaturated, aldehydea ketone तो प्रोड़क्ट आप इसलिए पैचान लोगे जिस कारवन पे C double bond होगा उसके बगल वाले कारवन को alpha उसके बगल वाले को beta तो इनके बेच, double bond होना चाहिए product में एतना चीज fix है बाकी चीज़ें होंगी वो ठीक है एतना होना चाहिए, double, single, double resonance भी हो रहा है, तो यह होगा ही यह कब बनाएंगे, जब heat given होगा condensation, और यह कब बनाएंगे जब heat नहीं given होगा, तो twice versa, जब यह double bond को बिले करके beta पे OH करना है, तो यह आपको हमने reactant, reagent and product identify करना सिखा दिया, अब हम trick की बात करते हैं कि कैसे without mechanism आप product draw करेंगे नाउ, वो tricks या concept जिसके लिए रफी सर जाने जाते हैं तो ध्यान से देखो, tricks का point क्या है कि आपको always reactivity aldehyde की ज़्यादा होगी ketone से, इस बात का ध्यान रखना aldehyde always ज़्यादा reactive होँगे ketone से, second thing कि आप reactivity को और कैसे पैचान सकते हैं, अगर same aldehyde हो या ketone हो तो, तो C double bond हो तो fix है, उसके बगल वाले कारवन पर जाना है, अगर उस पे minus I या minus M group होँगे, तो reactivity increase हो जाएगी, और अगर plus M या plus I group होँगे, that is methyl group होँगे, तो फिर reactivity कम हो जाएगी, उसी को मैंने यहाँ पे एक point से समझाया है, कि यह C double bond O है, तो यह कैसे break हो जाएगे, plus में और minus में more electron negative पे negative, और less electron negative पे positive, अब हम क्या चाहते है, reactivity बढ़ाने के लिए carbon पे जादा से जादा positive charge increase होना चाहिए, तो positive increase होगा, तो reactivity increase होगा, इसलिए इससे जो group लगे होने चाहिए, वो कैसे electron को खीचने वाले, तभी positive increase होगा, इसलिए minus M या minus I reactivity को increase कराते हैं, plus M या plus I reactivity को decrease कराते हैं, जैसे for example, इसमें पूछा जाए, सबसे जादा reactive कोन है, तो ध्यान से देखो, यह aldehyde है, यह ketone है, again यह aldehyde है, बट इस aldehyde में alpha carbon पे, यह group जो है minus I group है, इसलिए सबसे ज़्यादा आपका reactive 3 होगा, उसको अज aldehyde ketone में fix है, aldehyde आ गयाएंगे, तो 1 होगा और last में फिर आपका ketone होगा, reactivity order में, इसका क्या use है, अभी मैं समझाता हूँ, एक point का ध्यान रखना, अगर सिरिफ एक ही alpha H होंगे, तो उस case में सिरिफ aldol product मिलेगा, aldol condensation ने मिल सकता, क्योंकि condensation होने के लिए water को बाहर जाना है, तो उसके लिए minimum 2 hydrogen चाहिए, इसलिए अगर एक ही alpha H है, तो aldehyde ketone बनाएंगे, नाओ ये reactivity क्यों समझाया, क्योंकि अगर 2 different molecule हैं, तो उसमें से trick का point यह है, कि more reactive वाले का C double bond O सामने आपको करना है, अगर different आपको पास aldehyde ketone given है, तो in that case, more reactive वाले का C double bond O को सामने करेंगे, और less reactive वाले का alpha carbon का 2H सामने करना है, और ये 2H और ये O को water के form में बाहर कर देना है, for example, जैसे यहाँ पर दियान से देखो, हमें एक ketone given है, और एक aldehyde given है, basic medium हो गया तो aldehyde की tone, basic medium मतलब aldol हो गया, right, alpha hydrogen भी है, तो ये perfect condition है तो अब इस case में क्या करेंगे तो वहाँ पर ये point लगेगा, जो more reactive है, definitely aldehyde more reactive है, तो इसका मैंने C double bond O सामने किया ध्यान से देखो, और जो less reactive है, उसका जो alpha carbon है, उसका 2H hydrogen को सामने किया, ये alpha carbon होगे, उसका 2H को, और water के form में देखो, बाहर कर दिया तो जैसे ही water के form में बाहर करोगे product देखो, अपने आप बन जाएगा आपको without mechanism तो ये C double bond होगा, ये alpha ये beta, alpha beta की बीच क्या आगया double bond आगया, तो alpha beta unsaturated aldehyde ketone बन गया, अगर इसका सिर्फ aldehyde बनाना होता, तो आप क्या करते हैं, इस double bond को break कर देते हैं, और beta पे OH डानना था, तो क्या हो जाता, यहाँ H, CH3 और आपका ये C, और ये C double bond हो, और ये CH3 ये alpha ये beta पे सिर्फ क्या जाल देते हैं, OH तो यहाँ पे क्या जाता है, H, तो ये सिर्फ aldehyde कहलाता है, ये aldehyde condensation है, heat अगर given होगा, तो condensation, heat नहीं होगा, तो aldehyde product बनाएंगे, तो इसलिए very simple है ये, एक और example से समझाता हूँ, जैसे यहाँ पे हमने लिया, तो एक aldehyde given है, तो ध्यान रहे कि आपको एक molecule करके देगा, बट वी नो दो molecule required होगे, तो इसके दो molecule required होगे, चुकि यहाँ पे दोनों same है, इसलिए आपको फिर इसका problem नहीं होगा, किसी एक का seed oil bond O सामने कर दो, और किसी एक का alpha hydrogen का 2 hydrogen बाहर कर दो, और H2O के form में निकाल दो, तो यह product बन जाएंगे, तो अगर different होगे, तो more reactive का seed oil bond O सामने करो, less reactive का 2 hydrogen, water बाहर कर दो, product आपका बनके तयार है, without mechanism, और अगर दोनो molecule same है, तो किसी एक का seed oil bond O सामने करो, और दूसरे का alpha carbon का 2 hydrogen सामने कर करके आप निकाल दो, अगर एक ही hydrogen होता, तो भी आप इतना बना लो, उसके बाद आपको बताया, वो double bond को break कर करके, beta पे OH दे दो, alpha पे जो group लगे होंगे, वो लगा दो, तो I hope, मेरा यह trick किलियर होगा, now, aldol या aldol condensation दो टैप्स हो सकता है, एक होगा intermolecular, और एक होगा intramolecular, intermolecular में दो molecule required होंगे, अगर same molecule है, तो आपको एक ही molecule देगा वो, आपको by default सोचना है दो molecule, और अगर दो different molecule है, तो आपको दिख जाएगा, तो इसमें करना है क्या है, जैसे for example मैंने एक ही यह लिया, तो यहाँ पर कुछ नहीं है, तो इसका यह मतलब नहीं है, कि एक ही molecule है, यहाँ पर by default हमें दो molecule लेना पड़ेगा, basic medium और heat है, तो aldol condensation product बनाना है, C double bond हो है, alpha H है, अब alpha H यहाँ पर भी है, यहाँ पर भी है, तो यह ज़्यादा stable होगा, negative इसलिए आपको बता रखाँ trick, एक बार, एक molecule का मैंने C double bond हो सामने किया, ध्यान से देखो C double bond हो, तो यह वाले carbon पर क्या क्या है, एक CH3 और एक ET, तो एक CH3 और एक ET लगा दिया हमने, और उसका C double bond हो सामने कर दिया, दूसरे molecule का alpha H, जो ज़्यादा stable वाला होगा, तो यह वाला ज़्यादा stable है, तो इसका 2 H सामने किया, एक H रहेगा CH, C double bond हो, as it is, बाकी को लिग देना है, और H2 को बार कर देंगे, तो यह product आपका बन करके तयार हो गया, without mechanism, द्यान से देखो, तो alpha, beta के बीच, unsaturation आगया, अगर heat नहीं होता, तो यह pi bond को बेकर करके, यहाँ पर OH दे देते हैं, यहाँ पर H, product आपका बन के तयार, तो यह है intermolecular, intermolecular आपको कहाँ पर ठिंग करना है, तो इसमें एक ही molecule रहेगा, बट एक molecule contain करेगा more than one aldehydea ketone group, इसमें एक ही aldehydea ketone group होंगे, एक molecule में, इसमें एक molecule में एक से ज़ादा aldehydea ketone group होंगे, दूसरा, आपको important है यह, कि आपको देखना कि five या six member ring बन रहे हैं कि नहीं, क्योंकि वह stable होती है, तब ही आपको intra कराना है, for example जैसे यह, तो ध्यान से देखो, एक molecule में, हमारे पास दो aldehydea ketone group है, तो यहाँ पर possibility है, कि intra molecular, intra मतलब within the molecule, अगर आपको confusion हो, तो आप ऐसे याद रज़ सकतो inter city होता है, तो दो city को connect करते हैं, इसलिए दो molecule, और intra में सरिफ एक molecule, तो यहाँ पर आप भी नो, कि यह जो aldehyde है, वो ज़्यादा reactive है, और यह जो ketone है, वो less reactive है, तो less reactive वाले का हेच लेना है, अब हेच यहाँ से भी ले सकते हैं, और यहाँ से भी दोनों alpha है, बट अगर अप यहाँ से लोग हैं, तो धियाँ से देखो, यहाँ से अगर अगर अप लोग हैं, तो कितने member की रिंग बन जाएगी, धियाँ से देखो, एक यह खुद, यह दो, यह तीन, यह चार, यह पांच, यह छे और यह साथ, साथ मेंबर की रिंग आपको नहीं बनाना है इसलिए ये वाला हम नहीं लेंगे तो ये वाला लेना पड़ेगा और ये वाला लोग है तो यहां से यहां अब जहां से देखो ये एक ये दो ये तीन ये चार और ये पांच पांच मेंबर की रिंग बन जाएगी राइट इसका दो ह आएंगे राइट, तो किसी भी करवन पे उसका यह बाहर है, क्योंकि यह रिंक का पाट नहीं बाहर है, क्या है, C double bond हो, CH3, तो यह हमने लिख दिया, और जहां से देखो, जीस करवन पे C double bond हो, उसके alpha और beta में double bond होता है, तो यहां पे आपको देदेना है, और यहां से देखो, जीस करवन पे आप double bond लाए हो, उसके बगल में, फिर next करवन पे मिथाल है, तो यहां पे एक मिथाल गूरूप, ऐसे आपको कर लेना है, या फिर आप numbering कर लिया करो, जहां से इससे alpha है, यहां से निकलोगे, तो 1, 2, 3, 4, और यह 5, तो आप numbering कर लो, 1 पे यह वाला गूरूप था, इसलिए यह 1, right, उसके बाद, यह आपका 2, यह 3, यह 4 और यह 5, तो चुकि 1 और 5 की बीच डबल bond लाए हो, जो आप देखरो, 4 पे एक मिथाल है, तो ऐसे numbering करके भी कर सकतो, तो बिलकुल भी आपको tension नहीं लेना है, without mechanism up कर सकतो, now अब हम application की बात करेंगे, now application, तो ध्यान से देखो, यहाँ पे OH- basic medium और heat है, यहाँ पे aldehyde है, यहाँ पे भी aldehyde है, और इसके पास alpha hydrogen है, तो यह aldehyde के लिए perfect condition है, अब यहाँ पे यू नो कि यह ज़्यादा reactive होगा, वैसे भी इसके पास alpha H है यह नहीं, तो definitely इसका यह मुझे alpha H लेना परेगा, यह वाला 2 hydrogen, यहाँ पर वाले, तो आपको क्या बताया है, कि जो more reactive है, उसका C double bond O सामने कर दो, तो यह H H हो गए, जो less reactive है, उसका 2 hydrogen सामने क्या, तो देखो ध्यान से, इस कारवन पर और क्या है, एक CH3 है, और एक और क्या है, यह C double bond O H, ऐसे आप लिख दो, और यह water आप बाहर कर दो, आपका product बन करके तयार हो चुका है, तो आप क्या करेंगे, द्यान से देखो, C पे यह 2 H रहेगा, यह double bond आगया यहाँ पे, इस C पे CH3 है, और यहाँ पे C double bond O H है, द्यान से देखो, तो यह C double bond O, यह alpha, beta के बीच, आपका unsaturation आगया, double bond, तो इस type से आपको product बनाना है, question number 2 में द्यान से देखो, तो यह है, OET minus, यह भी basic medium के लिए, और heat है, तो अल्डॉल condensation कराना परेगा आपको, द्यान से देखो, तो दोनों की tone है, तो इसलिए में कोई जंजट नहीं है, क्यों, क्योंकि दोनों की reactivity same है, अब यहाँ पे समझना है, क यह एक का C double bond O सामने करना है, और एक का 2 hydrogen, अब यह वाला करोगे, यह वाला यह आपको ध्यान देना, अगर यह वाला मैं करता हूँ, तो ध्यान से देखो, कितने member की ring बन जाएगी, एक यह खुद 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो 7 नहीं बना सकती, इसलिए यह वाला नहीं करना है, त यह वाला करना परेगा, तो यहां से यहां आपको attach करना है, 5 member की ring बन जाएगी, द्यान से देखो कैसे, तो यह 1, 2, 3, 4, 5, तो आप 5 member की ring पहले बना दें, द्यान से देखें, यह वाले जो कारवन है, इससे C double bond OME है, आपको बता रखा हूँ, C double bond O के बगल वाले कारवन के बगल वाले करवन पर double bond होगा, और यह double bonded वाला, यह जो C double bond है, इस पर 1ME लगा है, तो एक methyl group लगा देना है, तो यह आपका product बन करके तयार को चुका है, question number 3 में, यह again important है, यहां पर द्यान से देखो, तो एक ही alpha hydrogen है, क्योंकि carbon carbon बनाएगा, एक ही alpha hydrogen है, तो ऐसे condition में आपक है, by the way carbon 5 bond नहीं बनाएगा, just hypothetical thinking लेना आपको, तो एक बार आपको क्या करना है, C double bond हो सामने क्या, तो द्यान से देखो, H, और यह carbon पर आपका, यह ऐसे रजाएगा, दूसरी बार यहां पर वाले जो carbon है, right, इस पर मानना है कि 2 hydrogen है, just अभी हमें बता रहा हूँ, और इस प bond सी, just hypothetical अभी, लेके चल रहा हूँ है, यह, we know, कि 5 बनने बनाएगा, तो इसको आपको क्या करना है, break कर देना, right, और यहां पर क्या जाएगा, OH, और यह H था नहीं, चुकि दोनों मिधायल थे, तो यह हो जाएगे, तो यह आपका हो गया product, ऐसे आपको कर देना, right, question number 4 में है, अब यहां पर यह ketone है, OH मानस heat, alpha hydrogen है, by the way, दोनों तरफ सेमी है, एक molecule नहीं है, आपको मालूम है, दो molecule आपको लेना परेगा, तो एक बार आपको क्या करना है, C double bond, O सामने करना, right, और एक बार, alpha carbon का hydrogen, तो दियान से देखो, जब आप hydrogen सामने करेंगे, तो आपको एक 6 यह मिंबर रिंग बना लेनी है, और इसका चुकी hydrogen सामने करना, यह दो hydrogen, और यह water के form में आपको बाहर कर देना है, तो आप दियान से देखो, आपको क्या product मिल जाएगा, आपको इस type से रखना है, right, यहां पे यह double bond के थुरुआ जाएंगे, और यह इस type से रखना है, और इसमें number of pi electron पूछा है, तो pi electron मतलब, you know, एक bond में 2 electron है, तो यह pi हैं, और यह भी pi हैं, तो answer कितना हो जाएगा, 4, 4 pi electron, इस type से पूछ सकता है, next, question number 5 में, यह given है, यह आपका aldehyde हो गया, NOH, ध्यान दे, यहां पे heat नहीं है, तो aldol product बनाना है, definitely यह ज़्यादा reactive है, यह less reactive ह तो आपको क्या बोला था, कि आप क्या करेंगे, इसका आपको 2 hydrogen सामने में लेना परेगा, तो इसको as it is रखना है, इसका यह जो 2 hydrogen है, वो दिखाओ, और इसका C double bond वो सामने में कर दो, 1 H है, 1 CH3 और water बाहर निकाल दो, तो अभी time being, क्या बन जाएगा यह, ध्यान से देखो तो इधर यह दो लगे होंगे, C double bond हो, इधर में C double bond C, right यह बन गया, और इसपे H है, और इधर में CH3 है, यह हो जाएगे, बट यूनो यह कब बनाते है, जब condensation होता है, यहाँ पे heat नहीं है, तो आपको बोला था, यह pi bond को break कर देना है, और यह alpha हो गया, बीटा, बीटा प परेगा, ध्यान से देखो, यह C double bond हो, यह रहेंगे, यहाँ पे इस carbon से जो carbon attach है, pi bond break क्या, H था, इस पे OH लाना और CH3 था, तो इस टैप साब को बनाना परेगा, यहाँ पे बाइदावे H आ जाएंगे, तो यह actual product होगा, और अगर condensation होता हीट होता है, तो फिर यह product बनाते वैसे ही, question number 6 में अगर अब ध्यान से देखो, तो यहाँ पे हमें क्या कराना परेगा, intra, कैसे ध्यान से देखो, एक से ज़्यादा, aldehyde या ketone group है, अब यहाँ पे, चुकि यह aldehyde है, यह more reactive है, तो इसका C double bond हो सामने करना है, अब alpha hydrogen किसका लेना है, अगर मैं इसका इधर जो है वो, इनसे attach हो जाएंगे, तो ध्यान से देखो, यह one, यह two, यह three, यह four, यह five, और यह six, तो six member की ring और यह thai, तो ध्यान से देखो, मैं कैसे कर रहा हूँ, यह six member की ring थी, और यह दोनों जब attach हो जाएंगे, तो यहीं पे आपको एक और six member का ring बना देना है, बना दिय heat है, और इसका जो यहाँ पे seed all bond हो था, वो ऐसे ही रहने देना, इस पर कुछ change नहीं करना है, तो यह आपका product बन करके त्यार हो गया, ध्यान दो without mechanism, तो यह है रफी सर के trick, question number seven में, यहाँ पे ध्यान से देखो, again, दो functional group है, एक ही molecule में, OHBA, heat है, तो condensation कराना है, और intra कराना परेगा, अब यहाँ पे, चुकि दोनों same है, तो कोई भी ले सकतो reactivity में, तो यह मान लो, इसका दो hydrogen अगर आपने लिया, और इसका oxygen, तो यहाँ पे by default, चाहे कुछ भी कर लो, seven member ring बनेगी, कैसे देखो, one, two, three, four, five, six, seven, तो यहाँ पे बनाना ही परेगा, कोई और possibility नहीं है, तो एक ही आपका six member का ring रहा जाएगा, और एक आपको seven member का ring बनाना है, यह ध्यान दे, तो यह बना दिया, ध्यान से देखो, one, two, three, four, five, six, and seven, अब आपको क्या करना है, ध्यान से देखो, इस कारण पे, जहाँ पे C double bond होए चलिया, तो definitely यह C double bond हो गया, यहाँ पे, तो again आप दियान से देखो, barium hard oxide heat है, aldol होगा, अब यहाँ पे alpha H तो ही नहीं, क्योंकि दो methyl लगा दिया है, और यह more reactive है, तो इसका C double bond होगा, तो इसी का दो, तो यह यहाँ से यहाँ जाएंगे, तो कितना बन जाएगा दियान से देखो, one, two, three, four, five, six, तो आप क्या करेंगे six member आप बना ले, right, यह वाला तो double bond में आ गया है, यह जो C double bond O होगा, right, चुकि यह ring में आ चुका है, तो आपको C double bond O लगाया, तो यह ध्यान दे, यह अगर alpha है, तो यह बीटा है, तो यहाँ पे एक double bond होगे, alpha, beta की बीच, और यहाँ से देखो, जो C double bonded carbon है, उसी carbon से attach वाल नहीं है, next question number 9 में, step से given है, तो ध्यान से देखो, यहाँ पे भी दो group है आपके पास, दोनों ketone है, यह तो ester है, तो यह होंगे नहीं, तो अब यहाँ पे heat है, तो condensation product बनाना, अब यहाँ पे ध्यान देना है, यह जो C double bond O to ET है, actually में इसको अगर आप open करके लिखोगे, तो ध्यान से देखो, यह कुछ इस type का है, right, यह carbon, यह carbon, यह carbon पे C double bond O, O और ET है, तो यहाँ से आप negative नहीं बना सकते, क्यों, क्योंकि यह जो loan पे रहे, यह भी resonance करेंगे, तो इसको resonance नहीं करने देंगे, right, तो यहाँ पे hydrogen नहीं लेना है, आपको यहाँ से लेना परेगा, और इसका C double bond O, gap करना है, तो यहाँ से यहाँ बनेंगी, तो ध्यान से देखो, 1, 2, 3, 4, और यह 5 member आपका ring बन जाएगा, तो आप क्या करेंगे, आपको बता रखाओ, यह 5 member थी, एक और आप 5 member बना लीजिए, 5 member बनाने के बाद, यहाँ पे यह double bond आ जाएगा, इसका 2 hydrogen और oxygen स तो यह double bond बना दिया, ध्यान दो, तो यही वाले जो carbon है, इसके पास, ध्यान से देखो तो यह CH2 और यह C double bond O, OET है, तो यह आप देखा देंगे, और इधर वाले कारण के बगल वाले कारण पे C double bond O है, तो यहाँ पे आप C double bond O कर देंगे, बागी जो जैसा वैसे, क्योंकि इसका जो 2 hydrogen था बेटा, यह 2 hydrogen और यह oxygen से तो हमने water अटा करके यह double bond बना दिया, तो इस टाप से देखो, product easily आगे, question number 10 में, यह दोनों ही ketone है, ध्यान से देखो तो, right, बट यह जो ketone है, वो less reactive होगा, क्योंकि इस पर जो positive हैगा, positive single double से resonance होगे, तो इसलिए यह क्या हो रखाओ, more reactive का, C double bond O सामने करना है, तो इस पर दो methyl group है, तो ऐसा बना दो, right, और जो less reactive है, तो उनका आपको क्या करना परेगा, 2 alpha H सामने करना परेगा, तो C double bond हो, और इसका यह 2 hydrogen सामने कर दिया, और water को बाहर कर देना, तो क्या product बना, ध्यान से देखो, CH3, CH3, यहाँ पर के पास C double bond O, और इधार आपका यह benzene ring as it is रहेगा, बट हमें यह product नहीं बनाना है, क्योंकि सिर्फ NOH हीट नहीं है, तो all-doll product बनाना है, तो आपको क्या बोला था, pi bond को आप ब्रेक कर देंगे, और ध्यान रहे, alpha, beta पे आपको क्या करना है, OH डानना है, और इस पे आपका हेचा जाएगा, तो यह actual में आपका product हो जाएगा, इस condition में, क्योंकि all-doll बनाना है, आज की इस वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे, Kenny Zaro reaction के बारे में, जो tricks and concept दूंगा, उससे आप इस पे based आने वाले किसी भी problem को without mechanism कर लोगे, तो कैसे ध्यान से देखो, सबसे जाले इस reaction का reactant और substrate क्या होगा, तो वो very simple है, वो सारे aldehyde जिसके पास alpha hydrogen नहीं है, द्यान दे, वो सारे aldehyde जिसके पास alpha hydrogen नहीं है, वो इस reaction का reactant होगा, जैसे for example, यह aldehyde हो गया, C double bond O, H, यह fixerite aldehyde के लिए, इधर यह carbon, alpha carbon, इस पे कोई hydrogen नहीं है, क्योंकि इन्होंन द्यान से देखो, तो यह aldehyde हो गया, इधर alpha carbon पे hydrogen होना चाहिए, यहां तो alpha carbon नहीं है, तो यह भी show करेंगे, यहां पे द्यान से देखो, यह aldehyde हो गया, यह बगल वाला carbon, alpha carbon है, और इस पे तीनों chlorine है, कोई alpha hydrogen नहीं है, तो इसलिए यह भी show करेंगे, यहां पे द्यान स वो सारे aldehyde जिसके पास alpha hydrogen नहीं है वो show करेंगे क्लियर होगया point, reagent क्या लेंगे तो very simple basic medium आपको लेना है basic medium को देने के बहुत सारे तरीके हो सकते हैं जैसे 50% NOH या QH इस टाब से लिख देगा या concentrated QH and heat का sign given होगा right that means a strong basic medium चाहिए, overall solution basic होना चाहिए right, और aldol condensation से थोरा सा ज्यादा basic medium होना चाहिए तो यह इसका आपका होगया reason product क्या होंगे, तो वो भी very simple है इसमें product जो होंगे वो alcohol भी होंगे as well as carboxylic acid भी होगा अगर एक ही type के molecule है, एक ही type के aldehyde है तो same molecule oxidize भी होगा और reduce भी होगा इसलिए इसमें oxidation और reduction दोनों एक साथ होते हैं चाहिए different type के aldehyde हों, तो भी oxidation और reduction दोनों एक साथ होता है इसलिए ऐसी reaction को हम क्या बोलेंगे? disproportionation reaction, right? तो कहनी जारो reaction is example of disproportionation reaction that means इसमें molecule का oxidation भी होता है और reduction भी होता है now अगर different aldehyde होंगे तो in that case जो more reactive होगा उसको oxidize करना है that means उसको acid बना देना है और जो less reactive होगा उसको reduce करना है that means उसको alcohol में convert कर देना है और ऐसी reaction को हम बोलते हैं cross kenizar हो, जिसके बारे में अभी हम बात करेंगे reactivity आप कैसे पैचानेंगे? तो वो भी very simple है आपको plus del charge that means partial positive charge on carbonyl carbon पे देखना है जितना ज़्यादा partial positive charge carbonyl carbon पे होगा उतना ज़्यादा reactivity होगा उसका और ये कैसे बढ़ सकता है तो minus i या minus m ग्रूप लगे होगे तो for example जैसे इन तीनों की reactivity का order तो ये carbonyl carbon होगे आपके right तो यहाँ पे hydrogen है इसका कोई effect नहीं होता है यहाँ पे ये benzene क्या करेगा resonance से इसके positive charge को कम करेगा और यहाँ पे ये plus m group है तो ये और भी resonance करके इसके positive charge को कम करेगा इसलिए reactivity का order ये हो जाएगा तो ये आपको ध्यान में रखना है now tricks for canny zero reaction तो यहाँ पे ध्यान से देखो ये aldehyde है having no alpha hydrogen क्योंकि यहाँ पे इस carbon पे कोई hydrogen नहीं है और 50% NOH basic medium है तो canny zero के लिए ये perfect condition है तो कैसे होगा ध्यान से देखो आपको क्या करना है इस molecule को एक बार oxidize करना है oxidize करते वक्त ये जो hydrogen है हेच उसको OH में convert कर देना है और चुकि basic medium लिया है तो इसलिए जो oxygen सा hydrogen लगा हुआ है वो acidic hydrogen होनी को जैसे base उसको खा जाएगा तो O minus कर देना है तो इसलिए ये क्या है तो ध्यान से देखो C double bond हो as it is रहेगा सिरिफ हेच की जगा O minus कर देना है actually में OH होता है बट basic medium होनी को जासे अगर acidify कर दोगे तो फिर OH कर देना है तो acid आपको एक product मिलेगा दूसरा same molecule को आपको क्या करना है reduce reduce करने में क्या करना है जो carbonil carbon है C double bond O उसका pi bond को break कर देना है और एक-एक हेच दोनों को देना है तो द्यान से देखो एक oxygen को हेच मिला एक carbon को तो क्या हो जाएगा OH हा जाएगा that means आपका alcohol एक product बन जाएगा तो यह trick का point है अब हम application की बात करते है question number one में again यह द्यान से देखो aldehyde है having no alpha hydrogen यहाँ पे जो लिया है NaOAD NaOAD का मतलब क्या यह hydrogen का बराभाई हो गया right isotope और यह D2O यह भी hydrogen की जगा replace हुआ है तो आपको कैसे करना मालूम है इसको oxidize भी करना reduce तो जब आप oxidize करेंगे तो ध्यान से देखो क्या हो जाएगा simple यह C roll bond O रहेगा उस H की जगा O आ जाएगा right और O पे माइनस रहेंगे basic medium है तो चुकि फिर water डाल जाए acidify क्या है तो आप यहाँ पे लगाएंगे तो water में आप H नहीं है कौन है deuterium तो यहाँ पे कौन आएगा D आएगा यह ध्यान रखना और दूसरा जो आएगा वो alcohol type होंगे तो यहाँ पे भी ध्यान रखना आपको कि यह C हो गया यह pi bond को आप break करेंगे तो यह pi bond को break करेंगे तो यह O पे D आएगा यह H इधर भी H आएगा यह ध्यान रखना है H क्यों? क्योंकि यह ही hydrogen H minus के form में निकलता है और यह nucleophile की तरह attack करता है कार्वनिल कार्वन पे तो इसलिए H ही यहाँ पे रखना इधर D रहेगा क्यों? क्योंकि जो solvent है वो आपका D वाला water है तो यह एक अच्छा question है इसको ध्यान में रखना है similarly इस case में ध्यान से देखो NOH heat और H3O plus है that means acidify कर दिया again aldehyde NO alpha heat हो जाने तो आपको क्या करना परेगा एक बार oxidize करना है तो oxidize करेंगे तो यह C double bond O और चुकि यह H plus दे दिया तो आप आप OH कर सकते हो CH2OH plus आपको दूसरा जो product बनाना है उसमें क्या करना परेगा यह CH2OH और इधर वो पहले से था CH2OH आप इसको question कैसे पूछे जा सकते है कि product में क्या क्या है तो एक acid group और एक alcohol group है इस type की product है दोनो diol group है यह भी है दोनो carboxylic हो ऐसा नहीं है तो इस type से option बना सकता और इस type की question पूछे जा सकते है तो ऐसा मत समझाए आप कि सिरिफ आपको product पूछेगा इस product में भी वो option बना सकता है question number 3 मैं अगे ध्यान से देखो aldehyde हो गया basic medium है alpha carbon पे no alpha hydrogen तो यह कैनी जारो सो करेंगे तो आपको क्या करना पड़ेगा यह 3Cl को तो ऐसे ही रखना है यहाँ पे C double bond O O minus basic medium क्योंकि acidify नहीं क्या है plus आपका यह Cl तो रहेगा इतीन और यह carbon पे ध्यान से देखो तो क्या हो जाएगा CH2OH यह alcohol बन जाएगे तो again इसका नाम पूछा जा सकता है तो you know alcohol को priority देंगे तो 1,2 तो इसका नाम हो जाएगा 2,2,2 Trichloro और 2 carbon है तो Ethanol तो आपको ऐसे option create कर सकता है कि यह reaction होई 4 option दे दिया which can be the product और IUPAC नेम कर दिया तो इस step से relate किया जा सकता है Question number 4 में which will not show canisaro reaction इस step से भी question आ सकते है तो जैसे यहाँ पे यह जो aldehyde है इसके बगल में यह carbon है sp3 hydrogen है और hydrogen भी alpha hydrogen भी है तो यह canisaro नहीं सो कर सकता क्योंकि alpha hydrogen नहीं होना चीए तो यह भी नहीं हो सकता यहाँ पे ध्यान से देखो yieldhyde है having no alpha H right तो यहाँ पे बच्चे समझते हैं कि यह हो जाएगा यह नहीं हो पाएगा क्यों क्योंकि basic medium है basic medium होनी के जाएगा यह हेच निकल जाएगा और O पे माइनस आएगा और यह resonance करनी के जाएगा इस carbon के positive charge को बहुत ही कम कर देता है इसलिए ध्यान रखना यह तरह से exception भी है यह भी आपका कैनी जारू reaction भी नहीं करेगा जबकि इसके पास alpha hydrogen नहीं है फिर भी यह नहीं करेगा तो important है यह reason कि oxygen से hydrogen जो attach है वो ACD खोने के जाएगा से निकल जाते है basic medium में oxygen पे negative हाता है जो इतना ज़्यादा resonance करता है इतना ज़्यादा activating group है कि इस carbon पे जो plus charge होता है उसको खतम कर देता है via resonance और यहाँ पे द्यान से देखो तो again यह alpha carbon तीनों methyl है कोई alpha hydrogen नहीं है तो इसलिए option क्या हो जाएंगे D question number 5 में in which case carbon carbon bond will not be formed carbon carbon के बीच bond form किसमें नहीं होता है तो fridal craft reaction में होता है similarly remote demand reaction में भी होता है phenol की reaction होती है आपको मालूम ही है OH की reaction आपका CSCL3 से होता है तो आपका OH और यहाँ पे C double bond OH तो द्यान से देखो carbon carbon के बीच bond बनते हैं इसमें कैनी जारों में ही नहीं बनता है क्योंकि एक oxidize होता है एक reduce होता है तो वो oxygen आता है ग्यान की बात और that is very important तो द्यान से देखो एक होता है cross canisaro तो इसमें एक reactant आपका fix हो गया है formal dehyde होना चाहिए दूसरा वैसा aldehyde लेना है जिसके पास कोई alpha hydrogen नहीं हो जैसे कि इस condition वो रहा है again basic medium है तो जो formal dehyde होता है वो more reactive है more reactive वाले amr लिख रहा हो में more reactive है more reactive वाले oxidize हो जाएंगे चुकि basic medium create किया है तो यहाँ पे h नहीं लगाएंगे तो यह ionic form में रखना है right formic acid हो गया एक तरह से यहाँ पे formate iron हो गया और दूसरा वाले को reduce करना है तो you know कि यह CH2H अलकोहल मा जाएगा तो यह आपको बना देना है तो इसको बोलते है cross canisaro जब दो different type के aldehydo जिसमें से एक आपका formal dehydo और दूसरा ऐसा aldehydo जिसके पास alpha hydrogen नहीं हो तो cross canisaro बोलेंगे तो इसलिए हमने यहाँ पे लिखा कि एक reactant इसमें fixy हो जाता है formal dehydo होना चाहिए जो oxidize हो जाएंगे more reactive होने के जाएंगे दूसरा वाला reduce होगा एक point all में यहाँ पे mention करना चाहूँगा कि इसको आप क्या बोलेंगे phenyl, benzene को right और यह एक करवन है तो phenyl, methanol भी बोल सकते हैं आयू pack name करके भी दे सकता है तो इसलिए ध्यान रखना है दूसरा उसी तरीके से होता है cross aldol right दूसरा क्या होता है cross aldol तो इसका क्या मतलब है इसको भी समझेंगे यहाँ पे भी दो different type के aldehydea ketone वांगे having alpha h यहाँ पे alpha h होना चाहिए again basic medium होगा तो आपको क्या करना है एक बार A का खुद A के साथ aldol product बनाना है एक बार B का खुद के B के साथ तो इसको बोलते है self aldol right एक बार A का B के साथ बनाना है या फिर B का A के साथ तो इसको बोलते है cross aldol तो इसलिए हम से पूछा जा सकता है कि यह अगर A और B को रियक कराया तो कितने product मिलेंगे all-doll के possible तो total कितने हो जाएंगे यहाँ पर इस case में 4 क्योंकि दोनों के पास alpha hydrogen है तो आपको इसी तरकी से think करना है A का A के साथ, B का B के साथ A B के साथ, B A के साथ जैसे इसको मैं समझाता हूँ द्यान से देखो मैंने A ले लिया आपका यह acetaldehyde तो आपको बता रखा हूँ कि इस टैप से seedal bond हो सामने कर देना है same EC का दूसरा molecule इससे collision कर सकता है तो इसका 2 hydrogen alpha hydrogen सामने कर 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 के water power कर दो तो यह product मिलेंगे वैसे ही अगर मैं यह propanel अगर यूज करूँ तो एक का seedal bond हो दूसरे का alpha hydrogen सामने क्या water bar निकाला तो यह product बन सकता है अब A का B के साथ कर सकते हैं तो आपने acetyl dihyde लिया और दूसरा propanel का alpha hydrogen सामने क्या तो ऐसे और B का A के साथ क्या तो ऐसे तो यह total four possible product है तो इसको बोलते हैं cross aldol अगर इसमें किसी एक के पास alpha h नहीं होता तो number of aldol product क्या हो जाते हैं फिर कम हो जाते हैं तो आपको ऐसे ही think करना A का A के साथ B का B के साथ that is self और फिर cross इसलिए इसका नाम रहेगा cross aldol आज की इस video lecture में हम लोग बात करेंगे hello form test और ido form test के बारे में जो tricks and concept दूंगा इससे आप इस test के reactant reactant and product को easily पहचान सकते हो और इस पे बेस आने वाले किसी भी problem को बहुत easily solve कर सकते हो तो ध्यान से देखिए इस reaction का reactant क्या होगा या इस test का reactant क्या होगा तो very simple है आपको carbonil carbon को search करना C double bond हो और उसके एक side CH3 fix है ये होना चाहिए दूरसे side में either hydrogen हो या कोई भी alkyl group हो चल जाएगा बास समाज मागे C double bond हो के एक side सिरिफ CH3 होना चाहिए सिरिफ एक ही carbon हो चाहिए एक ही methyl group होना चाहिए दूसरे side में आइदर hydrogen हो तो भी चलेगा या फिर कोई alkyl group होना चाहिए इसलिए इसको acetyl group भी बोलते है acetyl group का presence must है या फिर methyl ketone present होना चाहिए तो ये आपका reactant है ध्यान दे कभी-कभी ये न दे करके ऐसे भी दे सकता है क्योंकि ये further इसमें convert हो जाएंगे कैसे तो ध्यान से देखो आपको कैसे देखना है आपको देखना है कि किसी भी side से दो corner होंगे either this corner से या that corner से किसी भी corner से अगर second number कारवन पे ध्यान दे second number कारवन पे OH ग्रूप लगा हुआ है या फिर halogen है या कोई better living group है तो ये भी इसमें convert हो जाएंगे और ये भी ये test शो करेंगे जैसे इस case में इधर एक मिथाल हो गया second number कारवन पे OH है तो ये test शो करेंगे तो ध्यान दे कि ये फिर से क्या हो गया दोनों side से अगर आ जाए तो भी चलेगा या किसी एक side से होना चाहिए again इधर अगर एक ही side से carbon इधर है CH3 तो इधर कोई भी hydrogen हो या alcohol group हो चलेगा या इधर भी CH3 CH आ जाए तो भी चलेगा that means आईधर side से second carbon पे ये तीनों चीजों में से कोई अगर present है तो फिर ये शो करेंगे similarly कभी-कभी ऐसे भी दिया जा सकता है C double bond हो गया CH2 ये जो इसका 3 hydrogen था एक hydrogen हट अगर क्या halogen लगा दे तो वो भी शो करेंगे या 2 halogen लगा दे या 3 halogen ये सब उसी के part है तो ये सब शो करेंगे similarly किसी भी side से right either corner से जैसे इस side से अगर गए second number corner पे 2 halogen लगे हुए है तो ये भी शो करेंगे क्योंकि ये सब क्या हो सकते है इसमें convert हो जाएंगे via oxidation तो इसलिए ये सब शो करेंगे similarly आपको कैसे दिया जा सकते है इस type में भी ध्यान से देखो तो ये जो बीच में करवन है इसका जो hydrogen है वो acidic hydrogen है तो hydrolysis होने के जासे ये bond break होंगे तो इसको H मिलेगा और इसको OH अगर मिलेगा तो ध्यान से देखो आपका ये वाला part generate हो चुका है इसलिए ये test सो करेंगे ये R, C, D,O, CH3 बिल्कुल ऐसा ही हो गया ये जाने का मतलब है कि आप देख लो कि reaction के दरण क्या ये produce हो रहा है अगर हो रहा है तो वो test सो करेंगे तो इसलिए ये भी सो इस type के भी जतने compound होंगे वो सो करेंगे similarly उसी को ऐसे भी दे सकता है यहाँ पर carbon ने 3 bond बनाया है तो actually में H होंगे यहाँ पर भी H होगा तो यह इस type के भी क्यों क्योंकि यह H, OH में convert होकर करके फिर से यह यही बना देंगे और फिर यह बनेगा और फिर यह यह बन जाएंगे तो यह भी सो कर सकते हैं इस type के alcohol भी आपका सो करेगा test similarly अगर धियान से देखो ester के case में अगर oxygen के इधर ET मतलब ethile group सिर्फ ethile लगा हुआ है तो ही सो करेगा इसके लाबा methyl हो या propile and so on कोई भी हो तो वो सो नहीं करेंगे दूसरा इस type में भी ester ही है बट ध्यान से देखें तो ये इधर एक ही carbon होना चाहिए इधर चाहे जितना carbon लगानों आप लगा सकतो ये वैसा ही हो गया ध्यान से देखो ये कैसे आजाएगा इधर से second carbon पे OH बन जाएंगे जो ये वाला हो गया फिरार तो इस type के भी सारे के सारे सो करेंगे ये सारे ester तो ये आपको मैंने एक reactant का पुरा list दे दिया कि कौन सो कर सकता है एक अच्छे तरीके साब को समझाया रियेजेंट इसका क्या है तो that's very simple आपको basic medium लेना NOH in presence of halogen NOH X2 करके दे सकता है where X क्या हो सकते है chlorine, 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 iodine that means fluorine नहीं हो सकता ये बात क्लिए रोना चाहिए similarly इसी को ऐसे भी दे सकता है NaOX NaOX का मतलब sodium, oxygen और कोई halogen either CL या BR या I जैसे NOI, NOOBR, NOCL ये आपको दे सकता है क्यों दे सकता है क्योंकि जब ये base की reaction आपको non-metal से होगा तो disproportionation reaction होती है that means ये metal द्यान से देखो minus 1 में भी गया और plus 1 में भी तो ये एक अच्छा oxidizing isn't भी है right mild oxidizing isn't होने की वज़ा से ही ये point मैं कहना चाह रहा हूँ कि यहाँ पर क्या हो जाता है ये hydrogen को oxidize कर देता है और we know कभी भी एक करून पर 2 OH हो तो ये unstable होते हैं due to lone pair repulsion के वज़ा से तो water को बाहर आपको कर देना है right तो 2 hydrogen एक oxygen बाहर हो जाएंगे तो ये seed और bond हो जाएगा इसलिए ये वाले part ये वाले part में हमने ये सब समझाने की कोशिस की आपको कि ये एक mild oxidizing isn't होने के जासे अगर उस current पर OH है या halogen है या living group है तो उसको oxidize करके further ये यहाँ पर लेके आ जाएगा इसलिए किसी एक corner से CS3 का होना जरूरी है तो ये so करेंगे तो I hope present भी आपको क्रियर होगा that means basic medium create करना आपको in presence of halogen होना चाहिए और कैसे दे सकता है तो बहुत सारे तरीके जैसे Na2, CO3 और X2 भी दे देगा तो बच्चे नहीं पाचान पाते हैं दियान से देखो तो ये strong base weak acid से बना हुआ salt है solution basic हो गया in presence of X2 या फिर score कैसे दे सकता है OH minus comma X2 सब एक ही बात है तो ये reason को देने के different तरीके हो सकते है ये not only reason है ये एक mind oxidizing agent भी है इसलिए ये सारे के सारे आपको ये test show करेंगे now product क्या होगा तो very simple है जो ये जो corner वाला CH3 है इसका तीनो hydrogen हट आगर के halogen लगा देना आपको जहां से देखो halogen लगा देना आपको और 1H क्योंकि carbon carbon बनाएगा तो 1H आपको रहने देना है तो ये एक product होगा आपका जहां पर X क्या हो सकता है CLBRI अगर वो I हो जाएगा तो उसी को बोलेंगे IDOFORM CH3 को क्या बोलते है IDOFORM और इसका color yellow होता है इसलिए ये test की पहचान है और मैं जो हम IDOFORM टेस्ट ही करते हैं जिसलिए हमने यहाँ पर IDOFORM लिखा है वैसे ही अगर Bromine हुआ तो Bromoform बोलेंगे क्लोरीन हुआ तो क्लोरोफर्म बोलेंगे तो बास समझ में आगए कि ये जो C-Doll Bond के बगल में जो करवन है इसके तीन हर्डोजन को हटा करके तीन हलोजन और इधर वाला जो Bond Break हुआ एक हर्डोजन तो ये एक प्रोड़क्ट आपका fix है दूसरा प्रोड़क्ट ये जो इधर का पार्ट बचा वो C-Doll Bond O- चुकि बेसिक मीडियम है इसलिए इसको प्रोटेनेट करके रखना है O- के फॉर्म में रखना आपको तो ये दूसरा आपका प्रोड़क्ट fix है तो आई होप ये किलियर होगा नाव ट्रिक्स जिसके लिए रफी सर जाने जाते हैं तो कभी भी आपको रियक्शन इस टैप से गिवेन हो R-C-Doll-Bond-O-C-S-3 तो ये कारवनिल कारवन हो गया इस पे ये मिथाल ग्रूप लगवे है हैलोजन in presence of NOH है तो ये हैलोफर्म टेस्ट शो करेंगे तो आपको क्या करना है R-C-Doll-Bond-O और ये जो कारवन का तीन हार्डोजन उसको मैंने ओपन कर दिया ये तीनों हार्डोजन को रिप्लेस करना है ध्यान से देखो हैलोजन से ये तीनों हार्डोजन की जग़ा क्या ले आना है हैलोजन और ये कारवनिल वाला जो कारवन है और ये जो कारवन है मिथाल वाला इनके bond को break करना है, इस carbon को H देना है क्योंकि 3 halogen लगने से यह ज़्यादा electron negative हो जाएगा और इसको OH देना है तो ध्यान से देखो क्या product आ गया 3 halogen के साथ 1 H तो CH X3 आ गया और दूसरा R C double bond OH यह तम मिलेगा जब acidify करोगे चुकि basic medium है तो यह H आपका नहीं रहेगा तो R C double bond O minus और यहाँ पर जो भी cation होंगे वो cation लगा देना है तो यह product हो गए right अब इसमें एक बात ध्यान रखना है कभी कभी balance reaction का भी ध्यान रखना है इस पर basic question पूछ आ सकते हैं तो आपको एक molecule लेना है यह R C double bond O CH3 का तीन मोल्स आपको लेने परेंगे हैलोजन के फोर मोल्स बेसिक मीडियम के 4 NOH तब जाकर का आपको एक molecule R C O minus का मिलेगा एक molecule हैलोफर्म का CHX3 तीन molecule sodium halide वाले मिलेंगे और तीन molecule water तो यह ध्यान रखना कभी कभी balance reaction का भी यूज़ कर सकता है नाव important point क्या है तो पहला point यह है कि जैसे जैसे यह reaction progress होती है वैसे वैसे fast हो जाती है due to minus I effect of halogen क्यों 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 ध्यान से देखो क्या होगा first case में एक hydrogen हट करके एक halogen लगेंगे तो उसके जासे यह जो दो hydrogen है वो काफी acidic हो जाएंगे तो पहले reaction slow होगी क्योंकि पहले तीनों hydrogen है तो यह उतना ज़्यादा acidic नहीं है यह सिरिफ acidic किस वज़ाँ से हुआ है क्योंकि जब यह hydrogen जाएंगे तो इस कारण पर negative हैगा negative single double से resonance होगा तो पहला जो reaction का पहला step जो है slow है उसका दूसरा step थोड़ा fast होगा क्योंकि एक हैलोजन आया फिर एक और हैलोजन आएंगे तो और fast हो जाएगा तो वही चीज़ को यहाँ पर समझाए कि पहले case में एक हैलोजन आएगा दूसरे case में दो हैलोजन आने को जैसे यह हैलोजन और भी जाद ऐसेटिक और तीसरे case में तो तीनो ही हैलोजन आ जाएंगे तो यह reaction जैसे जैसे proceed होती है fast होती जाती है इसलिए important point यह है कि reaction को कभी भी आपको बीच में stop नहीं करना है reaction not stop in between कहने का क्या मतलब हुआ कि जैसे मैंने इसकी reaction कराया three moles of x2 के साथ in presence of basic medium तो आपको यह मिलेंगा और यह बाकी सारे मिलेंगे मैं इसकी बात कर रहा हूँ तो अगर मैंने इसका one mole लिया और इसका भी one mole लिया तो ऐसा नहीं है कि आपको one mole इसका मिल जाएगा यह वाले का ऐसा नहीं है कि इसके one mole मिलेंगे क्यों क्योंकि यह reaction पूरा complete हो जाएगे fast reaction होती है right तो stop बीच में नहीं करना है तो भाई अगर माल लेता हूँ मैं इसका x mole react हुआ तो इसके three x mole react होंगे और चुकि यह limiting result होगा आपको तरीका बता रख हम mole concept में one को divide करेंगे three से तो यही least number है limiting result है मतलब खाता हो जाएंगे तो one minus three x zero तो x केतना जाएगा one by three तो that means यह केतना left यह केतना बचा तो two by three moles इसके बचेंगे यह zero हो जाएंगे यह पूरा complete product का one by three moles मिलेगा और इसका भी one by three तो ध्यान रहें न तो आपको यह मिनने वाला है नहीं यह मिनने वाले नहीं यह क्यों क्योंकि यह reaction very fast हो जाती है starting में 16 उसके बाद fast हो जाती है due to minus i effect of that halogen now application तो कौन कौन से ऐसे functional group है जो यह test हो नहीं करेंगे तो ध्यान से देखो यहाँ पे बच्चे को लगता है कि सर ने बोला था C-doll bond or CH-3 बट बेटा इधर OH है plus N group है तो यह show नहीं करेंगा that means acid यह test show नहीं करतें सिम्रली ध्यान से देखो तो यह अगर इधर halogen यह तो है present बट इधर मैंने क्या बोला था इस side में आइधर alkyl group या hydrogen होना चीए तो वो नहीं है इसलिए यह show नहीं करेंगे क्यों क्यों क्योंकि यह सब यह जो से basic medium की rate करने को से यह H निकल जाएंगे यह minus को जो से यह बहुत जादा resonance करेंगे तो उधर reaction नहीं हो पाएगी इसका hydrogen को वो acidic नहीं होने देगा similarly इस case में भी यह anhydride हो गया तो आप किस side से भी break कर लो अगर इधर से break करोगे तो इसको OH मिलेगा और इसको H तो दोनो acid group बनेगा इसलिए यह नहीं show करेंगे similarly इस case में भी ध्यान से देखो अगर आपने इसको break किया तो इसको OH और इसको H तो यह methanol बना इसलिए यह show नहीं करेंगा उधर तो acid है तो acid वैसी show नहीं करता है तो नहीं करेंगा बट अगर आप ध्यान से देखो यहाँ पे nitrogen के पास alone pair है again resonance करेंगे तो यह सब भी show नहीं करेंगे तो यह वो सब functional group है जो show नहीं करेंगे क्योंकि break करने के बाद भी वो condition नहीं बन पा रही है यह वो case है जहां पे show करेंगे क्योंकि आपको बतार रखा हूं C double pound O CS3 यह तो fix है इतना यह तो इतना fix है इधर क्या होना चाहिए R या H जो कि इस सब में नहीं था इसलिए show नहीं किया तो यह तो show करेंगे similarly अगर इतायल अलकॉल हो तो show करेंगे क्यों क्योंकि यह जो hydrogen है mild oxidizing agent होने के वज़ाद से NOH और X2 यह hydrogen को OH में convert कर देगा water bar कर देंगे इतायल गुरूप तभी show कर पाएगा क्योंकि फिर से hydrolysis होने के बाद इतायल अलकॉल में आ जाएगे इस bond को भी रेक्या इसको H और इसको H तो इधर ET होना चाहिए तभी आप इसके बाद जो भी carbon होनगे तो नहीं show करेंगा इसलिए इधर ME था इसलिए नहीं show किया ना तो एक carbon वाला show करेंगा नहीं तीन या तीन से जादा शिरिफ दो carbon होंगे तो वो show करेंगे या फिर ऐसे वाले show कर सकते है एक तरफ R कोई भी group लगाओ या H लगाओ और दूसरी तरफ आपका CH3 होना चाहिए क्योंकि ये bond break होंगे तो आपका ये secondary alcohol एक तरह के से बन जाएगा और आपका मालूम है ये हेच OH में convert होकर गए water बाय जाएगे तो फिर से ये produce हो जाएगा तो इसलिए ऐसे compound show कर सकते है तो आपको break करके देखना है कि finally वह वहाँ तक आ रहा है कि नहीं जो tricks दे रखाऊ इस type के भी show कर सकते है क्योंकि ये bond break होंगे तो इसको H और ये CH तो ये CH और ये CH oxidize होकर के OH में तो ये P-A-C-O CH3 तो वह वाले में आ जाएगा तो ये show करेंगे नहीं show करेंगे Now question is which can show positive I do from test तो हमें एक-एक को check करना है तो ध्यां से देखो ये वाला seed or bond तो है लेकिन CH3 नहीं है तो शो नहीं करेगा ये वाले में ये 3 degree alcohol हो गए CH3 तो है इदर लेकिन यहां पर हार्टिजन होने चीए मिथाइल है तो ये भी show नहीं करेंगे यहां पर ध्यां से देखो तो ये corner वाले से second वाले पर OH है यहां पर H है तो right तो ये show कर जाएगा secondary alcohol आपको बता रखाओ D वाले में again ध्यां से देखो इदर CH3 है second पर OH है और यहां पर H है तो ये show कर जाएंगे या फिर इसी को ऐसे भी लिख के दे सकता है तो ये वही बात है यहां पर ध्यां से देखो तो C double bond O है आपका CH3 है तो ये show कर जाएंगे यहां पर इदर CH3 second वाले पर OH है और H है तो ये show कर जाएगा यहां पर C double bond O CH3 है यहां पर ध्यां से देखो तो ये वाला को break करेंगे तो ये इथायर अल् perse बन जाएगा तो ये भी show कर जाएंगे यां पर ध्यां से देखो हाँ ही तो ये show कर जाएंगे जस्ट आपको ये check करना है यहां पर ध्यां से देखो H थो है बट इधर ET है इधर भी ET है ME किसी भी side नहीं है तो यह show नहीं करेगा यहाँ पे द्यां से देखो CH3 second पे OH है और H है तो यह show कर जाएंगे यहाँ पे तो ME group ही नहीं है तो यह show नहीं करेंगे यहाँ पे अगें देखो ME group है second पे OH है, तो यहाँ पे भी H है, तो यह show कर जाएगा, राइट, यह आपका C-doll bond हो, CS3 हो गया, तो यह भी show कर जाएगे, इधर यह CS3 और second करण पे OH है, यहाँ पे H है, जो कि OH में convert हो करके, CS3 C-doll bond हो दे सकता है, तो इसलिए यह show करेंगे, इधर कभी भी आपका show नहीं करता है, तो आपको ऐसे question कैसे पूछा जा सकता है, तीन तरीके से, आपको 4-5 molecules दे करके, integer type में पूछ सकता है, या फिर इसका IUPAC name दे करके भी दे सकता है, 5-6 IUPAC name दे दिए, कौन-कौन show करेगा नहीं करेगा, integer type में, या फिर option बना करके, which can show IUPAC name दे सकता है, तो मेरे कहने करें मतलब है, कि आप ध्यान से समझो, concept एक रहेंगे, पूछने के तरीके different रहेंगे, ना उन्हें question number 2 में, इस type से given है, तो बच्चे देखके समझी नहीं पाते हैं, ध्यान से देखो, करके 3 bromine लगाना, और ये bond breaker के 1 hedge देना, और उधर क्या बनेगा, तो चुकि basic medium है, तो C double bond O minus, और यहाँ पर cation connect K, तो K plus रहेगा, तो यह product हो जाएंगे AB, similarly question number 3 में, यहाँ से यहाँ convert करना है, तो क्या लेना चाहिए, तो ध्यान से देखो, क्या क्या है, double bond को कुछ भी नही क्या है, और यहाँ पर का OH क्या से convert हुआ है, C double bond OH में, वो किसमा था, इसमें इसका अतलब, क्या हमें I2 form reaction कराने परेगी, तो tolerance reason तो नहीं ले सकते, I2 NOH, यही हो जाएंगे, L client के मेना phone नहीं ले सकते, क्योंकि double bond को भी effect करेगा, D तो हो नहीं सकता है, तो यह कैसे बात R1 से second पर OH है, तो इसका H, OH में convert हो जाएगा, तो यह किसमें convert हो जाएंगे, C double bond OH CH3 में, और यह फिर वैसा ही हो गया, तो यह आपको मिल जाएगा, और दूसरा क्या मिलता, CHI3 जो कि यहाँ पर नहीं दिखा है, तो इस टाप से भी दे सकता है, अच्छे question है, exam में समझ में करने आता है, कैसे करना है, question number 4 में, किस टाप से, IUPAC नेम दे करके, which will not give yellow precipitate, तो you know, CHI3 का yellow precipitate होता है, कौन नहीं देगा, that means कौन आइड़ोफर्म टेस्टो नहीं करेगा, तो आपको द्यान से देखो, इथाइल, मिथाइल, कीटोन, कीटोन बोले तो C double bond OH, एक तरफ AME, ए तरफ ET, तो यह आ गया, तो यह तो show करेगा, तो यह नहीं हो सकता, isopropyl alcohol, तो इसमें बच्चे confuse रहते हैं, propyl मतलब तीन carbon आपको लेना है, और आइसो मतलब कि इसी carbon पर मिथाल होना चाहिए, इसलिए इसको आपको OH करना परेगा, 1, 2, 3, देखो, तीन carbon है, तो यह secondary alcohol हो गय क्या, क्यांकि इधर CS3 है, बाइदर दोनों तरफ CS3 है, तो यह भी show करेंगे, तो यह नहीं हो सकता, 3 methyl, 2 buton, तो second carbon पर buton होना चाहिए, 1, 2, इधर 3 और यह 4, और 3 पर 1, 2, 3, यह इधर से करोगे तो, यहां पर methyl, तो 3 methyl, 2 buton, तो यह है, तो यह भी show करेंगे, isobutyl alcohol, तो यह होगे, चार carbon, second carbon पर CS3, isobutyl हो गया, और alcohol, तो यहां पर OH, तो यहां पर ध्यान से देखो, तो यहां पर नहीं show कर पाएगा, क्यों, क्योंकि यहां पर CS3, CS3 है, राइट, और वैसे भी यह 1 degree है, second होना चाहिए, तो option D हो जाएंगे, आपका यहां पर, कि which we not give, yellow precipitate, तो our option will be D. 1 degree amine को distinguish करने के लिए, तो इसमें Tris का point क्या है, कि हिंस बर्ग में ध्यान से देखो, H और N और B, यह 3 word आ रहे है, H N के combination से, अगर nitrogen के साथ 2 hydrogen है, और 1 carbon है, तो 1 degree amine हो जाएगा, अगर nitrogen के साथ 1 hydrogen 2 carbon है, तो 2 degree amine हो जाएगे, अगर nitrogen के साथ 3 carbon है, तो 3 degree amine हो जाएगे, तो इसलिए H और N से relate क्या, B for base, base में डालने पर 1 degree amine, soluble हो जाएगे, 2 degree insoluble रहेगा, 3 degree reaction ही नहीं करेंगे, तो ध्यान से समझो कहने का क्या point है, तो सबसे पहले इस test के लिए जो reagent है, वो important है, that is benzene sulfonyl chloride, जैसे C double bond हो होता है, तो carbonil बोलते हैं, यहां पर S double bond हो है, तो sulfonyl, benzene sulfonyl chloride, जरूरी नहीं कि आप यहीं लो, आप चाहो तो benzene पर कोई other group लगा सकते हैं, जैसे methyl वेगर आप लगा सकते हो, right, तो यह reagent fix हो गया है, पूछा जाता है, reagent का formula, structure, यह सब ध्यान रखना, पूछा जाता है, और यह किस के लिए use होता है, तो 1 degree, 2 degree, 3 degree amine को detect करने के ल profile का काम करेगा, और यह sulfur के sulfonyl वाले group पे attack कर देगा, यह chlorine एक अच्छा living group पे बाहर चला जाएगा, और यह compound बन जाएगा, यहाँ पे nitrogen ने total carbon बना लिया, क्योंकि already 3 बनाया था, और एक attack करने को जैसे, तो you know nitrogen carbon unstable है, तो यह छोटू सा hydrogen उसको sacrifice कर देगा वो, और यह बन जा हो जाते हैं, यह hydrogen बहुत ही ज़्यादा acidic हो जाएगा, क्योंकि एस double bond हो दोनों साइड है, resonance हो जाएगे, तो इसलिए जब मैं इसको base में डालूंगा, तो क्या हो जाएगा, तो क्या हो जाएगा, क्योंकि reaction हो जाएगी, तो इसलिए 1 degree Amine अगर हुआ, तो आप पहले उसको क क्या हो जाएगा, इनसलिबू reaction नहीं होगी, और अगर 3 degree होगा, तो reaction यहीं पर नहीं होगी, क्यों, क्योंकि यहाँ पे आप कोई hydrogen बचा नहीं है, sacrifice होने के लिए, क्योंकि जब attack कर देगा, तो nitrogen चारबन बनाएगा, पलस आएगा, और sacrifice करने के लिए hydrogen नहीं है, तो इसलिए इनसलिबूर, 1 degree में 2 hydrogen है, एक sacrifice हो करके चला जाएगा, और एक बचेगा, जो कि बहुत जादा acidic है, इसलिए, base में वो सॉलिबू लजाएगे, 3 degree में hydrogen ही नहीं है, इसलिए पहली ही reaction नहीं होगी, तो इसलिए यह बहुत ही अच्छा reason है, to detect 1 degree, 2 degree and 3 degree, और इसमें कोई confusion नहीं होना चाहिए, next test is carbide amine test, again यह amine chapter में second test है, इससे स्रिफ और स्रिफ आफ 1 degree amine को test कर पाएंगे, चाहे वो aliphatic हो, या aromatic हो, doesn't matter, इधर आर, alcohol group हो सकता है, या aromatic वाला benzene हो सकता है, but the thing is, कि 1 degree ही होना चाहिए, उसकी reaction किस से कराना है, chloroform से, right, in presence of basic medium, यहाँ पे इथेनॉलिक, QHB लिख सकता है, that means alcohol in presence of base है, थोड़ा heat करेंगे, तो ध्यान से देखो, क्या करना आपको, यह दोनों hydrogen को आपको हटा लेना है, यह दोनों hydrogen हटा लेना है, R, N, और यह C को यहाँ पे लियाना है, तो क्या बन जाएगा, R, N, C, इसी को बोलते हैं, isocyanide या फिर carbolamine, देखो, यह potassium, C, L को लेकर के जाएगा, तो K, C, L बन जाएगा आपका, और यह hydrogen और यह OH, water के form में आ जाएगे, तो इसलिए by product भी clear होना चाहिए, इसलिए best more concept के question पूछ सकते हैं, now reaction को balance करना हो, तो द्यान से देखो, R, N, और C, यह balance रहेगा, 3 klorine है, तो इसलिए मुझे 3 potassium लेना परेगा, 3 QH करना परेगा, तो इधर 3 मुझे KCL भी करना परेगा, तो 3 potassium, 3 klorine हो गया, जहां से देखो, तो 3 OH हो गया, 3 oxygen, that means 3 oxygen, 3 hydrogen है, इधर 1 hydrogen है, इधर 2, तो total 6 hydrogen है, 3 oxygen है, तो इधर मुझे 3 H2O करना परेगा, तो यह भी 3 है, यह भी 3 है, यह भी 3 है, बस यह CL व पूछे जा सकते हैं, कि अगर इसका इतना गराम लिया, तो मोज निकाल लो, तो इसके कितने मिलेंगे, इसके कितने, इसके कितने, इसके कितने, इस्टप से पूछा जा सकता है, तो important point क्या है, कि इसको isosynide test, that means ध्यान रहे है, कि यहां पर जो nitrogen है, वो carbon से attach होता, isosynide है, right, दूसरा, 2 degree, 3 degree, amind don't show this reaction, इसलिए, हिंसबर्ग test से हम, 3 degree amind को पैच्चान सकते हैं, but करवाल amind test से, शरिफ 1 degree को, दूसरा, इसका जो smell होता है, वो fall smell होता है, गंदा smell होता है, तो यह ध्यान रखना है, और इसमें एक बात और यह पूछा जाता है, कि इस reaction में intermediate क्या है, तो that is dichlorocarbene, dichlorocarbene is the intermediate, CCL2, एक vacant orbital होता है, तो dichlorocarbene, यह इसका intermediate होता है, यह सारे point धान में रखना है, next is tollens test, और very important है यह, tollens test का दूसरा नाम silver mirror test है, इसका जो reagent है, वो silver in presence of ammonia, ammonical silver भी बोल सकते हैं, silver यहां पर plus one oxidation state में होता है, now corn से functional group test दे सकते हैं, तो only aldehyde देगा आपका, ध्यान दे, ketone यह test नहीं देता है, only aldehyde और which can convert into aldehyde during the course of reaction, for example, जैसे यह aldehyde है, चाहे वो aliphatic हो या aromatic हो, दोनों देगा, right, तो यह दोनों test देंगे, जैसे यहां पर ध्यान से देखो, तो aldehy aldehyde group नहीं है, तो बच्चे को लगता कि यह नहीं देंगे, लेकिन देगा कैसे, चुकि बेसिक मेडियम लेते हैं, तो hydrolysis हो जागा, hydrolysis होगा, तो यह bond break हो जाएंगे, different electron negative यहां पर OH जाएगा, एक करण पर दो OH होते हैं, water bar जागा, तो यह aldehyde group create हो जागा, तो आप ध aldehyde का in all form है, तो वो भी show करेंगे, तो इसलिए ध्यान देना है, aldehyde तो show करेंगे, पलस इस type का कोई group हो, या इस type के in all वाले, जो aldehyde create कर सकते हैं, तो वो सारे के सारे test देंगे, तो point क्या है, शरिफ aldehyde देता है, ketone नहीं देता है, now reaction कैसे होगी, तो aldehyde लेंगे चुकि basic medium create क्या हुआ, इसलिए यहां पे h नहीं लगाएंगे, minus के form में रहेगा, और यहां पे जो silver plus one में था, वो zero में आ गया है, इसलिए आपको अपना चेहरा दिखेगा, इसलिए इसको बोलते है silver mirror test, समझगने के लिए water रहेंगे, ammonia रहेगा, तो इस पे based again, आपको mole concept क problem पूछे जा सकते हैं, now हम कैसे धियान रखेंगे, इसमें क्या-क्या important point है, वो धियान से देखो, यहां पे carbon और hydrogen में, you know, carbon ज्यादा electronegative है, तो इस bond के जैसे, इस पे minus one आएगा, तो इस पे plus one आएगा, और यहां से यहां तक के process में क्या हुआ है, धियान से देखो, बाक minus one से plus one में कैसे जा सकता है, दो electron का change करके, तो पूछा जा सकता है कि इस process में केतने electron का loss again हुआ, तो दो electron का, इसलिए 2ag मुझे करना पड़ा, यहां पे धियान से देखो, right, ammonia केतने हो गए, 2 to the 4, इसलिए 4 ammonia आपको करना पड़ेगा, right, चुकि 3OH था, इसमें के 1 oxygen तो आप attach कर दिये, तो 2 oxygen बचा, इसलिए 2 water molecule, तो reaction को रटना नहीं है, ध्यान से समझते हुए, question कैसे पूछा जा सकता है, कि अगर इसका मैंने 2 moles लिया, तो इसके कितने moles मिलेंगे, या mass दे दे, इस type से mole concept के problem बना जा सकता है, इसलिए इसको with balancing भी ध्यान रखना है, कैसे क्या balance, very simple carbon minus 1 से plus 1 में गया, 2 electron का change, इसलिए 2 AG, क्योंकि AG यहाँ पे क्या हुआ है, एक ही था जो plus 1 से 0 में गया, right, इसलिए मुझे 2 AG, तो यहाँ 2 करना पड़ा, total ammonia केतना हो गया, 2 to the 4, इसलिए 4 करना पड़ा, right, और चुकि यहाँ पे 1 oxygen यहाँ पे अपने लिया है, तो 2 oxygen बचा, इ aldehyde में convert होंगे, यह test देते हैं, next is failing test, तो again यह aldehyde को test करने के लिए जो होता है, यह test ketone नहीं देते हैं, ध्यान दे, ketone यह test नहीं देता है, जैसे आपका silver mirror test ketone नहीं दे रहा था, ध्यान दे, यहाँ पे जो aromatic aldehyde है, that is benzaldehyde, यह भी यह test नहीं देते हैं, जबकि आप का, जो silver mirror test है, यह देता है, right, तो यह ध्यान रखना, यह exception है, यह नहीं देते हैं, failing test, failing जो है वो, दो solution से मिलके बनाता है, एक को बोलते हैं, failing A, एक को बोलते हैं, failing B, failing A में copper sulfate लेते हैं, aquas, that means copper plus 2 में होना चाहिए, failing B में जो है वो, sodium, potassium, और इसको बोलते हैं, tartaric acid से tartar तो sodium, potassium, tartarate आपको लेना है, कैसे, very simple है, total 4 carbon है, दोनों corner वाले carbon पर carboxylic group होना चाहिए, बीच में 2 OH group होना चाहिए, तो question क्या-क्या पुझा सकता है, इसमें कितने chiral carbon है, तो 2 chiral carbon है, यह भी पूछा जा सकता है, right, इसका ही एक और नाम है, raw shield salt, तो यह भी आप ध्यान में यह use होता है, aldehyde को detect करने के लिए, ketone यह test नहीं देता, और aldehyde में भी benzaldehyde यह test नहीं देते हैं, तो यह हो गया point, now reaction क्या होती है, तो again aldehyde लेना आपको, और copper plus 2, aqos वाला, basic medium में यह भी, सेम वैसे ही, तो आपको carboxylate 9 मिलेंगे, क्योंकि basic medium है, copper plus 1 मा जाएगा, plus 2 स plus 1 में आ जाएंगे, और water मिलेंगे, यह जो CO2 है, इसका color होता है, red brown, तो red is brown, precipitate आ रहा है, that means, आपका confirmation हो गया, कि aldehyde और वो भी कैसा, aliphatic, aromatic, यह test नहीं देता, अब यहाँ पर again point जो ध्यान देना वो क्या है, जो भी बताया था आपको, क्योंकि hydrogen less electron negative है, तो यह minus 1 में है और यह यहाँ पर plus 1 में, oxidation state के according, यहाँ पर यह अब इसके वज़ा से, स्रिफ मैं इसका देख रहा हूँ, क्योंकि इतना तो same है, इसलिए उसको मैंने check नहीं किया, तो अब यह minus होगा, तो यह plus हो जाएंगे, तो carbon again minus 1 से plus 1 में जा रहा है, मतलब 2 electron का change हुआ, इसलिए यहा कि एक oxygen तो आपने यहाँ पर ले लिया, और उसके लावा चार oxygen बचे, जिसमें एक oxygen यहाँ है, तो इसलिए मुझे 3 water करना परेगा, ध्यान दो, यहाँ total 5 oxygen थे, जिसमें एक oxygen तो आपने यहाँ किया, एक oxygen copper के साथ आपने लिया, तो 3 बचे इसलिए 3 water, इसलिए वहाँ 5 करन है, बाकी तो 1-1 है, क्योंकि इसपे अगर mole concept के question पूचे जाएं, तो आप easily कर लेंगे, तो यह failing test हुआ, अलकॉहल के लिए 2 important test है, एक leucasse test, जिसमें reagent zinc chloride in presence of hessial लेते हैं, तो अगर 1 degree alcohol होगा, तो यह reaction very slow होगी, क्योंकि 1 degree carbocation unstable होते हैं, तो इसलिए यह reaction slow होगी, काफी time क यह वाद आपको turbidity देखने को मिलेगा, या हो सकता है, ना भी मिले, बट 2 degree alcohol होगा, तो 5 मिनट के अंतर में आपको दिख जाएगा turbidity, that means, नीचे precipitate जमाऊंगे, क्योंकि 2 degree carbocation stable होते हैं, और 3 degree अगर alcohol होगा, तो बहुत ही जल्दी आपको turbidity देखने को मिलेगी, क्योंकि 3 degree सबसे जादे होते हैं, तो यह कार्वो कटाइन के stability से related है, उस case में हो सकता आपको zinc chloride ना भी यूज करना पड़े, क्योंकि easily reaction हो जाएगी, zinc chloride यहाँ पे catalyst का काम करता है, वो करता है, इस CL को ले लेता है, तो जिससे क्या बनाता है, जेडन, CL, 3-, और वो H+, easily create होते हैं, जिसक C पैचान सकतो, one degree, बहुत slow reaction होगा, टर्बीटी आपको देखने को ना मिले, हो सकता है, two degree में, five minute का अंदर में, three degree अगर होगा, तो quickly, तो इससे तीनो टाइप के alcohol आप distinguish कर सकते हैं, but जो seric ammonium nitrate test है, that is can test, C से seric, A से ammonium, N से nitrate, तो इससे आप alcohol को detect तो कर सकतो, but वो one degree होग होगा, two degree होगा, three degree होगा, वो नहीं बता सकतो, क्योंकि तीनो reaction देंगे, करना क्या है, इसमें, ammonium बोला तो, ammonium ले लेना है, seric, C, ये d block वाले, nitrate, तो ये actually complex होगा, जहाँ पे ये plus four oxidation state में, और alcohol जो है, यहाँ पे जिसके पास loan pair है, ये as a ligand का का काम करेगा, तो दो nitrate को replace करके ये खुद आ जाएंगे, right अंदर में, और वो दो nitrate ये दो ammonium के साथ, आपका NH4, NO3 बना लेगा, तो इसका color जो होता है, वो wine red या pink color होता है, जिससे पता लगता है, तो one degree, two degree, three degree, तीनों दे सकते हैं, और ये भी test important है, जो जो शरीफ और शरीफ alcohol के लिए यूज होता है, next, phenol के लिए जो test है, वो very very important है, neutral FeCl3 लेते हैं, जहांपे RN plus 3 में that means क्या हो गया, ये pharic word यूज करेंगे, क्योंकि RN का highest oxidation state हो गया, neutral condition में लेना आपको, phenol लो या phenol के derivative उसके कोई अगर group लगा दिये, तो भी कोई बात नहीं है, तो इनकी reaction होगी, करना क्या है, चुकि जे ligand का काम करेगा, तो एक complex बनाना है, RN plus 3 में होगा, तो 6 coordination number वाले complex बना देना है, तो ये 6 molecule लेकर को, एक square bracket में coordination compound बना देना, RN plus 3 में क्योंकि ये neutral था, तो ये plus 3, या वो 3 Cl को आपचाओ, तो plus 3 हट आगर के 3 Cl3 भी कर सकतो, right, तो इसका जो color है, वो violet color आता है, इससे test हो दाता है, तो phenol को test करना हो, तो phenol में neutral FeCl3 डाल दो, अगर violet color आ रहा है, तो that means of phenol है, ध्यान रहे, alcohol affiliate test नहीं देता है,